फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स यूनिट की चैप्टर टू के बारे में, Electrostatic Potential एंड Capacitance. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग चैप्टर है इलेक्ट्रोस्टैटिक के बाद का। देखिए, इसमें भी आज हम लोग बात करेंगे introduction of electrostatic potential difference के बारे में। अब देखिए, इसके नाम से ही पता चल रहा है कि potential difference यानी कि दो पॉइंट्स हैं जिनके पास अपना अपना potential है, उन दोनों पॉइंट्स के बीच का डिफरेंस हमें निकालना है, ठीक है। और वो जो डिफरेंस होगा वो इलेक्ट्रिसिटी के टर्म्स में होगा। देखिए, इसके अंदर एक वर्ड का यूज किया गया है potential. अब देखिए, हमें पता है इलेवेंथ क्लास में हम लोग पढ़ चुके हैं कि potential एनर्जी कहाँ स्टोर होती है। Potential एनर्जी हमेशा कंजर्वेटिव फोर्सेस के अंदर स्टोर होती है। और हम लोग ये भी जानते हैं कि जो हमारा इलेक्ट्रिसिटी का फोर्स है, यानी कि जो कूलम्ब्स फोर्स है जो कि दो चार्जेस के बीच में रखता है, वो भी कंजर्वेटिव है। जैसे कि ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, हम लोगों ने पहले भी इसका कंपैरिजन किया है कि ग्रेविटेशनल फोर्स के अंदर क्या होता है कि दो ऐसे ऑब्जेक्ट उनके मास के वजह से इन दोनों के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स रखता है, वहीं दो चार्जेस के बीच में दो चार्जेस की वजह से कूलम्ब फोर्स लगता है। दोनों के दोनों इनवर्स स्क्वायर के लॉ को, अ, वो करते हैं, फॉलो करते हैं, क्योंकि दोनों के अंदर जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ेगा वैसे वैसे फोर्स कम होता चला जाएगा, ठीक है। तो इसलिए दोनों के दोनों फोर्सेस जो हैं वो कंजर्वेटिव हैं। तो अब यहाँ पर potential difference पता करने के लिए हम लोगों ने क्या किया कि दो चार्जेस कंसिडर कर लिए हैं, एक है P, दूसरा है Q, ठीक है। आपके पास दो चार्जेस हैं, अब इनके अंदर अपना अपना चार्ज है, इलेक्ट्रिसिटी है, ठीक है। मान लीजिए कि दोनों के दोनों ही पॉजिटिव हैं एक तरीके से, तो एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, ऑब्वियस सी बात है। तो अब हमें क्या करना है कि इस पी चार्ज का potential निकालना है, इस क्यू चार्ज का potential निकालना है, दोनों में डिफरेंस देखना है। और डिफरेंस का मतलब क्या होता है, माइनस होता है, ठीक है। तो वो कैसे होगा, तो उसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी एक टेस्ट चार्ज की। देखिए, उससे पहले मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहता हूँ। ये पता करने के लिए कि दोनों के बीच में potential difference कितना है, हमें इन दोनों चार्जेस को एक electricfield के अंदर रखना होगा। अभी सिंप्लिसिटी के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं कि एक कांस्टेंट electricfield मान के चल रहे हैं जो कि हर जगह सेम है। इन दोनों चार्जेस को हम लोगों ने क्या किया है कि इस electricfield के अंदर रख दिया है। अब हम लोग लेंगे एक टेस्ट चार्ज क्यू। अब देखिए, टेस्ट चार्ज क्यू लिया है तो अगर मान लीजिए कि मैं उस टेस्ट चार्ज को इनके बीच में कहीं छोड़ देता हूं, तो ऐसा हो कि वो जो टेस्ट चार्ज है वो इस क्यू की तरफ जाए, ठीक है, मतलब वो क्यू की तरफ जा रहा है, पी से क्यू की तरफ जा रहा है, तो उसके ऊपर एक फोर्स लगेगा F is equals to में क्यू ई। वो क्यू ई क्या है, हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, electricfield की वजह से एक फोर्स लग रहा है जो कि इसको इसकी तरफ लेके जा रहा है, तो ये एफ इस डायरेक्शन के अंदर हो जाता है। लेकिन मैं चाहता हूं कि मैं इस टेस्ट चार्ज को इस क्यू से इस पी की तरफ लेके जाऊं, मतलब ऐसा हो कि जैसे कि देखिए, इस टेस्ट चार्ज के ऊपर एक फोर्स पहले से लग रहा है electricfield की वजह से जो कि इसको क्यू की तरफ लेके जा रहा है। अब मैं चाहता हूं कि मैं इसको इस तरफ लेके जाऊं, तो मुझे इसके ऊपर एक फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। वो अप्लाइड फोर्स ऐसा होगा कि मैं इस तरीके से धीरे धीरे करके डिस्प्लेसमेंट करते हुए इसे पी तक लेके चला जाऊंगा।
तो मैं इसको यहाँ तक लेकर के आया तो मैंने एक वर्क किया, एक फोर्स लगाया इस वाले फोर्स के बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन के अंदर। तो इस फोर्स को हम लोग कहेंगे work from Q to P point, ठीक है। तो ये वर्क हो जाता है इस यूनिट चार्ज को इस पॉइंट Q से इस पॉइंट P तक लाने के लिए। और फिर इसी चीज को पॉइंट P और Q के बीच का potential difference कहा जाएगा। कैसे कहा जाएगा कि इस P का पॉइंट का कुछ ना कुछ आपका potential difference होगा, जिसको आप लोग VP लिखेंगे, इस Q का होगा VQ, यानी कि VP minus VQ is equals to में work done on the unit charge. देखिए यहाँ पे मैंने कुछ किया नहीं है, यहाँ पे मैंने ये किया है कि एक electricfield के अंदर दो चार्जेस रखे हुए हैं P और Q। मैंने क्या किया कि एक बहुत छोटा सा टेस्ट चार्ज मैं लेकर के आया हूँ जो कि इतना छोटा है कि इस कॉन्फ़िगरेशन को कोई असर नहीं पड़े उसकी वजह से। तो मैंने क्या किया, इनके बीच में डाल दिया, तो वो क्या है एक फोर्स की वजह से Q की तरफ चला गया। लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये P की तरफ जाए, उसके लिए मुझे क्या करना पड़ा, एक फोर्स अप्लाई करना पड़ा। तो वो फोर्स जो है वो उसके potential difference के बराबर हो गया, यानी कि V P minus V Q is equals to में वर्क डन। इसको दूसरे तरीके से भी आप समझ सकते हो कि अगर मैं इस चार्ज को, इस टेस्ट चार्ज को इनके बीच में ना छोड़ूं, मैंने क्या किया कि यहाँ पर कहीं बहुत दूर इस चार्ज को मैंने रखा हुआ है, और मैं क्या करता हूँ कि मान लीजिए कि ये दोनों चार्जेस पॉजिटिव हैं और टेस्ट चार्ज भी पॉजिटिव है, तो होगा क्या कि मैं क्या करता हूँ कि इसको यहाँ से लेकर के इस क्यू पॉइंट तक लेके आता हूँ। अब ऑब्वियस सी बात है दोनों पॉजिटिव हैं तो दोनों के बीच में रिपल्सिव फोर्स ही लगेगा। अब जब रिपल्सिव फोर्स लगेगा तो इनके बीच में मुझे वर्क करना पड़ेगा, यानी कि मैं इस पॉइंट से क्यू तक इसको लेके आया हूँ, तो मैंने क्या किया, डब्ल्यू वन एक वर्क किया, ठीक है। अब इसी चार्ज को मैं इस पॉइंट से यहाँ पे क्यू पे ना ले जाके सीधा पी पे ले जाता हूँ, तो मुझे एक और वर्क करना पड़ेगा, वो होगा डब्ल्यू टू, लेकिन वो वर्क जो होगा वो डब्ल्यू वन से ज़्यादा होगा, ठीक है। तो मुझे ये निकालना है कि इस क्यू से पी के बीच में कितना वर्क उसने किया, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है मैंने क्या करना पड़ेगा, W two minus W one करना पड़ेगा, क्योंकि डब्ल्यू टू ज़्यादा है और डब्ल्यू वन कम है, ठीक है। तो इससे भी हमें जो वर्क का जो डिफरेंस है वो मिल गया, और वर्क जो है वो potential एनर्जी के रूप में स्टोर होता है, और यही जो होगा आपका potential difference भी होगा। तो इस तरीके से potential difference को आप लोग डिफाइन करते हैं। अब देखिए ये तो हो जाता है आपका टेस्ट चार्ज के बारे में। अगर वहीं मैं कहूँ कि आप इसकी जगह कोई बड़ा सा चार्ज क्यों ले लें, जो कि इस कॉन्फ़िगरेशन में फ़र्क आ सकता है जिसकी वजह से, क्योंकि इसकी कुछ वैल्यू है, तो आप लोग क्या करेंगे, तो आप लोग क्या करेंगे, इस क्यू चार्ज को पहले इस क्यू पॉइंट तक लाएंगे, फिर पी पॉइंट तक लाएंगे। तो आप लोग लिखेंगे V P minus V Q is equals to में डब्ल्यू अपॉन में क्यू। इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब हुआ कि पी और क्यू पॉइंट के बीच के potential difference is equals to में इस क्यू पर किया हुआ काम।
ऑब्वियस सी बात है कि work on per unit charge, यही है ना, यूनिट चार्ज के लिए या फिर इस क्यू को चार्ज के लिए, तो इस तरीके से लिख सकते हैं ना इस चीज़ को हम लोग, V A minus V B is equals to में डब्ल्यू अपॉन में क्यू। देखिए बहुत सिंपल है, बहुत, बहुत बड़ा गणित नहीं है इसके अंदर। ऑब्वियस सी बात है कि बहुत दूर एक चार्ज पड़ा हुआ है, उसके ऊपर मैं कुछ वर्क कर रहा हूँ जिसकी वजह से मुझे इन दोनों पॉइंट्स के बीच का potential difference मिल गया। अब यही चीज़ जो है आप लोग दूसरे वर्ड्स में भी लिख सकते हैं, यानी कि इस V P minus V Q को डी वी भी लिखा जा सकता है, मतलब छोटा सा potential difference. मान लीजिए कि इतना बड़ा आप नहीं कर रहे हैं, छोटा सा नाप रहे हैं, छोटा सा वर्क नाप रहे हैं, तो D V is equals to में डी डब्ल्यू अपॉन में क्यू, मतलब छोटा सा काम किया गया है, छोट इस चार्ज को इस छोट इस जगह से इस जगह पे लाया गया है, तो छोटा सा काम किया गया तो डी डब्ल्यू होगा और छोटा सा potential difference निकल के आएगा पी और क्यू के बीच में। तो यहाँ पे जो आपका potential difference है वो एक्चुअली में क्या है, वर्क है, और जो वर्क होता है वो आपका potential एनर्जी के रूप में स्टोर होता है। तो ये सारी चीज़ें एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। तो इसका मतलब ये जो आपका potential difference है वो एक स्केलर क्वांटिटी हुई। कैसे हुई? देखिए आपको पता है कि जो फोर्स होता है वो इक्वल्स टू में क्यू ई होता है, ठीक है। अगर मान लीजिए कि मैं इस क्यू को एक मान के चलता हूँ, मतलब एक यूनिट का चार्ज मान के चलता हूँ, तो electricfield क्या निकलती है, फोर्स के बराबर निकलती है। तो आपका जो फोर्स है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो आपकी electricfield भी क्या हुई, एक वेक्टर क्वांटिटी हुई। इसी तरीके से सेम चीज़ अगर आप लोग देखें इस वाले फॉर्मूला के अंदर कि यहाँ पे मैंने लिखा है D V is equals to में डी डब्ल्यू अपॉन में क्यू, या फिर इस ऊपर वाले फॉर्मूले को देख लीजिए कि V P minus V Q is equals to में डब्ल्यू अपॉन में क्यू। अगर मैं ऐसा मान के चलता हूँ कि ये जो हमारा क्यू है वो एक यूनिट का चार्ज है, तो potential difference is equals to में वर्क, ये मैं बहुत बार बोल चुका हूँ, और वर्क जो है वो एक स्केलर क्वांटिटी होता है। तो आपका ये जो potential difference जो हुआ वो भी एक स्केलर क्वांटिटी हुआ। तो इसका मतलब समझने की कोशिश कीजिए कि मैंने एक electricfield मानी, उसके बीच में दो चार्ज रखे, ठीक है, और उन चार्जेस का अपना अपना potential है, तो उनका जो डिफरेंस निकलेगा वो एक स्केलर क्वांटिटी के रूप में निकलेगा। तो इस तरीके से आपका जो potential difference है वो कंप्लीट हो जाता है। इसको समझने के दो तरीके देखे मैंने। मैंने क्या देखा कि मैंने एक जो टेस्ट चार्ज है वो उसके बीच में रख के देख लिया, और एक टेस्ट चार्ज है जो बहुत दूर रख के देख लिया। तो आप लोगों को जिस तरीके से समझ में आए, जिस तरीके से सही बैठे, आप लोग कर सकते हो। तो ये तो हो जाता है potential difference. आगे चल के हम लोग बात करेंगे इसकी यूनिट और डायमेंशंस के बारे में। देखिए एक नया सब्जेक्ट है, आगे capacitance तक चलेगा। अब धीरे-धीरे करके हम लोग क्या है, मूविंग इलेक्ट्रिसिटी की तरफ बढ़ रहे हैं। ये तो इलेक्ट्रोस्टैटिक है, मतलब एक जो आपका स्टेशनरी चार्ज होता है उसके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, उसकी इलेक्ट्रिसिटी के बारे में। आगे चल के हम लोग ये सारी जो चीज़ें हैं मूविंग इलेक्ट्रिसिटी के अंदर भी देखेंगे।
फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं potential difference के यूनिट और डायमेंशन के बारे में। देखिए, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी की यूनिट या फिर डायमेंशन हमें उसके फिजिकल सिग्निफिकेंस के बारे में अच्छी जानकारी देती है। यानी कि अगर किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का फिजिकल सिग्निफिकेंस हमें समझना है तो उसकी यूनिट और डायमेंशन हमें पता होना ज़रूरी है। तो आज हम लोग जानेंगे कि potential difference का एक्चुअल फिजिकल सिग्निफिकेंस होता क्या है, ये कैसे काम करता है। देखिए, पिछली वीडियो में हम लोग समझ चुके हैं कि potential difference क्या होता है कि मान लीजिए कि आपके पास दो पॉइंट्स हैं P और Q, और इनके बीच में अगर आप मान लीजिए कि एक चार्ज ले आते हैं कि मैं Q पे एक चार्ज रख देता हूँ और उसे मैं इस Q पॉइंट से P पॉइंट तक लेकर के आता हूँ, तो मुझे इसको लाने में एक वर्क करना पड़ेगा और उसे ही हमने potential difference कहा था, यानी कि इस Q चार्ज को ले जाने में वर्क करना पड़ेगा। और ऐसा मान के चलते हैं कि ये एक यूनिट का चार्ज है तो वो जो वर्क होगा वो एक यूनिट पे होगा, यानी कि W अपॉन में Q। इस चीज़ को हम लोग ऐसे भी लिखते हैं कि VP minus VQ is equals to में W अपॉन में Q। मतलब ये हुआ कि जो potential इस P पॉइंट पर है और जो potential इस Q पॉइंट पर है, इन दोनों का जो हम लोगों ने डिफरेंस निकाला, यानी कि VP minus VQ is equals to में W अपॉन में Q। ठीक है, इस चीज़ को VPQ भी कहते हैं कि भाई Q से P तक लाया गया है। तो इसका जो यूनिट है वो कैसे बनेगा, तो देखिए समझने की कोशिश कीजिए कि potential difference is equals to में W अपॉन में Q, यानी कि वर्क अपॉन में चार्ज। और वर्क को हम लोग नापते हैं जूल्स में, यानी कि जूल अपॉन में, और चार्ज को हम लोग नापते हैं कुलम में, यानी कि जूल अपॉन में कुलम। यानी कि potential difference is equals to में जूल पर कुलम, और इसको एसआई यूनिट्स में एक बहुत महान साइंटिस्ट के ऑनर में वोल्ट भी कहा जाता है। एक्चुअली एक साइंटिस्ट थे वोल्टा, उन्होंने इस फील्ड में बहुत काम किया था, इसको लेके बहुत काम किया था, इसलिए उनके ऑनर में नाम रखा गया है। अगर आप गौर से देख पाएँ तो जूल भी अपने आप में एक साइंटिस्ट का नाम है और कुलम भी अपने आप में एक साइंटिस्ट का नाम है, तो वो उन दोनों से मिल करके बना हुआ है। तो इसको जूल पर कुलम या फिर सीधे सीधे वोल्ट कहते हैं, वोल्ट कहना ज़्यादा सही रहता है, इसलिए हम लोग कहते हैं कि हमारे घर में इतने वोल्टेज का करंट आ रहा है। ठीक है, तो इसका मतलब अगर मैं इसकी डेफिनेशन देना चाहूँ तो इस फॉर्मूले से दे सकता हूँ। फॉर्मूला क्या था, V is equals to में W अपॉन में Q, और इस Q को मान लीजिए एक यूनिट चार्ज है तो V is equals to में W, यानी कि एक वोल्ट इज इक्वल्स टू में एक जूल। मतलब ये हुआ कि if we carry one unit of charge so we have to do the work of one joule. इसका मतलब ये हो गया कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक लाने में मुझे कुछ वर्क करना पड़ेगा। मतलब ये हुआ कि जैसे आप कहते हैं कि आपके घर में 220 वोल्ट का करंट आता है, तो वो एक्चुअली क्या है, वर्क है। ठीक है, अगर मान लीजिए कि एक यूनिट का चार्ज है जो कि हाई टेंशन लाइन से आपके घर तक आना है, तो उसके लिए 220 वोल्ट रखा गया है, इसका मतलब 220 जूल का काम हो रहा है उस यूनिट चार्ज के ऊपर। दोबारा समझ लीजिए कि एक मान लीजिए एक वायर है आपके सामने, उस वायर में आप लोगों ने दो पॉइंट्स मान लिए हैं P और Q।
आपने क्या किया है कि मान लीजिए कि P पे आपका घर है, Q पे हाई टेंशन लाइन है, यहाँ पर एक यूनिट चार्ज Q है और इसके ऊपर जो वर्क करेगा वो 220 वोल्ट वर्क करेगा। इसका मतलब ये जो वर्क होगा वो 220 जूल का कहलाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब potential difference का जो फिजिकल सिग्निफिकेंस है वो होगा वर्क, किसी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर चार्ज को ले जाने में किया हुआ वर्क। यानी कि अगर आपसे अब कोई कहे कि हमारे घर में 220 वोल्ट आता है या फिर किसी और के घर में ज़्यादा वोल्ट का आता हो, 220 वोल्ट, 440 वोल्ट, 880 वोल्ट, तो इसका मतलब ये हो गया कि वहाँ पर जो है इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा आती है, ज़्यादा चार्जेस आते हैं। उन चार्जेस को लाने के लिए वर्क करना पड़ेगा और वो जो वर्क है वो वोल्टेज करती है। दैट्स वाई तारों की वोल्टेज बढ़ाई जाती है, मतलब वोल्टेज बढ़ाना ज़रूरी होता है और वोल्टेज बढ़ाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा चार्जेस देने पड़ते हैं। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा चार्जेस को ले जाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वर्क करना पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा वोल्टेज की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो इसलिए वोल्टेज का बहुत रोल है इसके अंदर। तो इसका मतलब जो इसकी यूनिट हो जाती है वो वोल्ट हो जाती है या फिर जूल पर कुलम हो जाती है। इसी तरीके से इसकी जो डायमेंशंस है वो कैसे निकालेंगे आप लोग, वो भी इसी फॉर्मूले से निकालेंगे, V is equals to में डब्ल्यू अपॉन में क्यू। डब्ल्यू यानी कि जूल और क्यू यानी कि कुलम। जूल यानी कि वर्क हो रहा है तो वर्क की जो यूनिट होती है वो फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट होती है। ठीक है, इसी तरीके से ये जो कुलम है इसकी भी यूनिट होती है। तो इसका जो डायमेंशन होगा वर्क का वो होगा M L two T minus two. इसी तरीके से आपका जो चार्ज है इसका जो डायमेंशन होगा वो होगा ए टी। यहाँ पर जो एम है वो मास है, जो एल है वो लेंथ है, टी टाइम है और ए जो है वो करंट है जो कि एम्पियर्स में आता है। एम्पियर भी एक साइंटिस्ट का नाम है। तो आप लोग इसको सॉल्व करेंगे तो ये जो है टी ऊपर चला जाएगा, ए ऊपर चला जाएगा, तो होगा M L two T minus three A minus one, which means ये जो आपका वोल्ट है, वोल्टेज है, इसमें कुछ मास होगा जो कि चार्जेस का हो सकता है, लेंथ है एक जगह से दूसरी जगह लेके जाएंगे, टाइम है और साथ में करंट है यानी कि चार्जेस है। तो इस तरीके से ये इसकी डायमेंशंस हो जाती हैं। तो आप लोगों को क्या समझ में आया? आप लोगों को ये समझ में आया कि जो आपका potential difference है उसका फिजिकल सिग्निफिकेंस वर्क है। वर्क कौन सा वर्क? किसी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक एक चार्ज को ले जाने में किया हुआ वर्क ही आपका potential difference कहलाता है। इसे मैं पहले भी समझा चुका हूं, लेकिन यूनिट और डायमेंशन से आपको ज़्यादा क्लियर हुआ होगा कि जूल पर यूनिट कूलम यानी कि किसी भी चार्ज के ऊपर किया जाने वाला वर्क ही जो आपका potential difference कहलाता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये हो जाता है यूनिट और डायमेंशन ऑफ potential difference. ये छोटी सी वीडियो मैंने इसलिए बनाई है, ये इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है, कभी भी यूनिट को मिस नहीं करना है। और यूनिट और डायमेंशंस को लेकर के भी क्वेश्चंस बनते हैं, चाहे आपके नॉर्मल एग्जाम हो चाहे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन के बारे में, जो कि है relation between potential difference and electric field. देखिए, इससे पहले electricfield के बारे में हम लोग, अ, पिछले चैप्टर्स में पढ़ चुके हैं और potential difference भी हम लोग समझ चुके हैं कि क्या होता है। आज उन दोनों के बीच में एक बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन हम लोग देखेंगे।
कि इन दोनों का किस तरीके से आप लोग एक फॉर्मूले में सेट कर सकते हो और कोई आपसे सीधे सीधे वैल्यू दे करके दूसरे की वैल्यू पूछ ले तो आप लोग कैसे उसको कैलकुलेट कर सकते हो। तो देखिए, मान लीजिए आपके पास एक electricfield ई है जो कि कुछ इस डायरेक्शन के अंदर है और इसी के बीच में दो पॉइंट्स हैं जो कि बहुत कम दूरी पर हैं। इसको डी आर दूरी मानेंगे हम लोग, बहुत छोटी सी दूरी मानेंगे डिस्टेंस। एक पॉइंट तो है P और दूसरा पॉइंट है Q। अब मैं क्या करता हूँ कि इस Q पॉइंट के ऊपर एक चार्ज रखता हूँ एक यूनिट का जो कि Q होगा, ठीक है। और मुझे करना ये है कि इस Q पॉइंट से इसको इस P पॉइंट तक लेके जाना है, जिसके ऊपर मुझे कुछ वर्क करना पड़ेगा और वो जो वर्क होगा वही potential difference होगा, हमें पता है, ठीक है। तो देखिए, जब ये जो चार्ज Q है इस Q पॉइंट पर होगा तो इसके ऊपर एक फोर्स लगेगा जो कि electricfield के डायरेक्शन के अंदर होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो उस फोर्स की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, F is equals to में क्यू ई होगी, ठीक है। और जब मैं इस Q पॉइंट को वर्क करके इस P पॉइंट तक लेके जाऊंगा तो उस समय इसके ऊपर जो फोर्स की वैल्यू होगी वो क्या होगी, ऑब्वियस सी बात है Q ही होगी। क्यों होगी? क्योंकि हर जगह फोर्स जो है वो यूनिफॉर्म रहना ज़रूरी है। ज़रा थोड़ी देर के लिए सोच के देखिए कि यहाँ पर चार्ज पड़ा हुआ है और मैं इसको यहाँ से यहाँ लेके जा रहा हूँ और हर जगह पे फोर्स चेंज हो रहा है, तो वर्क इज इक्वल्स टू में फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट तो लग ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि फोर्स जो है वो वेरिएबल हो जाएगा, इसलिए फोर्स का कांस्टेंट होना ज़रूरी है। इसलिए हमने जो electricfield मानी है वो भी कांस्टेंट ही होगी, ठीक है। तो जो फोर्स है वो चेंज नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से यहाँ पर जो फोर्स है वो क्यू ई लगा, यहाँ पर जो फोर्स है वो क्यू ई लगा। ये बात हमें समझ में आ गई। अब देखिए, इस क्यू चार्ज को इस क्यू पॉइंट से पी पॉइंट तक ले जाने में जो वर्क होगा वो आपका जो potential difference है उसके रूप में ही होगा। तो हम लोग इसको लिख सकते हैं V P minus V Q, या फिर डी वी भी लिख सकते हैं, या फिर वी पी क्यू भी लिख सकते हैं, इज इक्वल्स टू में वर्क होगा डब्ल्यू पी क्यू अपॉन में क्यू। आप समझते हैं मैंने ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि पिछली वीडियोस में आप लोग potential difference पढ़ चुके हैं कि जो चार्ज है उस पर किया जाने वाला वर्क, ठीक है। ये बात तो हमें समझ में आ गई। अब देखिए यहाँ पे मैंने क्या कहा कि मुझे लगाना है वर्क इज इक्वल्स टू में फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट। लेकिन जरा दो मिनट रुक के सोच के देखिए, जो electricfield है उसकी डायरेक्शन क्या है, ये है। ये बात हमें समझ में आई। लेकिन मैं जो वर्क कर रहा हूँ वो किस डायरेक्शन में कर रहा हूँ, इस डायरेक्शन के अंदर कर रहा हूँ। तो दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है, और तो दोनों के बीच में जो एंगल बनेगा वो क्या बनेगा, 180 डिग्री का बनेगा ना। तो मुझे यहां पर लिखना पड़ेगा force multiply by displacement multiply by cos theta, यानी कि कोस 180 लिखना पड़ेगा कि नहीं, क्योंकि जो कंपोनेंट है वो कोस थीटा ही होगा और एंगल जो बनेगा वो आपका 180 डिग्री का बनेगा। और हमें पता है कि जो आपका जो कोस 180 होता है वो माइनस वन होता है। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा V P Q is equals to में, या फिर D V is equals to में एफ डी आर, यहाँ पे माइनस का वन है अपॉन में क्यू, ठीक है। तो और मुझे पता है कि जो एफ है उसकी वैल्यू क्या है, क्यू ई है, तो Q E multiply by D R upon में क्यू, क्यू से क्यू कैंसिल आउट हो गया, तो V P Q is equals to में माइनस का ई डी आर। ये बात हमें समझ में आ गई। तो मैंने देखिए कुछ बहुत बड़ा कैलकुलेशन नहीं किया है, मैंने सिर्फ इतना किया है कि सारी चीज़ों का जो वैल्यू है इसमें रखा है, फोर्स का वैल्यू इसमें रखा है, और मैंने सिर्फ इतना किया है कि जो मैं वर्क कर रहा हूँ वो electricfield के बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में कर रहा हूँ, इसलिए कोस वन एटी लिया, इसलिए माइनस का हो गया। और यहाँ से अगर मैं निकालना चाहूँ वैल्यू ई की, तो ई इज इक्वल्स टू में माइनस का डी वी अपॉन में डी आर, और ये है the relation between electricfield and potential difference. मेरे कहने का मतलब समझे आप लोग, मैंने क्या किया, मैंने एक electricfield ली, उसके अंदर दो पॉइंट्स माने, एक पॉइंट पे क्यू चार्ज रखा और उस क्यू चार्ज को जो है मैं एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे ले गया, लेकिन इस बार क्या था कि जो वर्क है वो electricfield के बिल्कुल विपरीत यानी कि अपोजिट डायरेक्शन में काम कर रहा था, इसलिए मुझे माइनस का वन लेना पड़ा, यानी कि कोस वन एटी लेना पड़ा। और यहाँ पर ये जो माइनस है वो आपको क्या बता रहा है, जरा सोच के देखिए, माइनस की वैल्यू आपको क्या बता रही है। देखिए मैं समझाता हूँ कि जब आपका जो चार्ज है, क्यू चार्ज है, अगर मान लीजिए कि वो electricfield की डायरेक्शन के अंदर जाए तो जो potential difference की वैल्यू है वो घटती जाएगी। ये माइनस का साइन हमें ये बता रहा है, यानी कि अगर मान लीजिए कि मैं चार्ज को सीधे पी पॉइंट पे रखता हूँ और इसको पी पॉइंट से क्यू पॉइंट पे लेकर के जाता हूँ, तो उस वक्त जो आपका potential difference है उसकी वैल्यू जो है वो घटती चली जाएगी। लेकिन जब मैं क्यू पॉइंट पे इस चार्ज को रखता हूँ और उसको पी पर लेके आता हूँ, यानी कि अपोजिट वर्क करता हूँ, उस समय इस potential difference की वैल्यू बढ़ती चली जाएगी। तो इस तरीके से आपका रिलेशन निकलता है। अच्छा, इसी के अंदर एक और केस है। दूसरा केस क्या है कि मैं क्या करूं कि इस बार इस क्यू चार्ज को इस ई के डायरेक्टली अपोजिट ना ले जा करके कुछ इस तरीके से ले जाऊं। आप लोग देख सकते हैं एक एंगल बनाते हुए एक थीटा एंगल बनेगा, ठीक है। देखिए मैं गया तो इस पॉइंट से इस पॉइंट पर ही हूँ, अगर मैं देखूं गौर से तो मैं, लेकिन मैंने जो पाथ है वो थोड़ा सा लंबा तय किया है, ठीक है। तो होगा क्या कि ये एंगल थीटा होगा तो ये वाला एंगल भी थीटा होगा, ये बात हमें पता है। और हमें पता है कि इसकी वैल्यू डी आर है, हम लोगों ने डी आर मान ली है। तो यहाँ पर इस वाली पूरी वैल्यू को हम लोग डी आर कोस थीटा लिख सकते हैं कि नहीं। यहाँ पे एक तरीके से एक ट्रायंगल बनेगा ना, तो यहाँ पे डी आर कोस थीटा लिखा जा सकता है, क्योंकि ये जो है वैल्यू डी आर है, थीटा एंगल बन रहा है तो डी आर कोस थीटा। तो यहाँ पे करना कुछ भी नहीं है, जहाँ पर हम लोगों ने यहाँ पे डी आर रखा था यानी कि डिस्प्लेसमेंट रखा था, यहाँ पे हमें वैल्यू लिखनी पड़ेगी D R cos theta simply. आप समझे मैंने क्या किया भाई, पहले वाली कैलकुलेशन के अंदर मैंने डायरेक्टली क्या किया था, फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट किया था, वहाँ पे कोस वन एटी डिग्री को मल्टीप्लाई किया था। यहाँ पर मुझे कोस थीटा को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि थीटा की वैल्यू मेरे पास है नहीं, कुछ भी हो सकती है। तो जो वैल्यू निकलेगी वो क्या निकलेगी, E cos theta is equals to में माइनस का डी वी अपॉन में डी आर।
आप दोनों में फ़र्क देख पाइए। जो पहले वाला फॉर्मूला लिखना है उसमें E is equals to में माइनस का डी वी अपॉन में डी आर निकला है। वो क्यों निकला है? क्योंकि वो उसी लाइन पे था, जो मेन लाइन मैंने मानी थी, जो मेन electricfield मैंने मानी थी, उस लाइन के ऊपर था, इसलिए वैल्यू निकली। इस बार क्या हुआ कि मैंने चार्ज को भेजा पी पर ही है क्यू से, लेकिन एक एंगल बनाते हुए भेजा है, तो इसलिए उस एंगल को मेंशन करना भी ज़रूरी हो जाता है, और मैंने उसी एंगल को यहाँ पर मेंशन किया है। तो इस तरीके से ये आपका एक रिलेशन निकल के आता है। अब यहाँ पर अगर आपको कोई डायरेक्टली मान लीजिए कि potential difference की वैल्यू दे देता है और आपको इस डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू दे सकता है, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग ई की वैल्यू निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपके सामने एक वायर है, उस वायर में क्या है कि उसने बोला है कि इसकी जो आपका potential difference है इसका, वो मान लीजिए कि 400 वोल्टेज का है, 400 वोल्ट का है। इसी तरीके से इसका जो दोनों पॉइंट्स के बीच का जो दूरी है वो मान लीजिए 10 मीटर की है, ठीक है। तो आपसे कोई पूछे कि electricfield की स्ट्रेंथ कितनी हुई, तो आप लोग बता सकते हैं कि E is equals to में माइनस का यहाँ पे 400 अपॉन में 10 कर सकते हैं, तो यहाँ पे वैल्यू निकल के आएगी 40, यानी कि 40 यूनिट की स्ट्रेंथ है यहाँ पे electricfield की। इसी तरीके से अगर आपको कोई बोले कि मान लीजिए कि आपके पास एक वायर है, उस वायर में दो पॉइंट्स है, दो पॉइंट्स के बीच की जो डिस्टेंस है वो 10 मीटर की है, और आपसे बोले कि इस पूरे वायर की जो electricfield की स्ट्रेंथ है वो आपकी कितनी है, 22 मान के चलिए, ठीक है, बोलता है कि 22 यूनिट की है, तो आप लोग बताइए कि इसका potential difference कितना है। तो इसी फॉर्मूले से आप लोग D V is equals to में या फिर वी इज इक्वल्स टू में E multiply by D R कर सकते हैं। तो ई कितना है आपके पास 22 है और डी आर कितना है 10 है, तो 220 वोल्ट निकल के आ जाएगा। तो इस तरीके से इस फॉर्मूले की मदद से, इस रिलेशन की मदद से आप डायरेक्टली इन चीज़ों की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो, क्योंकि इनके न्यूमेरिकल्स बनते हैं, ठीक है। तो ये हो जाता है आपका relation between potential difference and electricfield. ये बहुत हार्ड नहीं था, बहुत सिंपल सा था, करना कुछ भी नहीं था। एक बार मैंने क्या किया कि जो वर्क है वो electricfield के अगेंस्ट किया, दूसरी बार क्या किया मैंने एक एंगल बनाते हुए अगेंस्ट किया, ठीक है। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं line integral of electricfield के बारे में। देखिए फ्रेंड्स, आपको याद होगा कि इससे पहले हम लोग बात कर चुके हैं relation between potential difference and electricfield, जो कि कुछ इस तरीके से था, जहाँ पे D V is equals to M minus का ई डी आर निकाला था, जहाँ पे हमें पता है कि जो electricfield हम लोगों ने ली थी वो यूनिफॉर्म थी, उसमें दो पॉइंट्स माने थे पी और क्यू, उनके बीच की दूरी थी डी एल, ठीक है, और इस तरीके से एक रिलेशन निकल के आया था। लेकिन line integral of electricfield का क्या मतलब है, यहाँ पर electricfield जो होगी वो यूनिफॉर्म नहीं होगी। मतलब आप लोग कुछ इस तरीके से देख सकते हैं, यहाँ पर यूनिफॉर्म नहीं है electricfield, इसकी डायरेक्शन भी अलग-अलग है, इसका हर जगह पे मैग्नीट्यूड भी अलग-अलग है, ठीक है। और इनके बीच में अगर हम लोग दो पॉइंट्स माने, पहला मान लेता हूँ मैं पी और दूसरा मान लेता हूँ मैं क्यू, जिसका आप लोग देख सकते हैं कि जो लेंथ है वो भी एक जैसा नहीं है, यहाँ पर कुछ अलग डायरेक्शन है, यहाँ पे अलग है, यहाँ पर अलग है, ठीक है। तो यहाँ पे होगा क्या कि जो दो पॉइंट्स हैं और एक चार्ज जो है वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जाएगा, और हमें क्या करना है, दोनों पॉइंट्स के बीच का potential difference निकालना है।
जो कि लाइन इंटीग्रल के रूप में निकलेगा। क्यों निकलेगा? क्योंकि अगर आप लोग गौर से देखें कि हर लाइन पर electricfield का मैग्नीट्यूड अलग है, डायरेक्शन अलग है, इसलिए हर जगह पर जो आपका, अ, potential difference होगा वो बिल्कुल डिफरेंट निकल के आएगा, तो हर जगह के लिए निकालना पड़ेगा। दैट्स वाई इसके लिए पूरे के लिए एक इंटीग्रल की ज़रूरत पड़ेगी हमें। तो अब यहाँ पर देखिए हमें एग्जैक्टली करना क्या है। हमें करना ये है कि ये जो पूरी लेंथ है ए से बी तक की, एक तो इसका लेंथ का इस electricfield से मल्टीप्लिकेशन निकालना है। अब चूंकि हर जगह पे अलग-अलग है, दैट्स वाई लाइन इंटीग्रल पड़ रहा है, हमें ज़रूरत में आ रहा है। तो हम क्या करेंगे कि एक छोटी सी लेंथ मानेंगे, क्योंकि ये बहुत नॉर्मल तरीका है, पूरे का तो हम लोग एक साथ निकाल नहीं सकते, ठीक है। तो एक छोटी सी लेंथ मान लीजिए कि यहाँ पर मैंने एक लेंथ डी एल मान ली है, ठीक है। अब होगा क्या कि ये यहाँ पे electricfield है, यहाँ पे लेंथ है, तो लेंथ और electricfield के बीच में एक एंगल थीटा बनेगा, ठीक है। तो ये वाला जो पार्ट होगा वो क्या होगा, वो डी एल कॉस थीटा होगा कि नहीं होगा? क्यों होगा? क्योंकि देखिए electricfield इस डायरेक्शन में जा रही है, तो इसका एक कंपोनेंट कोस थीटा वाला तो इस डायरेक्शन के अंदर होगा, और एक कंपोनेंट जो होगा वो इसके बिल्कुल परपेंडिकुलर कुछ इस तरीके से साइन थीटा वाला होगा। लेकिन चूंकि हमें ये देखना है कि जो लेंथ है वो electricfield के लाइन में जाए, मतलब अलोंग जाए, तो वो हमें कंपोनेंट उठाना है, तो वो कोस थीटा ही होगा। तो इस चीज़ को हम लोग डी एल कॉस थीटा लिख सकते हैं, यानी कि इसका पूरा जो मल्टीप्लिकेशन होगा वो E D L cos theta लिखा जा सकता है। इसी तरीके से आप लोग थोड़ा नीचे चलेंगे, मान लीजिए कि यहाँ पर आप लोग डी एल मानते हैं, तो वो electricfield के साथ थीटा एंगल बनाएगा। इसी तरीके से इसका भी जो कंपोनेंट हम लोग लेंगे वो अलोंग द लाइन लेंगे, मतलब अलोंग द electricfield लेंगे, तो वो डी एल कॉस थीटा होना चाहिए, तो E D L cos theta निकलेगा। तो दोनों के अंदर फर्क क्या है? दोनों के अंदर फर्क ये है कि यहाँ पर electricfield की वैल्यू कुछ और होगी, यहाँ पर electricfield की वैल्यू कुछ और होगी। यहाँ पर हो सकता है कि थीटा का एंगल कुछ अलग होगा, यहाँ पर थीटा का एंगल कुछ अलग होगा, समझ रहे हैं? ये डिफरेंस है। वरना पिछला वाला भी जो हम लोगों ने फॉर्मूला निकाला था वो गलत नहीं है, लेकिन यहाँ पर ये जो पूरी लाइन है वहाँ पे electricfield अलग है, उसका एंगल भी अलग है, दैट्स वाई इसका सबका हमें इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर E D L cos theta निकला है, यहाँ पर E D L cos theta निकला है, नीचे भी E D L cos theta निकलेगा, इसके नीचे भी E D L cos theta निकलेगा। इस तरीके से पूरे का E D L cos theta निकलेगा और पूरे का हमें पता करना है तो इसका कर देंगे हम लोग इंटीग्रेशन। तो line integral is equals to में इंटीग्रेशन में ए से बी या फिर पी से क्यू, जो भी पॉइंट आप लोगों ने माने हैं, E D L cos theta, ठीक है। और हमें पता है कि E D L cos theta है, यानी कि इन दोनों के बीच में डॉट प्रोडक्ट होगा, तो आप लोग लिख सकते हैं line integral is equals to में E vector dot D L vector का इंटीग्रेशन पी से क्यू या फिर ए से बी, जो भी आप लोगों ने पॉइंट माने हो।
अब यहाँ पर इस चीज़ को potential difference ही तो कहेंगे हम लोग। भाई हम लोगों ने क्या कहा कि हम लोगों ने इस पॉइंट से इस पॉइंट तक के बीच में जो electricfield से मल्टीप्लाई किया है लेंथ को, उसका पूरा का पूरा इंटीग्रेशन निकाला है। इसको आप लोग कहेंगे लाइन डीएल, इंटीग्रेशन का ये साइन है ऑफ electricfield, यही तो निकाल रहे हैं हम लोग line integral of electricfield, ठीक है। तो इस चीज़ को potential difference आप लोग कह सकते हो। तो इसका मतलब V B minus V A is equals to में इंटीग्रेशन में पी से क्यू, यहाँ पर E vector dot D L vector. अब इसी चीज़ को अगर आप लोग V A minus V B लिखते हो तो यहाँ पर माइनस का निशान आ जाएगा, यानी कि V A minus V B is equals to में माइनस में E vector dot D L vector का इंटीग्रेशन पी से क्यू। तो इस तरीके से line integral of electricfield निकल के आया। देखिए पहला फॉर्मूला आपको याद होगा, हम लोगों ने निकाला था potential difference के लिए V A B is equals to में डब्ल्यू ए बी अपॉन में क्यू। दूसरा जो फॉर्मूला हम लोगों ने निकाला था वो निकाला था रिलेशन के अंदर D V is equals to में माइनस का ई डी आर, या फिर इस चीज़ को ई इज इक्वल्स टू में माइनस का डी वी अपॉन में डी आर भी लिख सकते हो। और अब ये जो तीसरा जो फॉर्मूला निकल के आया है वो निकला है वी ए बी या फिर V B Q is equals to में माइनस का ए से बी या फिर पी से Q E vector dot D L vector. जहां पर आप लोग क्या है कि तीन तरीके से इस potential difference को कैलकुलेट कर सकते हैं। पहले में सिंपल सिंपल समझ में आता है कि दो पॉइंट्स हैं जो कि electricfield में रखे हुए हैं, वहां पर एक चार्ज को दूसरे चार्ज तक ले जाने में किया गया वर्क, तो यहां से कैलकुलेट कर सकते हो। दूसरे के अंदर क्या है कि आप लोग क्या करते हैं, दो पॉइंट्स मानते हैं लेकिन वो बहुत कम दूरी पर होते हैं, तो वहां पर electricfield को डायरेक्टली आप लोग उसकी छोटी सी दूरी से मल्टीप्लाई करके potential difference निकालते हो। और तीसरा जो फॉर्मूला हम लोगों ने आज निकाला है जो कि बहुत खास है, जहाँ पर आपको पता है कि हर जगह पे electricfield का मैग्नीट्यूड अलग है, electricfield की डायरेक्शन अलग है, थीटा का जो वैल्यू होगी वो अलग-अलग होगी, तो उसमें आप लोग सबका इंटीग्रेशन करके पूरी लाइन में आप लोग इजीली potential difference कैलकुलेट कर सकते हो। तो ये तीन तरीके हैं और तीनों के अलग-अलग यूज हैं, ठीक है, अलग-अलग कंडीशंस के अंदर यूज है, ये बात याद रखना, कंफ्यूज नहीं होना है। अब हम लोग क्या करेंगे इसके बाद कि हम लोग ये जो potential difference है इसका सोर्स चार्ज के साथ क्या रिलेशन है वो निकालेंगे। ऐसा क्यों? देखिए सोर्स चार्ज से ही जो है electricfield बाहर निकलती है और इस electricfield के अंदर ही हम लोग मान लीजिए कि दो पॉइंट मानते हैं और दोनों के बीच का potential difference निकालते हैं, तो इस potential difference का इस सोर्स चार्ज के साथ कोई ना कोई रिलेशन तो होगा ना, तो वही रिलेशन हमें निकालना है इसके बाद, ठीक है। तो हम लोगों ने तीन तरीके से potential difference को कैलकुलेट करना देख लिया है। इस लाइन इंटीग्रल को याद रखना, ये ज़्यादा काम आने वाली चीज़ है, मतलब आगे के डेरिवेशंस में ज़्यादा काम आएगा और ख़ास करके लॉज आएंगे इलेक्ट्रिसिटी के आगे बहुत सारे, उसमें ये चीज़ बहुत काम आने वाली है।
फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं एक और रिलेशन के बारे में जो कि होगा relation between potential difference and source charge. देखिए, हमें पता है कि अगर potential difference हमें चाहिए तो electricfield चाहिए होगी, और electricfield चाहिए तो कोई ना कोई सोर्स चार्ज चाहिए होगा। यानी कि सोर्स चार्ज में से electricfield निकलती है और उसके अंदर दो पॉइंट्स मान लो तो उनके बीच का potential difference निकलता है। तो आज हमें करना ये है कि इस potential difference और इस सोर्स चार्ज के बीच में एक रिलेशन निकालना है। तो बहुत सिंपल है, आइए शुरू करते हैं। देखिए, मान लीजिए कि आपके पास एक सोर्स चार्ज है Q, जो कि एक बहुत बड़ा चार्ज है, वो जो है एक electricfield बाहर निकाल रहा है। मान लेते हैं कि एक electricfield की जो डायरेक्शन है वो कुछ इस तरीके से इस डायरेक्शन में जा रही है, और इसी डायरेक्शन में हम लोग दो पॉइंट्स कंसिडर करते हैं, पहला होगा P और दूसरा होगा Q। अब इस सोर्स चार्ज से P की जो डिस्टेंस होगी वो होगी R1, और इस सोर्स चार्ज से जो आपका Q है इसकी डिस्टेंस होगी वो होगी R2। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि R1 जो है वो छोटा है, मतलब R2 से छोटा है, तो P जो पॉइंट है उसके ऊपर electricfield की जो वैल्यू है वो स्ट्रॉन्गर होगी, और चूंकि R2 बड़ा है तो जो Q पॉइंट है उस पर electricfield की जो वैल्यू होगी वो वीक होगी। और हम जो potential difference की वैल्यू निकालते हैं वो कैसे निकालते हैं कि किसी भी टेस्ट चार्ज को यहाँ पर रख देते हैं इस पॉइंट क्यूब के ऊपर और देखते हैं कि जो वर्क डन है, मतलब इस Q चार्ज को यहाँ तक ले जाने में, P तक ले जाने में जो वर्क डन होगा वो कितना होगा, और उससे हम लोग potential difference के रूप में कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, लेकिन जैसा मैंने कहा कि P पॉइंट के ऊपर electricfield की वैल्यू कुछ और है, Q पर कुछ और है, यानी कि स्ट्रांग है, वीक है। ठीक है, तो इसका मतलब इस एरिया के अंदर P से Q के बीच में जो electricfield है उसके अंदर एक चेंज आएगा। अब electricfield के अंदर चेंज आया है तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर फोर्स में भी चेंज आएगा। मतलब अगर यहाँ पर चार्ज पड़ा है तो फोर्स कुछ और होगा, अगर थोड़ा पास लेके जाऊंगा तो फोर्स कुछ और होगा। क्योंकि ये दूर है सोर्स चार्ज से तो यहाँ पर फोर्स हो सकता है कम हो, अगर मैं इसको थोड़ा पास लेके जाऊंगा तो फोर्स की वैल्यू बढ़ सकती है। तो ऐसे में जो फोर्स है वो यहाँ पे वेरिएबल हो जाता है। तो डायरेक्टली हम लोग इस वर्क की वैल्यू नहीं निकाल सकते फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट। तो यहाँ पर हमें कुछ और हिसाब करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे कि एक पॉइंट कंसिडर करेंगे जो कि P और Q के बीच में होगा, जो कि यहाँ से सोर्स चार्ज से चलेगा और यहाँ पर आएगा, और इसको हम लोग नाम देंगे T। अब ये जो हमारा सोर्स चार्ज है, मान लीजिए कि ये पॉजिटिव है, तो हम लोग जो टेस्ट चार्ज है वो इस T पे रखेंगे, और टेस्ट चार्ज भी हम लोगों ने पॉजिटिव माना है। ठीक है, तो इसका मतलब इसके ऊपर जो electricfield की वैल्यू होगी वो क्या होगी इस T पॉइंट के ऊपर, वो होगी E T is equals to में one by four pi epsilon naught capital Q upon में आर स्क्वायर। यही होती है जो हमारी वैल्यू होती है electricfield की। ठीक है, तो अब होगा क्या कि यहाँ पर ये जो T पॉइंट के ऊपर टेस्ट चार्ज पड़ा है वो P की तरफ थोड़ा सा डिस्प्लेस करेगा।
बहुत ही माइनर सा, उसको हम लोग नाम देंगे dx। अब ये इतना छोटा होगा कि dx जो है वो जीरो की तरफ जाएगा, मतलब dx tends to zero. तो इसका मतलब जो फोर्स यहाँ था, T पॉइंट पर था, वही जो फोर्स होगा वो इस dx डिस्टेंस के बाद होगा। बहुत छोटा सा डिस्टेंस है, इसलिए फोर्स के अंदर कोई फर्क नहीं आया। तो इसका मतलब इस डिस्प्लेसमेंट के अंदर अगर कोई भी फोर्स का चेंज नहीं हुआ है तो हम लोग इजीली फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, वर्क इज इक्वल्स टू में फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट। तो इसका मतलब इस छोटे से डिस्टेंस के लिए तो हम लोग potential difference निकाल सकते हैं, वर्क डन निकाल सकते हैं। तो इसके अंदर जो वर्क होगा वो होगा D W, D W is equals to में force multiply by displacement. Force की जो वैल्यू होगी वो क्यू ई होगी, हमें पता है, मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट जो होगा वो डी एक्स होगा। और यहाँ पर जो ई है, जो electricfield की वैल्यू है, वो हम लोग निकाल चुके हैं, जो कि ऊपर लिखी हुई है ई की, जो कि टी पॉइंट के लिए है, ठीक है। तो D W is equals to में Q multiply by one by four pi epsilon naught Q upon में एक्स स्क्वायर, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय डी एक्स। लेकिन इसके अंदर हमें कोस 180 डिग्री का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। वो क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि हमने कहा है कि जो हमारा सोर्स चार्ज है वो पॉजिटिव है और टेस्ट चार्ज है वो भी पॉजिटिव है, तो ऑब्वियस सी बात है एक दूसरे को रिपेल करेंगे। तो अगर ये पी की तरफ बढ़ रहा है, यानी कि अगर ये सोर्स चार्ज की तरफ बढ़ रहा है, तो रिपल्शन फोर्स जो होगा बिल्कुल इसके अपोजिट होगा, इसलिए कोस 180 डिग्री का जो है वो मल्टीप्लाई हो गया। तो टोटल वैल्यू जब हम लोग इसकी सॉल्व करके लिखेंगे तो D W is equals to में माइनस का one by four pi epsilon naught Q, फिर क्यू यानी कि small Q capital Q upon में एक्स स्क्वायर डी एक्स। तो ये तो हो जाता है इस छोटे से डिस्प्लेसमेंट के लिए। लेकिन अब अगर हम लोग मान लीजिए कि उस टेस्ट चार्ज को क्यू पे रखें और फिर पी तक लेकर के जाएं, ठीक है, तो यहाँ पर टोटल वर्क हमें निकालना है। अब यहाँ पे ये जो वर्क होगा ये छोटे-छोटे हिस्सों में होगा, जैसे D x D x D x, मतलब हमें बहुत सारे डी एक्स मानने पड़ेंगे, उसके बाद हम लोग इंटीग्रेशन करेंगे। तो इसका इंटीग्रेशन हमें करना पड़ेगा। तो W P Q is equals to में इंटीग्रेशन में यहाँ पे आर टू से आर वन, यहाँ जो दूरी हम लोगों ने आर वन और आर टू मानी है, यानी कि सोर्स चार्ज से जो पी की दूरी है वो आर वन है और सोर्स चार्ज से जो पी क्यू की दूरी है वो आर टू है। तो यहाँ पे लिमिट भी आर टू से आर वन होनी चाहिए, आर वन आर टू जो मैंने लिखी है। अंदर आएगा माइनस का one by four pi epsilon naught Q Q upon में x square D x. Minus इसलिए लगा है क्योंकि कोस 180 डिग्री की जो वैल्यू होती है वो माइनस के अंदर होती है। तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये जो सारी चीज़ें हैं, मतलब capital Q small Q four pi epsilon naught और ये जो माइनस है ये सब कांस्टेंट है, ये तो बाहर आ जाएगा। तो यानी कि W P Q is equals to में माइनस का capital Q small Q upon में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, यहाँ पे इंटीग्रेशन में आर वन से R two तो यहाँ पे अंदर रहेगा जो वन अपॉन में एक्स स्क्वायर रहेगा, लेकिन इस एक्स स्क्वायर को मैं ऊपर ले आऊँ तो एक्स की power minus two d x. तो करना कुछ नहीं है, इसका इंटीग्रेशन करना है, सॉल्व करना है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो W P Q is equals to में माइनस का capital Q small Q upon में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, अंदर आएगा माइनस का वन अपॉन में एक्स आर वन से are to. तो यहाँ पर हम लोग लिमिट की वैल्यू रखेंगे तो क्या लिखेंगे, W P Q is equals to में capital Q small Q upon में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, अंदर आएगा वन अपॉन में आर वन माइनस वन अपॉन में are to. ठीक है, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि जो वर्क डन निकला है वो टोटल ये निकला है, जहाँ पर ये सारी चीज़ें हमने दिख रही हैं, capital Q small Q upon में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, तो ये हो जाएगा। ठीक है, इसमें आर वन तक के लिए भी निकल सकता है और are to तक के लिए भी निकल सकता है। अब हमें potential difference देखना है जो कि P से Q के बीच में हो, तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पे जो फॉर्मूला है वो V P minus V Q is equals to में डब्ल्यू पी क्यू अपॉन में स्मॉल क्यू। तो वैल्यू रखिए V P minus V Q is equals to में ये सारी वैल्यू होगी capital Q small Q upon में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, यहाँ पे ब्रैकेट में वन वन अपॉन में आर वन माइनस वन अपॉन में R two divided by small Q, और स्मॉल क्यू से स्मॉल क्यू जो है वो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो V P minus V Q is equals to में कैपिटल क्यू अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट और यहाँ पे ब्रैकेट में वन अपॉन में आर वन माइनस वन अपॉन में are to. तो आप लोग गौर से देख पा रहे हो तो आपको पता चलेगा कि जो potential difference है वो आर वन के लिए और फिर are to के लिए, यानी कि आर वन के लिए निकाला, are to के लिए निकाला, फिर यहाँ पर ये बीच का निकल जाएगा। तो ये रिलेशन हो जाता है potential difference के बीच में और आपके सोर्स चार्ज के बीच में। तो ये हो जाता है हमारा potential difference के लिए फोर्थ फॉर्मूला। तीन फॉर्मूला हम लोग पहले देख चुके हैं ये वाले, और ये चौथा फॉर्मूला है जहाँ पर डायरेक्टली जो सोर्स चार्ज है अगर उसकी वैल्यू दे रखी हो तब भी potential difference कैलकुलेट किया जा सकता है दो पॉइंट्स के ऊपर, मतलब दो पॉइंट्स के बीच का। ठीक है, तो ये एक और तरीका है। अब आगे हमें क्या देखना है, आगे हमें ये देखना है कि एक पर्टिकुलर चार्ज का कितना potential हो सकता है। ठीक है, अब तक हम लोग क्या कर रहे थे कि किसी भी चार्ज की electricfield के अंदर दो पॉइंट कंसिडर कर रहे थे और उसके बीच का potential difference निकाल रहे थे। अब हमें ये देखना है कि एक पर्टिकुलर चार्ज का कुल कितना potential हो सकता है, उसको कैसे कैलकुलेट किया जा सकता है। ठीक है, सो आई होप आपको ये जो टॉपिक है समझ में आया होगा, ये रिलेशन समझ में आया होगा। टोटल मैथमेटिक्स है, मैथमेटिक्स में भी इंटीग्रेशन करना है।
फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कि किसी भी electricfield में किसी एक पॉइंट का potential क्या होता है, यानी कि potential of a point in electricfield. इससे पहले हम लोग पढ़ चुके हैं कि किसी भी electricfield में हम लोगों ने दो पॉइंट माने और उनके बीच का potential difference निकाला। हालांकि इन दोनों के अंदर कोई खास डिफरेंस नहीं है। जैसे दो पॉइंट्स के बीच में हम लोग potential difference निकालते हैं, अब हमें सिर्फ एक पॉइंट का potential देखना है कि कितना potential होगा इसके अंदर, तो हम लोग कैसे निकालेंगे। तो देखिए, इसके लिए हम लोगों को समझना पड़ेगा कि potential ऑफ ए पॉइंट, इसका क्या मतलब है, किसी भी पॉइंट का potential का क्या मतलब है। देखिए, potential का मतलब होता है पावर, यानी कि ताकत। अब ये इलेक्ट्रिसिटी है तो इलेक्ट्रिक पावर की बात हो रही है, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। तो यानी कि एक पॉइंट जो कि electricfield के अंदर रखा हुआ है उसमें कितनी पावर है, ये हमें पता करना है। तो वो कैसे पता करेंगे? ऑब्वियस सी बात है, ये electricfield में रखा हुआ है तो ये कोई ना कोई फोर्स लगाएगा। मान लीजिए कि ये पॉजिटिव electricfield में है तो इसकी जो पावर होगी वो पॉजिटिव चार्ज जैसी होगी। अब हम लोग क्या करते हैं कि कोई दूसरा पॉइंट यहाँ मानते हैं क्यू, ये तो पॉइंट पी है ही, कोई दूसरा पॉइंट क्यू मानते हैं जिसपे हम लोग एक टेस्ट चार्ज रखते हैं और वो टेस्ट चार्ज भी क्या होगा, पॉजिटिव ही होगा। उस चार्ज को हम लोग क्या करेंगे, इस पॉइंट तक लेके आएंगे। तो हमें मालूम है कि इसकी पावर पॉजिटिव है और टेस्ट चार्ज भी पॉजिटिव है, तो दोनों के बीच में फोर्स लगेगा, मतलब दोनों एक दूसरे को दूर हटाएंगे। अब इस टेस्ट चार्ज में तो इतनी पावर है नहीं कि इस बड़े वाली पॉइंट के ऊपर कोई ताकत लगा सके, ठीक है। तो सारी ताकत जो है ये वाला पॉइंट ही लगाएगा इस टेस्ट चार्ज के ऊपर। तो इस टेस्ट चार्ज को इस क्यू पॉइंट से पी पॉइंट तक लाने में किया हुआ वर्क ही इसका potential कहलाएगा, ठीक है। तो मान लीजिए कि मैं इस पॉइंट से इसको यहां तक लेके गया, यहां पर जो potential की वैल्यू थी वो जीरो थी, तो यहां तक ले जाते ले जाते मुझे 200 जूल का वर्क करना पड़ा। तो इसका मतलब इस पॉइंट की जो पावर है वो 200 वोल्ट की हो जाती है, दो यानी कि इसका जो potential है वो 200 वोल्ट का हो जाता है, ठीक है। तो इसको आप लोग 200 वोल्ट कहेंगे, ठीक है। वोल्टेज की बात हो रही है यहाँ पर, potential की बात हो रही है, ठीक है। वहीं पे अगर मान लीजिए कि थोड़ा सा दूर और ले जाऊं, मान लीजिए कि एक पॉइंट है उसका जो, अ, potential है वो 300 वोल्ट का है, तो उसका जो, अ, दूसरा पॉइंट होगा वो थोड़ा दूर होगा, यहाँ पर जीरो होगी इसकी वैल्यू। यहाँ से आप यहाँ तक लेकर के आओगे तो आपको पता चलेगा कि आपने 300 जूल का वर्क किया है, तो इसका मतलब इस पॉइंट का जो potential हो जाता है वो 300 वोल्ट का हो जाता है, ठीक है। इसी तरीके से मान लीजिए कि कोई 500 वोल्ट का पॉइंट है तो उसके लिए मुझे और दूर से शुरू करना पड़ेगा, उसके लिए जीरो और ज़्यादा दूर से शुरू होगा। ये बिल्कुल वैसे ही होगा जैसे मान लीजिए कि आपके सामने एक स्प्रिंग पड़ी है जिस पे किसी तरीके का कोई भी प्रेशर नहीं है, तो ये स्प्रिंग किसी पॉइंट से जुड़ी हुई है, ठीक है, किसी दीवार से जुड़ी हुई है, रिजिड बॉडी से जुड़ी हुई है। तो आप लोग यहां पर इसके दूसरे सिरे पे जब आप लोग हाथ रखेंगे तो उस वक्त इसका जो स्प्रिंग फोर्स होगा वो बिल्कुल जीरो होगा, ऑब्वियस सी बात है। लेकिन जब आप इसको अंदर की तरफ कंप्रेस करेंगे या बाहर की तरफ खींचेंगे तब चेंज आएगा, तब potential एनर्जी बनेगी। यही चीज़ हम लोग ग्रेविटेशनल फोर्स के अंदर भी देखते हैं। वहाँ पर ज़मीन पे पड़ी हुई चीज़ को जैसे आप लोग ऊपर उठाते हैं तो नीचे की तरफ एक फोर्स काम करना शुरू कर देता है, तो उसमें भी potential एनर्जी स्टोर हो जाती है। तो ये भी यहाँ पे सिंपल कॉन्सेप्ट है, बस यहाँ पर Electric Potential की बात हो रही है, सिंपल सी बात, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग potential को देखते हैं, किसी भी एक पॉइंट के potential को देखते हैं। अब ये तो थ्योरेटिकल बात हो गई, मतलब मोटे-मोटे तौर पे हमें पता चल गया। अब बात करते हैं कि यहाँ पर मैंने कहा कि दूसरे पॉइंट पे potential की वैल्यू जीरो हो, तो दूसरा पॉइंट कौन सा होगा जिसपे potential की वैल्यू जीरो होगी, जरा सोच के देखिए, ठीक है। उसको हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो देखिए, जीरो potential एक ऐसा पॉइंट है जहाँ हमें टेस्ट चार्ज पर किसी तरीके का कोई भी वर्क नहीं करना पड़ता है। समझिए, जैसे मान लीजिए कि आपके पास एक चार्ज Q है जो कि अपने अंदर से एक electric field बाहर निकाल रहा है, ठीक है, और कोई दूसरा हम लोगों ने पॉइंट कंसिडर नहीं किया है, तो वो electric field मान लीजिए कि इस डायरेक्शन में जा रही है, तो हमें पता है कि जैसे जैसे electric field इस चार्ज से दूर जाएगी वैसे वैसे इसकी वैल्यू जो है वो घटती जाएगी, डिक्रीज होती जाएगी। तो मान लीजिए कि बहुत दूर जाने पर electric field की जो वैल्यू है वो E is equals to में के क्यू अपॉन में आर स्क्वायर है। यहाँ पे जो के है वो one by four pi epsilon naught है, ठीक है, मैंने इसको के लिख दिया है डायरेक्टली। अब हम लोग क्या करते हैं कि इस आर को अगर मान लीजिए इनफाइनाइट कर दूं मैं, इस आर की वैल्यू इनफाइनाइट कर दूं, मतलब बहुत दूर तक चला जाऊं, तो ऑब्वियस सी बात है electric field जीरो हो जाएगी। और electric field जीरो हो गई तो फोर्स इज इक्वल्स टू में Q, Q multiply by E होता है, तो यहाँ पे फोर्स भी जीरो हो गया। तो वर्क क्या होगा, वर्क इज इक्वल्स टू में फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट होता है, तो जब फोर्स जीरो है तो पूरा वर्क भी जीरो हो गया। तो जहाँ पर वर्क जीरो है वहाँ पर potential difference भी जीरो है, मतलब वहाँ पर potential भी जीरो है। तो इसका मतलब ये जो V is equals to में मैंने जीरो लिखा है ये इनफाइनाइट पे होगा, इनफाइनाइट पॉइंट पे जो potential की वैल्यू होगी वो जीरो होगी। वहाँ से हम लोग चलना स्टार्ट करेंगे और इस पॉइंट तक आएँगे तब हमें इस पॉइंट का रियल potential पता चलेगा। तो अब इसका हम लोग कैलकुलेशन करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसको कैलकुलेट करने के दो तरीके हैं, दो सिंपल वेज हैं जैसे कि हम लोग पहले करते हुए आए हैं। पहले तरीके में हम लोग क्या करेंगे कि एक चार्ज क्यू मान लिया मैंने और इस चार्ज से एक electric field बाहर निकल रही है, कुछ इस तरीके से इनफाइनाइट तक जा रही है। अब मैं क्या करूँगा कि एक टेस्ट चार्ज यहाँ पे रखूँगा इनफाइनाइट पे। अब इनफाइनाइट पे क्या होता है, potential की वैल्यू जीरो होती है, तो यहाँ पे कोई वर्क नहीं करना पड़ रहा। लेकिन इसको मैं पास लेके आऊँगा, लेके आऊँगा, लेके आऊँगा, एक पॉइंट पी आ जाएगा जहाँ पर potential की वैल्यू कुछ होगी, ठीक है। ठीक, यहाँ से मुझे लगना शुरू होगा कि हाँ यहाँ से potential लगना शुरू हो गया है। और फिर उसी टेस्ट चार्ज को मैं पी, पी से थोड़ा सा आगे बढ़ाऊँगा और यहाँ तक क्यू तक लेके आ जाऊँगा मैं। एक पॉइंट और क्यू है यहाँ पे, ठीक है। तो दो पॉइंट हो गए जो कि दोनों के दोनों electric field के अंदर है। तो मेन चार्ज से इसकी क्यू की दूरी तो आर वन है, ठीक है, क्योंकि ये पास है इसके, और जो पी की दूरी है वो आर टू है।
तो हम लोगों ने एग्जैक्टली क्या किया, हम लोगों ने ये किया कि इनफाइनाइट से एक पॉइंट लेके आया, पहले पी पॉइंट तक फिर क्यू पॉइंट तक। तो हमें पहले से पता है, हम लोग कैलकुलेट कर चुके हैं कि दो पॉइंट्स के बीच का जो आपका potential difference है उसको आप लोग V Q minus V P is equals to में Q four pi epsilon naught bracket के अंदर आएगा वन अपॉन में R one minus one upon में आर टू। ये पहले कर चुके हैं हम लोग, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, दोनों पॉइंट्स के बीच का potential difference है। लेकिन अगर मैं इस क्यू पॉइंट का potential निकालना चाहता हूं तो मैं क्या करूंगा कि इस पी पॉइंट को धीरे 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 करके खिसका खिसका के मैं इसे इनफाइनाइट तक लेके चला जाऊंगा। ये थोड़ा लॉजिकल है सोचने में कि ये दो पॉइंट्स के बीच का potential difference है। अब मैं क्या करता हूं, इनमें से किसी एक पॉइंट को अगर मैं इनफाइनाइट कर दूं तो इस पॉइंट का potential मुझे सिंपली मिल जाएगा ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इस पी को बहुत आगे तक ले जाना पड़ेगा। तो ये जो are to है ये खिंच के बिल्कुल इनफाइनाइट हो जाएगा। इसका मतलब V Q minus V infinite, इस पी को मैंने इनफाइनाइट पे मान लिया, इज इक्वल्स टू में क्यू अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, यहाँ पे ब्रैकेट में वन अपॉन में आर वन माइनस वन अपॉन में इनफाइनाइट। अब ये वन अपॉन में इनफाइनाइट तो जीरो हो जाएगा, ठीक है, तो वी क्यू बचेगा सिर्फ। तो V Q is equals to में one by four pi epsilon naught Q upon में आर वन, जो कि हो जाता है the potential of Q point. तो ये तो पहला तरीका है जो कि बहुत सिंपल है, जैसा कि हम लोगों ने किया है। हम लोगों ने क्या किया कि पहले पी पॉइंट तक लाए, फिर क्यू पॉइंट तक लाए, दोनों के बीच का potential difference हमें पता है, फिर पी को हम लोग इनफाइनाइट पे ले गए, जिसकी मदद से हमें क्यू पॉइंट का potential मिल गया। अब हमें दूसरे तरीके में जहां पर इस क्यू का potential कैलकुलेट करना है वो ऐसे होगा कि हम लोगों ने जो बेसिक डेफिनेशन पढ़ी थी Electric Potential की, वो ये थी कि किसी भी टेस्ट चार्ज पर किया जाने वाला वर्क, यानी कि V is equal to में W अपॉन में Q, ठीक है। तो हमें इस फॉर्मूले से अगर potential की वैल्यू निकालनी है तो पहले इनफाइनाइट से क्यू पॉइंट तक लाने के लिए जो वर्क किया गया है वो कैलकुलेट करना पड़ेगा, फिर उसमें क्यू का डिवाइड देना पड़ेगा। तो अब यहाँ पर वर्क कैसे कैलकुलेट होगा, क्योंकि देखिए हर पॉइंट के ऊपर फोर्स की वैल्यू अलग-अलग है। क्यों? क्योंकि electric field की वैल्यू भी अलग-अलग है। तो एक साथ वर्क तो कैलकुलेट नहीं किया जा सकता कि मैं टेस्ट चार्ज को इनफाइनाइट से लेके आया क्यू पे सीधे-सीधे वर्क कैलकुलेट कर दूं। तो उसके लिए हमें एक ट्रिक आजमानी पड़ेगी जो हम लोग पहले कर चुके हैं। क्या? जैसे मान लीजिए कि आपके पास जो सोर्स चार्ज है, सोर्स चार्ज से यहाँ पर, यहाँ पे क्यू पॉइंट है, तो हम लोग सोर्स चार्ज से एक पॉइंट और मानेंगे जो कि थोड़ा दूर होगा इस क्यू पॉइंट से, वो होगा पॉइंट मान लीजिए कि पी मान लिया हम लोगों ने। फिर से उस पॉइंट से हम लोग क्या है बहुत छोटा सा डिस्प्लेसमेंट लेंगे इसकी तरफ, सोर्स चार्ज की तरफ, जो कि होगा dx। अब ये जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है ये इतना छोटा हुआ है कि जो फोर्स की वैल्यू है वो चेंज नहीं हुई। तो इसका मतलब यहां से यहां तक छोटा सा डिस्प्लेसमेंट करते वक्त फोर्स की जो वैल्यू रहेगी वो क्या रहेगी, फोर्स इज इक्वल्स टू में क्यू क्यू यानी कि capital Q small Q upon में four pi epsilon naught x square, क्योंकि हम लोगों ने ये दूरी एक्स मानी है।
तो ये तो हो जाती है फोर्स की वैल्यू। और अब ऑब्वियस सी बात है, छोटा सा डिस्प्लेसमेंट करने में वर्क भी लगा होगा, तो D W is equals to में क्या होगा, फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट, तो फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट में डी एक्स आ जाएगा मल्टीप्लाई बाय कोस 180। मैंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि ये P से सोर्स चार्ज की तरफ जा रहा है और सोर्स चार्ज इसके ऊपर अपोजिट फोर्स तो लगाएगा ही ना, इसलिए इसको कोस 180 डिग्री से डिवाइड मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, तो फोर्स की जो वैल्यू है वो हम लोग लिख देंगे क्यू क्यू अपॉन में four pi epsilon naught x square multiply by d x, और ये पूरा का पूरा माइनस में हो जाएगा। क्यों? क्योंकि कोस 180 की जो वैल्यू है वो माइनस में होती है। ऑब्वियसली बात है, हमें समझ में आता है। तो ये तो छोटे से के लिए हो गया। अब मैं अगर इसका पूरा का पूरा इंटीग्रेशन कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए, तो इसका इंटीग्रेशन कहाँ से होगा, इनफाइनाइट से आर वन तक के लिए। मान लीजिए कि ये पॉइंट पी इनफाइनाइट पे ही है, तो इनफाइनाइट से आर वन तक लेके आना है हमें इसे, तो ये इसकी लिमिट्स बन जाएंगी। अंदर आ जाएगा माइनस का क्यू क्यू अपॉन में four pi epsilon naught d x upon में एक्स स्क्वायर। ठीक है, यहाँ पे क्यू क्यू अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट जो है वो बाहर आ जाएगा, क्योंकि ये एक कांस्टेंट है, तो ये बाहर आएगा तो अंदर रह जाएगा एक्स की power minus two d x. यहाँ पे एक्स स्क्वायर को ऊपर ले आया हूं मैं। ठीक है, अब जब इसको आप लोग इंटीग्रेट करेंगे तो इस वन अपॉन में एक्स होगा माइनस का, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो टोटल वैल्यू आपके सामने बचेगी क्यू क्यू अपॉन में four pi epsilon naught multiply by one upon में आर वन। तो ये हो जाती है वर्क की वैल्यू, इस वर्क की वैल्यू। तो अब हमें potential निकालना है, तो potential इज इक्वल्स टू में वर्क अपॉन में टेस्ट चार्ज, क्योंकि टेस्ट चार्ज पे किया गया है वर्क, तो यहाँ पर रखेंगे नीचे जो क्यू से मल्टीप्लाई होगा तो क्यू से क्यू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो जो आपका टोटल potential निकल के आएगा वो होगा one by four pi epsilon naught Q upon में आर वन, जो कि हम लोगों ने पहले भी निकाला था, पहले वाले ट्रिक से निकाला था। तो इसका मतलब दोनों ही तरीकों से हम लोगों ने potential को कैलकुलेट कर लिया, दोनों ही डेफिनेशन से। एक हम लोगों ने क्या किया, जो, जो आपका सोर्स चार्ज वाला जो रिलेशन होता है उसका यूज किया, जो कि बहुत सिंपल था, दूसरे पॉइंट को इनफाइनाइट पे ले गए, सिंपली निकल के आ गया। दूसरे में हम लोगों ने क्या किया कि उस पॉइंट को थोड़ा सा डिस्प्लेस किया इस तरीके से, फिर उसका फोर्स निकाला, फिर वर्क निकाला, फिर उसका इंटीग्रेशन किया, उसके बाद potential निकाला। तो दोनों तरीकों से आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि वो पूछ कैसे रहा है। ठीक है, तो क्वेश्चन पे ध्यान देना। तो इस तरीके से आप लोग एक सिंपल पॉइंट का potential निकाल सकते हैं, जिसको आप लोग एकल बिंदु पर जो वैद्युत विभव भी कहते हैं। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं potential energy of a charge in electric field, यानी कि किसी भी आवेश को, यानी कि चार्ज को जब आप किसी electric field में रखोगे तो उसकी potential एनर्जी क्या होगी। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ये है कि आज की वीडियो में हम लोग potential और potential एनर्जी के बीच में एक डिफरेंस देखेंगे कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस है क्या।
ठीक है, उसको समझेंगे। जैसे आपको पता है कि जो चार्ज होता है वो अपने आसपास एक electricfield निकालता है। मान लीजिए कि इसकी एक डायरेक्शन हम लोग ये पकड़ लेते हैं, जहां पर आर दूरी पर एक पॉइंट मान लेते हैं हम लोग पी और एक पॉइंट मान लेते हैं हम लोग क्यू। ठीक है, अब कोई आपसे कहे कि किसका potential ज़्यादा होगा, कौन से पॉइंट का potential ज़्यादा होगा, तो आप लोग पहले पढ़ चुके बता सकते हैं कि इस क्यू पॉइंट का होगा। क्यों? क्योंकि जो क्यू पॉइंट है वो इस चार्ज के ज़्यादा नज़दीक है, तो यहाँ पे electricfield की वैल्यू ज़्यादा होगी, electricfield की वैल्यू ज़्यादा होगी तो potential की वैल्यू ज़्यादा होगी, राइट। तो इजीली कोई बता सकता है, जिसका फॉर्मूला हमें पता है V is equals to one by four pi epsilon naught Q upon में आर होता है। विच मीन्स अगर आप आर को छोटा करते जाएंगे, मतलब जैसे जैसे आर की वैल्यू घटती जाएगी किस तरफ, सोर्स चार्ज की तरफ, वैसे वैसे जो potential की जो वैल्यू है वो बढ़ती चली जाएगी, हायर होती चली जाएगी। तो इसका मतलब हम लोग यहाँ पर कह सकते हैं कि जो वी क्यू की वैल्यू है वो वी पी से बड़ी है। तो इसका मतलब किसी भी चार्ज पे जब electricfield आसपास निकलती है तो आप लोग लोकेशन के हिसाब से बताते हैं कि कहाँ कौन सा कितना potential होगा। तो आपका जो potential है वो डायरेक्टली रिलेटेड होगा लोकेशन के साथ। ठीक है, यही चीज आप लोग दूसरे एग्जांपल में समझने की कोशिश कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए हम लोग ग्रेविटेशनल फोर्स का ही उदाहरण ले लेते हैं, एग्जांपल ले लेते हैं। आप क्या कीजिए कि जैसे ज़मीन है, ज़मीन पर कोई एप्पल पड़ा हुआ है, कोई भी चीज़ पड़ी हुई है, तो इस वक्त इसकी जो potential एनर्जी है वो बिल्कुल ज़ीरो होगी। तो अब हम लोग क्या करते हैं कि इसको इस पोजीशन से उठा करके थोड़ा ऊपर ले जाते हैं, यानी कि इसका थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट करवा देते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, इसको ऊपर ले जाने में हमें कुछ ना कुछ वर्क करना पड़ेगा। तो वो वर्क क्या होगा, फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट। मान लीजिए कि डिस्प्लेसमेंट जो है वो एक्स का हुआ है, तो मैं इसको इस लोकेशन से इस लोकेशन पर ले गया हूं और यहां पर लाने में मैंने कुछ वर्क किया है। ठीक है, वर्क जो होता है वो जूल के अंदर होता है। तो इस पॉइंट पर इसके अंदर कुछ potential है और यहां पर इसके अंदर एक potential एनर्जी जमा हो गई है और वो potential एनर्जी अब काम कर सकती है। समझ रहे हैं क्या है भाई, पहले जमीन पे पड़ा हुआ था सेब, तब उसके अंदर क्या है कि एक फोर्स ने उसको खींच रखा था, वो एक पॉइंट था, वहां potential था बट जीरो था potential. यहां मैं इसको इस पॉइंट पे, इस लोकेशन पे लेकर के आया हूं, तो यहां पर potential की वैल्यू कुछ है, लेकिन यहां पर potential एनर्जी भी स्टोर हो गई है और वो अब नीचे जाने के लिए तैयार है। जैसे ही आप लोग इस सेब को छोड़ोगे वैसे ही नीचे गिर जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब इसके अंदर कुछ एनर्जी होगी। इसी तरीके से अगर मैं इस सेब को थोड़ा सा और ऊपर लेके चला जाऊं, मतलब इस बार मैंने क्या किया, इसका और ज्यादा बढ़ा दिया डिस्प्लेसमेंट, तो जो फोर्स है वो और ज्यादा स्ट्रांगली काम करेगा, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट बढ़ गया तो फोर्स की वैल्यू भी बढ़ जाएगी, राइट। फोर्स की वैल्यू बढ़ गई तो यहाँ इस पॉइंट पे potential ज्यादा है। अब जब potential ज्यादा है तो potential एनर्जी भी ज्यादा स्टोर हुई है।
ठीक है, अगर सेब की जगह अगर आपके हाथ में कोई बॉल होती तो जो आप इसको यहाँ से नीचे गिराते तो वो और ज्यादा ऊँचा उछलती गिरने के बाद। ठीक है, अब आप क्या करेंगे कि इसी सेब को थोड़ा सा और ऊपर लेके जाएँगे, इस बार जो डिस्प्लेसमेंट है उसको और बढ़ा देंगे, ऊपर की तरफ ले जाएँगे। तो डिस्प्लेसमेंट बढ़ गया तो फोर्स बढ़ गया, फोर्स बढ़ गया तो potential भी बढ़ा और potential के साथ साथ potential एनर्जी भी ज्यादा स्टोर हुई। तो आप लोग यहाँ पर गौर से देख सकते हैं कि एक लोकेशन ये है, एक ये है, एक ये है और एक ये है, चार लोकेशंस है। चारों लोकेशंस पे अपना अपना potential है और चारों ही potential पर potential एनर्जी अलग-अलग स्टोर होती है। तो अब यहाँ पर मेन चीज समझने की कोशिश की है, ये जो लोकेशन पॉइंट्स हैं ये potential के बारे में हमें बताते हैं कि यहाँ पर potential है, लेकिन जब तक आप लोग उस ऑब्जेक्ट को इस पॉइंट तक लाओगे नहीं तब तक potential एनर्जी स्टोर नहीं होगी। एक बार फिर समझिए, मान लीजिए कि सारे के सारे एप्पल जो है वो जमीन पे पड़े हुए हैं, लेकिन आपने क्या किया है, पॉइंट मार्क आउट कर लिया है, मतलब ये वाला पॉइंट भी मार्क आउट है, ये वाला भी मार्क है, ये वाला भी मार्क है। ठीक है, आपको पता है मैं यहाँ तक लेके आ जाऊँगा तो ज्यादा से ज्यादा जो है potential एनर्जी स्टोर हो जाएगी। तो ये जो मार्क हैं ये मुझे बताते हैं potential के बारे में, लेकिन जब तक मैं इन मार्क्स के ऊपर किसी ऑब्जेक्ट को यानी कि एप्पल को लेके नहीं आऊंगा तब तक potential एनर्जी स्टोर नहीं होगी। समझ रहे हैं? एक और नॉर्मल एग्जांपल अगर मैं आपको दूं, जैसे मान लीजिए कि आपके सामने दो व्यक्ति हैं, एक आपको दिख रहा है बिल्कुल बॉडी बिल्डर जैसा और एक थोड़ा कमजोर नजर आ रहा है आपको। हमें अच्छी तरीके से पता है कि इस वाले के अंदर potential ज्यादा है और इस वाले के अंदर potential कम है, अगर आप इसको लड़वाओगे तो। क्यों? क्योंकि दिख रहा है कि ये कसरत भी करता होगा, एक्सरसाइज भी करता होगा, प्रॉपर डाइट भी लेता होगा, इसने नहीं ली है, ये कमजोर है। ठीक है, तो इन दोनों में potential ज्यादा है। लेकिन अगर आप इस बॉडी बिल्डर को चार दिन खाना नहीं खिलाएँ तो इसके अंदर एनर्जी होगी? नहीं होगी। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि इस बंदे में लड़ने का potential नहीं है, potential तो है, लेकिन इसके अंदर इस वक्त एनर्जी नहीं है। एनर्जी क्यों नहीं है? क्योंकि हमने इसको खाना नहीं खिलाया चार दिन से। इसको खिलाया है तो ये लड़ सकता है, एक हद तक लड़ सकता है अपने potential के हिसाब से। तो इसी तरीके से यहाँ पर जो एप्पल के मार्क्स हैं इनमें potential है, इन पॉइंट्स में potential है, लेकिन वो potential एनर्जी जमा करने के लिए हमें एप्पल को इन पॉइंट्स तक लाना पड़ेगा। That's the game, that's the difference between potential and potential energy. ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है। अब इसी सेम चीज को आप लोग इलेक्ट्रिसिटी के टर्म्स में भी समझ सकते हैं कि एक आपके पास बड़ा सा चार्ज है जिसकी कुछ electricfield बाहर निकल रही है। आप एक टेस्ट चार्ज लेकर के आते हैं बहुत दूर से, मान लीजिए इनफाइनाइट से लेके आ रहे हैं। एक बार आप लोग वर्क करते हुए इसको इस पॉइंट तक ले आते हैं, फिर थोड़ा और आगे इस पॉइंट तक ले आते हैं, फिर थोड़ा और आगे इस पॉइंट तक ले आते हैं। ये तीनों जो लोकेशंस हैं ये आपको potential के बारे में बताएँगी, ठीक है। और ये जो चार्ज है, जब जब जैसे जैसे ये पॉइंट पार करता चला जाएगा, जैसे इस पॉइंट पे आ जाएगा तो इसमें potential एनर्जी जमा होगी, इस पे आएगा तो और ज़्यादा होगी, इस पे आएगा तो और ज़्यादा होगी। तो इस तरीके से लोकेशंस पे जैसे जैसे वो पार करता जाएगा तब तब potential एनर्जी बढ़ती जाएगी, लेकिन उसका लोकेशंस पे आना ज़रूरी है एनर्जी स्टोर करने के लिए, ठीक है। तो इसका मतलब ये जितने भी मार्क्स हैं ये एक तरीके की इंफॉर्मेशन है कि भैया ऑब्जेक्ट को यहाँ लेके आओ तो मैं आपको एनर्जी स्टोर करके दूंगा। तो अब क्या होता है कि हमें पता है कि जो आपका potential होता है वो potential is equals to में W अपॉन में Q, यानी कि टेस्ट चार्ज पर किया हुआ काम, टेस्ट चार्ज पर किया हुआ जो वर्क होता है उसको आप लोग potential कहते हैं, ठीक है। तो अब यहां से हम लोग क्या करेंगे, वर्क की वैल्यू निकालेंगे। क्यों निकालेंगे वर्क की वैल्यू? क्योंकि potential एनर्जी जमा करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इस ऑब्जेक्ट को यहां से यहां तक ले जाना पड़ेगा, तो उसके लिए कुछ वर्क करना पड़ेगा, ठीक है। तो वो एनर्जी जो है वो वर्क के रूप में ही तो स्टोर होगी, यानी कि W is equals to में Q multiply by V, यानी कि इस टेस्ट चार्ज को एक potential पॉइंट पे जब आप लोग ले जाएंगे वर्क करके तो वो होगी उसकी एनर्जी। ये जो जूल्स में होगी इसको आप लोग वर्क को potential एनर्जी कहेंगे। हम लोग पहले पढ़ चुके हैं इलेवेंथ क्लास के अंदर, ऐसा ही होता है, जो वर्क होता है वो एनर्जी के रूप में स्टोर होता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो एनर्जी है ये आपकी वर्क के रूप में स्टोर होगी। तो आप लोग डेफिनेशन के अंदर कहेंगे कि अगर किसी electricfield के अंदर कोई टेस्ट चार्ज स्मॉल क्यू किसी potential पॉइंट V पर है तो उसके अंदर एक potential एनर्जी स्टोर्ड है, जिसको कि हम लोग लिखेंगे W is equals to में Q multiply by V, जो कि जूल्स के अंदर होगी, मतलब इसका जो यूनिट होगा वो जूल्स के अंदर होगा, और जो potential का यूनिट होता है वो वोल्ट के अंदर होता है, ठीक है। तो potential वोल्ट में और आपकी potential एनर्जी जूल के अंदर, तो ये इसकी यूनिट्स का डिफरेंस हो जाता है, ठीक है। तो ये तो बात हो जाती है एक चार्ज के बारे में। अब आगे की वीडियोस में हम लोग दो चार्ज, तीन चार्ज, इनकी potential एनर्जी देखेंगे, ठीक है। जब मल्टीपल चार्जेस हो जाएंगे तो वहां पर potential एनर्जी कैसे बनेगी, ये तो एक चार्ज का सिंपल था। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि किसी भी electricfield के अंदर अगर मल्टीपल चार्जेस आ जाएं तो उसमें potential एनर्जी की वैल्यू क्या होगी, उसे हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे। देखिए, पिछली वीडियो में हम लोग कैलकुलेट कर चुके हैं कि एक सिंगल चार्ज जो होता है अगर किसी electricfield में आए, किसी potential पॉइंट के ऊपर आए, किसी लोकेशन के ऊपर आए, तो उसके अंदर potential एनर्जी स्टोर होती है, जिसको हम लोग वर्क के रूप में यानी कि U is equals to में W is equals to में Q multiply by V लिखते हैं, ठीक है। चार्ज है आपके पास स्मॉल q, ये किसी potential के लोकेशन पे आ जाए तो उसके अंदर potential एनर्जी स्टोर हो जाती है, ये हम लोग पहले वाली वीडियो में देख चुके हैं। अब हमें ये देखना है कि मल्टीपल चार्जेस हों तब क्या होगा। मतलब मान लीजिए कि कोई एक सोर्स चार्ज पड़ा है Q1, उसके आसपास अगर कोई दूसरा चार्ज आ जाए, मतलब कोई टेस्ट चार्ज ही हो या फिर कोई दूसरा चार्ज हो जिसको हम इनफाइनाइट से लेकर के आए उसके पास आर दूरी पर हो, तो उसकी जो potential एनर्जी होगी, मतलब ये इसके पास आएगा तो ऑब्वियस सी बात है रिपल्सन फोर्स भी लगेगा। तो इस पॉइंट पर आते आते जो potential एनर्जी स्टोर हो जाएगी उसकी वैल्यू होगी U is equals to में W is equals to में Q multiply by V। अब ये जो potential है इसकी वैल्यू होगी, हमें पता है Q अपॉन में four pi epsilon naught R, ये हम लोग पहले कैलकुलेट कर चुके हैं। तो इसमें जब इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो U is equals to में Q Q अपॉन में four pi epsilon naught R। इसका मतलब ये हुआ कि किसी electric field के अंदर किसी चार्ज के पास अगर आप कोई पॉइंट लेकर के आते हैं, एक potential पॉइंट पे लाते हैं दूसरा चार्ज, तो जो एनर्जी स्टोर होगी वो ये होगी। तो ये दो चार्जेस के लिए हो जाता है। तो इसको आप सिस्टम ऑफ चार्ज भी कह सकते हो। क्यों? क्योंकि इस सिस्टम के अंदर दो चार्जेस हैं, इसलिए for a system of two charges. अब इसी तरीके से क्या होगा कि मान लीजिए कि तीन चार्जेस अगर एक दूसरे के पास आए तो क्या होगा। जैसे मान लीजिए कि एक चार्ज Q1 पड़ा हुआ है, इसमें इस डायरेक्शन से एक दूसरा चार्ज Q2 इसकी तरफ आए और इनके बीच की जो दूरी है वो हो जाए आर वन टू, ठीक है। वन के ऊपर टू जो है वो आ रहा है, मतलब टू जो है वन की तरफ बढ़ रहा है, इनके बीच में इतनी दूरी है, यहाँ आकर रुक जाता है। इसी तरीके से एक चार्ज थ्री है, मतलब क्यू थ्री है, जो कि कुछ इस डायरेक्शन से बढ़े क्यू वन की तरफ और इस पॉइंट पे आकर के रुके, इनके बीच की दूरी क्या होगी, आर वन थ्री हो जाए, ठीक है। इसी तरीके से ये जो Q1 Q2 के बीच में लग रहा है कुछ ना कुछ फोर्स, Q1 Q3 के बीच में लग रहा है, तो Q2 और Q3 के अंदर भी लगेगा, तो इनके बीच की जो दूरी होगी यानी कि डिस्टेंस होगी वो आर टू थ्री होगी। तो इसका मतलब ये तीनों चार्ज एक दूसरे के ऊपर कुछ ना कुछ फोर्स लगा रहे हैं और इस समय इनके अंदर कुछ ना कुछ एनर्जी भी स्टोर हो जाएगी और उस एनर्जी की वैल्यू हमें निकालनी है। तो वो हम लोग कैसे निकालेंगे? बहुत सिंपल है, बेसिक फॉर्मूला की मदद से ही निकालेंगे कि Q1 और Q2 के बीच में जो एनर्जी होगी वो क्या होगी, one by four pi epsilon naught Q one Q two upon में आर वन टू। इसी तरीके से आपकी इस Q2 और Q3 के बीच की जो होगी वो क्या होगी, वो आपकी होगी one by four pi epsilon naught Q two Q three upon में आर टू थ्री। इसी तरीके से Q1 और Q3 के बीच की क्या होगी, वो होगी one by four pi epsilon naught Q one Q three upon में आर वन थ्री। ये जो तीनों की तीनों एनर्जीज है वो एक दूसरे के एडिशन में होंगी, क्योंकि तीनों की तीनों को हम लोगों ने एक पॉइंट पे ला करके लॉक कर दिया है। हमने देखा है कि तीनों चार्जेस एक पॉइंट पर फिक्स है, ये यहाँ पर है Q1, ये यहाँ पर है Q2, ये यहाँ पर है Q3, और ये तीनों एक दूसरे के ऊपर कुछ ना कुछ फोर्स लगा रहे हैं, क्योंकि potential पॉइंट के ऊपर है तो एनर्जी तो स्टोर होगी ना। तो तीनों को जब आप लोग जोड़ेंगे तो आप लोग देख सकते हैं कि one by four pi epsilon naught जो है वो तो कॉमन आएगा, तो उस कॉमन पार्ट को तो हम लोग क्या बाहर ले लेंगे। तो बाहर लिखिए one by four pi epsilon naught bracket के अंदर आएगा Q one Q two upon में R one two plus Q two Q three upon में R two three plus Q one Q three upon में आर वन थ्री। तो ये जो है वो एनर्जी होगी तीन चार्जेस के सिस्टम के लिए। जब तीन चार्जेस को आप एक दूसरे के पास लाओगे तो ये एनर्जी इसके अंदर स्टोर होगी, राइट। तो ये हो जाता है थ्री चार्जेस का सिस्टम। अब हम लोग बात करते हैं सिस्टम ऑफ फोर चार्जेस, यानी कि चार अगर चार्जेस को हम लोग एक दूसरे के पास लेके आएंगे तब क्या होगा, ठीक है। तो मान लीजिए कि एक चार्ज Q1 है तो एक डायरेक्शन से Q2 इस तरफ बढ़ा, मान लीजिए कि इनफाइनाइट से आया और इस पॉइंट पे आकर के रुक गया, तो इसके बीच की जो दूरी होगी वो आर वन टू होगी। इसी तरीके से एक चार्ज जो है क्यू थ्री है जो कि किसी डायरेक्शन से आया और यहाँ आकर के रुक गया, ठीक है। इसी तरीके से जो क्यू फोर है किसी डायरेक्शन से आया और यहाँ आकर के रुक गया, और इन सबको हम लोगों ने एक जगह पर लॉक कर दिया है जिससे एक दूसरे के ऊपर फोर्स भी लगा सके, आगे भी ना बढ़े पीछे भी ना जाए, तो एक एनर्जी तो क्रिएट हो जाएगी ना इनके बीच में, ठीक है। तो हम लोग सारी की सारी डिस्टेंसेस लिख देते हैं, जैसे क्यू वन क्यू टू के बीच की आर वन टू लिखी दी, क्यू टू क्यू थ्री के बीच में जो होगी वो आर टू थ्री होगी, यहाँ पे आर थ्री फोर होगी, यहाँ पे आर वन फोर होगी। अच्छा, एक चीज़ का और ध्यान दीजिएगा कि ये जो क्यू वन है ये क्यू थ्री पर भी लगाएगा तो इसके बीच की दूरी आर वन थ्री होगी, और ये जो क्यू टू है ये क्यू फोर पर भी लगाएगा तो इसके बीच की जो दूरी होगी आर टू फोर होगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये सारे मिलके सिर्फ क्यू वन पे ही लगा रहे हैं, ये बाकियों पे भी लगा रहे हैं, एक दूसरे पे भी लगा रहे हैं। तो एक एनर्जी क्रिएट हो गई, तो हमें सबकी एनर्जी को जोड़ना पड़ेगा, तो वही मेन फॉर्मूला से जोड़ सकते हैं। जैसे क्यू वन और क्यू टू के बीच की क्या होगी, one by four pi epsilon naught Q one Q two upon में आर वन टू। इसी तरीके से बाकी भी जोड़ेंगे, जैसे मैं क्या पहले सीधे सीधे one by four pi epsilon naught को अगर बाहर रख दूं तो यहाँ पर अंदर आएगा Q one Q two upon में R one two plus Q one Q three upon में R one three plus Q one Q four upon में आर वन फोर। ये तो वन वन वालों के लिए हो गया। इसी तरीके से Q two Q three upon में R two three plus Q two Q four upon में R two four plus Q three Q four upon में आर थ्री फोर। तो इस तरीके से छह रिजल्ट्स निकलेंगे। देखिए बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। क्यू वन क्यू टू के बीच में निकाला है, क्यू टू क्यू थ्री के बीच में निकाला है, क्यू थ्री क्यू फोर के बीच में निकाला है और क्यू वन क्यू फोर के, के बीच में निकाला है। उसके बाद क्यू वन क्यू थ्री के बीच में निकाला है, उसके बाद क्यू टू क्यू फोर के बीच में निकाला है, ठीक है। तो छह रिजल्ट्स आएंगे, इस सब ब्रैकेट के अंदर आएंगे और ये जो टोटल एनर्जी होगी ये चार चार्जेस के सिस्टम के लिए होगी। अब देखिए ये ज़रूरी नहीं है कि हर बार जो चार्जेस हो वो ऐसे स्क्वायर ही बनाए, हो सकता है कि Q1 से Q2 थोड़ी सी दूरी पर हो लेकिन Q4 बहुत ज़्यादा दूरी पर हो, ठीक है। तो वहाँ पर जो एनर्जी है उसकी वैल्यू जो है वो चेंज होती रहेगी क्योंकि ये डिस्टेंस पे भी डिपेंड करता है। वहीं इन चार्जेस की वैल्यू क्या है, ये Q1 का चार्ज ज़्यादा हो सकता है, Q2 का कम हो सकता है, तो उस पर भी डिपेंड करता है कि potential एनर्जी कितनी होगी। तो इस तरीके से आप potential एनर्जी को कैलकुलेट करते हैं। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि किसी भी शेल, यानी कि एक शेल होता है जो कि अंदर से खोखला भी होता है, कभी-कभी हमने देखा है, उसके ऊपर अगर हम लोग चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन करवा दें, यानी कि सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन जो कि कंटिन्यूअस होगा, जो कि यूनिफॉर्म होगा, तो उसके आसपास जो potential क्रिएट होगा उसकी वैल्यू क्या होगी। जैसे एक शेल है, उसके ऊपर हम लोगों ने क्या किया कि चार्ज डिस्ट्रीब्यूट करवा दिया है, उसके पास हम लोग कोई पॉइंट जो है वो कंसिडर कर लेते हैं और हम लोग जानना चाहते हैं कि इस पॉइंट का potential क्या होगा।
ठीक है, तो उसे हमें कैलकुलेट करना है। तो देखिए बहुत ईजी है। यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि इसके तीन केसेस बनाएंगे। तीन केसेस के अंदर क्या हुआ कि एक पॉइंट तो ये लेंगे कि भाई ये जो हमारा शेल है उसके पास में कोई पॉइंट है या फिर थोड़ा दूर जा रहा है, उस पर potential क्या है। दूसरा पॉइंट जो होगा इसके सरफेस पर होगा, वहां पर potential क्या है। और तीसरा जो हमारा केस होगा वो होगा कि इसके अंदर क्या potential होगा, राइट, इसके अंदर potential की वैल्यू क्या होगी। तो ये तीन केसेस के अंदर हमें potential कैलकुलेट करना है। तो देखिए पहली जो सिचुएशन है यानी कि केस फर्स्ट में क्या होगा कि हम लोग एक पॉइंट कंसिडर करेंगे ए, जो कि शेल से कुछ दूरी पर है, ठीक है, आउटसाइड ऑफ द शेल हम लोग इसको कहेंगे। और इस पॉइंट पर जो electricfield की वैल्यू होगी वो हमें पता है क्या होगी, E is equals to में one by four pi epsilon naught Q upon में आर स्क्वायर। हमें मालूम है यही होती है electricfield की वैल्यू, तो यहाँ पर ये होगी। और हमने क्या किया था कि हमें एक फॉर्मूला मिला था potential कैलकुलेट करने के लिए, माइनस डी वी अपॉन में D R is equals to में ई। ये फॉर्मूला था, हम लोगों ने कैलकुलेट किया था, आपको याद होगा। अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे कि ई की जगह ये पूरी वैल्यू पुट कर देंगे, तो वैल्यू होगी माइनस का डी वी अपॉन में D R is equals to में one by four pi epsilon naught Q upon में आर स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ से डी वी की वैल्यू हमें निकालनी है, हमें potential की वैल्यू चाहिए, तो D V is equals to में माइनस का one by four pi epsilon naught Q upon में आर स्क्वायर यहाँ पर डी आर। अब करना कुछ भी नहीं है, इसका इंटीग्रेशन कर देना है, हमें मालूम है। तो हम लोग इंटीग्रेशन करेंगे तो इंटीग्रेशन में D V is equals to में यहाँ पर माइनस का one by four pi epsilon naught Q जो है वो बाहर आ जाएगा क्योंकि ये कांस्टेंट है, और अंदर रह जाएगा आर की power minus two D R. क्यों? क्योंकि मैं इस आर को ऊपर लेके आ गया हूँ। तो आप जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो यहाँ पर माइनस का वन अपॉन में आर आएगा और यहाँ पे माइनस से माइनस जो है वो कैंसिल आउट हो जाएगा और v is equals to में one by four pi epsilon naught Q upon में आर। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस शेल के आउटसाइड में हम लोग कोई पॉइंट कंसिडर करेंगे, वहां पर जो potential की वैल्यू होगी वो ये होगी और इसकी जो डिपेंडेंसी होगी वो आर पे होगी। कहने का मतलब ये है कि ये जो पॉइंट है ये जितना दूर चला जाएगा शेल के उतना ही जो potential है वो घटता चला जाएगा। क्यों? क्योंकि हमें दिख रहा है कि जो आर है वो वी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। ये बिल्कुल वैसा ही है कि मान लीजिए कि आग की कोई जलती हुई रिंग है तो इससे आप जितना दूर जाओगे उतनी ही कम गर्मी लगेगी आपको, और जितना पास आओगे उतनी ही ज़्यादा गर्मी लगेगी। यानी कि जो हीट है, जो उसकी गर्मी है, वो डिपेंड करती है कि आप रिंग से कितना दूर हो। ठीक है, तो यहाँ पे आर का मतलब भी यही हो जाता है। तो ये तो हो जाती है आउटसाइड में potential की वैल्यू। तो अब हमें क्या करना है कि सेकंड केस के अंदर हमें इस सर्कल के यानी कि इस ये जो शेल हमने लिया है इसके बिल्कुल सरफेस पे जानना है कि potential की वैल्यू क्या होगी। अभी तो यहाँ पर है, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग पॉइंट को जब आगे लेकर के जाएंगे तो potential की वैल्यू बढ़ती जाएगी ना, जैसे कि आर जो है वो कम होता जाएगा। If R is decreasing then V is maximum और इंक्रीजिंग। और यहाँ पर ये जो आपका शेल है इसके सरफेस के ऊपर आते आते वी की जो वैल्यू है वो मैक्सिमम हो जाएगी। तो यहाँ पर मैक्सिमम हो जाएगी तो वी की जो वैल्यू आप लोग क्या लिख सकते हैं, v is equal to में one by four pi epsilon naught Q upon में कैपिटल आर लिख सकते हैं कि नहीं।
क्यों लिखेंगे? क्योंकि कैपिटल आर जो है वो इस शेल की रेडियस है, तो उसके हिसाब से ये जो potential की वैल्यू है इसके सरफेस पर मैक्सिमम होगी। ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि ये तो बिल्कुल चार्ज पे आ गई ना वैल्यू। तो सेकंड केस के अंदर ये हो जाएगी आपकी potential की वैल्यू। तो ये तो दो केस हो गए। अब हमें तीसरे केस की बात करनी है कि जब हम लोग इस पॉइंट को इस शेल के अंदर मान ले तब क्या होगा। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जब आप इसके अंदर आ जाएंगे तो आपको पता है कि जो चार्ज है वो इसकी सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो ऑब्वियस सी बात है कि शेल के अंदर तो कोई electric field होगी ही नहीं। क्यों? क्योंकि electric field बाहर की तरफ निकल रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ, यानी कि E is equals to में जीरो हो गया इनसाइड के अंदर। हमें पता है कि जो फॉर्मूला होता है E is equals to में माइनस का डी वी अपॉन में डी आर होता है, और D V is equals to में माइनस का ई डी आर है। जहां पर ई जीरो है तो D V is equals to में जीरो हो जाएगा, और इसका जब इंटीग्रेशन किया जाएगा यानी कि डी वी का इंटीग्रेशन इज इक्वल्स टू में जीरो है तो v is equals to में कांस्टेंट। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हो गया कि इस शेल के अंदर हर जगह पर potential एक जैसा है, यानी कि यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर या फिर कहीं और, तो जो potential की वैल्यू है हर जगह पे सेम होगी, अंदर कोई चेंज नहीं आएगा, मतलब कांस्टेंट वैल्यू होगी। तो वो वैल्यू होगी क्या, उसको कैसे निकालेंगे हम लोग? बहुत सिंपल सी बात है, हम लोगों ने पहले भी किया हुआ है। जब हमें पूरा नहीं नाप पाते तो हम लोग छोटा सा हिस्सा लेते हैं। मान लीजिए कि उस पॉइंट को आप लोग इनफाइनाइट से कहाँ लेकर के आए, यहाँ तक लेकर के आए, इस शेल पे लेके आए, जहाँ पर एक वर्क किया आपने, ठीक है। और वर्क जो होता है वो potential के रूप में होता है, हमें मालूम है कि एक इनफाइनाइट पॉइंट से लाया हुआ जो भी वर्क है उसको हम लोग potential मानते हैं, ठीक है। तो वर्क की वैल्यू क्या होगी, one by four pi epsilon naught Q upon में आर, यहाँ पे कैपिटल आर होगा। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि इस सरफेस से इस पॉइंट को थोड़ा सा अंदर खिसकाएंगे, बहुत छोटा सा डी आर इसका जो वो होगा डिस्प्लेसमेंट होगा, ठीक है। तो इस डिस्प्लेसमेंट में जो हमने वर्क किया है उसकी वैल्यू क्या रहेगी, सेम ही रहेगी, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ पर और यहाँ पर ऑलमोस्ट फोर्स की जो वैल्यू है वो बराबर है, ठीक है। तो अंदर जो potential की वैल्यू निकल के आएगी वो होगी one by four pi epsilon naught Q upon में कैपिटल आर। क्यों? क्योंकि देखिए मैंने क्या कहा, सरफेस पर आते जो आपकी potential की वैल्यू थी वो ये थी, उसके बाद तो सेम ही रहेगी ना हर जगह पर, हमें पता है इनसाइड तो कांस्टेंट है हर जगह पर, इसलिए ये जो आपका potential है इसकी जो वैल्यू निकलेगी वो ये निकलेगी। तो इसका मतलब क्या हुआ, मैंने आपको क्या समझाने की कोशिश की, ये एक शेल है, एक शेल के ऊपर चार्ज फैला हुआ है, ठीक है, उस चार्ज की वजह से जो है potential बाहर निकल रहा है। अगर आप पॉइंट से दूर जाते जाओगे, मतलब पॉइंट को दूर लेते जाओगे इससे, तो potential की वैल्यू घटेगी, पास लेते जाओगे तो बढ़ेगी, और जो मैक्सिमम होगी वैल्यू वो कहाँ होगी, इसके सरफेस पर होगी, और अंदर शेल के अंदर हर जगह पे potential की वैल्यू बराबर रहेगी, ठीक है। तो तीन केसेस हो जाते हैं हमारे, और तीनों केसेस का ग्राफ भी बनाना बहुत ईजी है। ग्राफ कुछ इस तरीके से बनेगा, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ तक जो है वो आर है, आगे जो चलेगा वो आपका स्मॉल आर हो जाएगा, यानी कि आगे यहाँ तक तो रेडियस है, इसके आगे आप लोग आगे ले जा सकते हैं।
और यहाँ पर आपका वी एस है, मतलब यहाँ की potential जहाँ तक सेम रहेगा, और ये वी की वैल्यू है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आर तक, कैपिटल आर तक तो वी की वैल्यू बिल्कुल सेम रहेगी, इस तरीके से आगे बढ़ेगी सीधी सीधी, और जब आप दूर जाओगे रिंग से तो जो आर है उसकी वैल्यू घट जाएगी, घटती चली जाएगी, क्योंकि V is inversely proportional to R. समझ रहे हैं ना आप लोग मैंने क्या किया है? मैंने ये किया है कि आर तक तो वैल्यू जो है वो सेम है, इसलिए ग्राफ में इस तरीके से हम लोग देख सकते हैं, उसके बाद वैल्यू गिरना शुरू हो जाएगी potential की। यही समझा है हम लोगों ने कि बाहर जो है वो वैल्यू घटती चली जाती है, आपका जो सरफेस होता है उसमें मैक्सिमम होती है और शेल के अंदर एक जैसी रहती है। तो फ्रेंड्स ये हो जाता है potential difference को कैलकुलेट करना एक शेल की मदद से। अब हम लोग क्या करें कि इसके अंदर चार्ज भर दें, मतलब ये जो शेल है ये खाली ना रहे, अंदर एक जैसा ना रहे सिस्टम, मतलब electricfield जीरो ना रहे, बल्कि हम लोग इसके वॉल्यूम में भर दें चार्ज, तब क्या होगा? तब वहां पर हम लोगों का पूरा Sphere तैयार हो जाएगा। तो वहां पर potential difference की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं वही हमारा अगला टॉपिक होगा। सो फ्रेंड्स ये हो जाता है आपका potential difference due to a shell, a charge shell. I hope आपको समझ में आया होगा। इसके बाद भी इसके अंदर कोई क्वेरी आती है, कोई दिक्कत आती है, कोई परेशानी आती है, फिर हमसे कोई गलती हो जाती है तो आप हमें पूछ सकते हैं। और साथ ही मैं आपसे कहूँगा कि एक बार विजिट करें pradeep जी सर के चैनल पे, जिसका लिंक जो है मैंने नीचे डाल रखा है, इसमें आपको बहुत हेल्प मिलेगी। ठीक है फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं potential due to a sphere, यानी कि एक चार्ज Sphere है। कहने का मतलब है कि एक Sphere यानी कि गोला है जो कि अंदर से खाली नहीं है, उसके अंदर बहुत सारा चार्ज हम लोगों ने भर रखा है, और कहाँ पर चार्ज कितना है, उसकी वजह से electricfield कितनी है, ये हमें नहीं पता। ठीक है, तो मतलब चार्ज से भरा हुआ एक गोला है जो कि अंदर बाहर से चार्ज्ड है। ठीक है, उसमें से electricfield बाहर निकल रही है। इससे पहले हम लोगों ने एक शेल लिया था जो कि अंदर से खाली था, सिर्फ सरफेस के ऊपर चार्ज था। वहां पे हम लोगों ने potential की वैल्यू कैलकुलेट की थी तीन जगहों पर, एक जब पॉइंट जो है वो बाहर हो, एक जब सरफेस पर हो और एक जब अंदर हो। यहाँ पे भी हमें तीन चीजें करनी है कि इस Sphere के अंदर जिसके अंदर बहुत सारा चार्ज है उसके बाहर अगर कोई पॉइंट होता है तो वहां पर potential की वैल्यू क्या है, इसके सरफेस के ऊपर potential की वैल्यू क्या है और इसके अंदर potential की वैल्यू क्या है। तो ये तीन चीजें हमें कैलकुलेट करनी है। तो बहुत इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इसके अंदर हम लोगों ने चार्ज भरा है तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होगा, क्योंकि इसके पूरे वॉल्यूम के अंदर हम लोगों ने चार्ज भरा हुआ है। ठीक है, दूसरी चीज मैं आपको बता दूं कि एक ही तरीके का चार्ज भरा हुआ है, या तो पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। हम लोग पॉजिटिव मान के चलते हैं। तो आप लोगों के मन में सवाल आना चाहिए कि इसके अंदर रिपल्शन होता होगा, मतलब ये जो चार्ज है एक दूसरे को दूर हटाने की कोशिश करता होगा। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो Sphere हम लोगों ने लिया है इसका जो मटेरियल है, जो मेटल है, मेटल नहीं कहूँगा मटेरियल है, वो इंसुलेटर है, जिसकी वजह से क्या होगा, चार्ज जो है कहीं जाएगा नहीं, एक जगह पर टिका रहेगा। हमें पता है कि अगर मैं कंडक्टर का यूज़ करता हूँ, गुड कंडक्टर का यूज़ करता हूँ, तो जो चार्ज है वो ट्रेवल कर जाएगा, लेकिन इंसुलेटर के अंदर बना रहेगा। दैट्स वाई हम लोगों ने इंसुलेटर लिया है।
और जो इसके अंदर जो चार्ज होगा उसकी जो वैल्यू है हम लोग कैसे लिख सकते हैं, हम लोग लिख सकते हैं Q is equals to में four by three pi r cube multiply by rho. अब ये मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि देखिए ये मैंने बताया ना वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, और वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम का जो, अ, सिंबल होता है वो रो होता है, और ये जो है four by three pi r cube ये इसका वॉल्यूम है Sphere का, हमें पता है, इसलिए मैंने ऐसा लिखा है। ठीक है, तो ये तो हो जाता है कि इसके अंदर चार्ज किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन हो रखा है। अब हम लोग बात करते हैं केस फर्स्ट की, यानी कि मान लीजिए कि मैं कोई पॉइंट ए मानता हूँ जो कि इससे कुछ दूरी पर है, जो कि दूरी होगी आर होगी, ऐसा मान के चलते हैं स्मॉल are है। तो यहाँ पर potential की वैल्यू क्या होगी, तो बहुत सिंपल है, अगर ए जो है वो आउटसाइड में है तो फॉर्मूला हमारे पास होगा D V is equal to में माइनस का ई डी आर, ये बात हम लोग अच्छी तरीके से जानते हैं। और इस पॉइंट पर जो electricfield की वैल्यू होगी वो क्या होगी, वो होगी, अ, one by four pi epsilon naught Q upon में आर स्क्वायर। ठीक है, तो हमें पता है इसका हम लोग क्या करेंगे, ई की वैल्यू यहाँ रख देंगे, तो D V is equal to में माइनस का one by four pi epsilon naught Q upon में आर स्क्वायर डी आर, और इसका हमें इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, तो इस डी वी का इंटीग्रेशन इज इक्वल्स टू में माइनस का क्यू अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट जो है वो बाहर आ जाएगा, अंदर में इंटीग्रेशन में बचेगा आर की power minus two D R, क्योंकि यहाँ पे जो आर है उसको मैं नीचे से ऊपर लेके आ गया हूँ, इसलिए माइनस में हो गई पावर। और इसका जब इंटीग्रेशन करेंगे तो यहाँ पे आर की पावर माइनस वन अपॉन में माइनस वन आ जाएगा, और इस माइनस से माइनस जो है वो कैंसिल आउट हो जाएगा, और टोटल जो v की वैल्यू बचेगी वो होगी v is equal to में one by four pi epsilon naught one upon में आर, स्मॉल आर। तो ऑब्वियस सी बात है, जो हम लोगों ने पहले भी निकाला था कि शेल से भी दूर जाएंगे तो यही निकला था हमारा जो potential की वैल्यू थी। ठीक है, अब ये भी जो है वो स्मॉल आर पे डिपेंड करती है, जैसे जैसे आप आर की वैल्यू जो है बढ़ाते जाओगे वैसे वैसे potential की वैल्यू भी घटती चली जाएगी। क्यों? क्योंकि ये inversely proportional है, और जैसे जैसे आर की वैल्यू घटेगी वैसे वैसे वी जो है वो बढ़ता चला जाएगा। ठीक है, तो ये जो पहला केस हो जाता है। दूसरा जो केस होगा वो सरफेस पर होगा। अब इसे सरफेस पर लाना है तो यहाँ पर इस स्मॉल आर की वैल्यू हमें घटानी पड़ेगी। ठीक है, तो घटाएंगे, जब आर घटेगा तो वी जो है वो बढ़ेगा, यानी कि potential की वैल्यू बढ़ेगी। तो जैसे जैसे आप सरफेस पर आ जाएंगे केस टू में ऑन सरफेस पर, तो वहां पर जो potential होगा उसकी वैल्यू होगी V is equals to में one by four pi epsilon naught Q upon में कैपिटल आर। और ये कैपिटल का आर क्या है, ये है रेडियस। कहीं की रेडियस? इस Sphere की रेडियस। ठीक है, तो ये नॉर्मल चीज़ है, ये हम लोग पहले भी कर चुके हैं कि Sphere से कुछ दूरी पर है तो ये वाला निकलेगा potential, और जो आपका सरफेस पर आया था तो ये वाला निकलेगा। अब इसे आप मैक्सिमम नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि आपको पता नहीं है कि अंदर कितना चार्ज है और कहाँ पर कितना potential बन सकता है। तो अब हमें जानना है कि अंदर, यानी कि अगर मैं इसके अंदर चला जाता हूँ तो इस बार ई की वैल्यू जीरो नहीं होगी, जैसे पिछली बार हो गई थी शेल के अंदर। तो अब यहाँ पर potential की वैल्यू क्या होगी?
तो उसको नापने के लिए हम लोग केस थ्री लेंगे इनसाइड द Sphere, और हम लोग छोटा सा एक हिस्सा मानेंगे यहाँ से यहाँ तक का, जिसकी जो दूरी है वो वापस हम लोगों ने स्मॉल आर मान ली है, ठीक है। तो ये पॉइंट हम लोगों ने यहाँ पे मानना है। तो अब हमें potential पता करना है, ठीक है। तो हमारे पास जो फॉर्मूला है वो क्या होता है, D V is equals to minus का ई डी आर, ठीक है। तो ई की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, यहाँ पर ई की वैल्यू होगी माइनस का रॉ आर अपॉन में three epsilon naught D R. समझ गए आप लोग ये मैंने कैसे निकाला? ये जो क्यू की वैल्यू है यहाँ से मैंने इसको क्या किया, electricfield की वैल्यू में पुट करके डायरेक्टली ये वैल्यू रखी है। आपको पता है electricfield की जो वैल्यू होती है one by four pi epsilon naught Q upon में आर स्क्वायर होती है। जब उसके अंदर आप इस क्यू की वैल्यू रख दोगे तो ये वैल्यू निकल के आएगी, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना है, ये मैंने डायरेक्टली लिखा है, ठीक है, आप लोग सॉल्व करके देख सकते हैं। तो ये जो वैल्यू निकल के आती है D V equals to minus का रॉ आर अपॉन में three epsilon naught D R, ये वैल्यू हमें निकल के आ गई, हमें पता है। अब हमें potential निकालना है। तो देखिए एक तो ये पॉइंट बनेगा, ये जो मैंने स्मॉल आर वाला लिया है, और एक पॉइंट बनेगा कौन सा, ये आपका सरफेस वाला। इन दोनों के बीच में potential difference निकाल लीजिए, आपको potential मिल जाएगा। सिंपल सी बात है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप लोग इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसका इंटीग्रेशन करेंगे, लेकिन जो इंटीग्रेशन होगा वो डीवी में जो होगा वो आपका वी आर से, यानी कि इस पॉइंट से शुरू होगा और वी एस तक, यानी कि सरफेस वाले पॉइंट तक जाएगा। इज इक्वल्स टू में यहाँ पर जो इंटीग्रेशन होगा वो स्मॉल आर से शुरू होगा, यानी कि स्मॉल आर है, और इस कैपिटल आर तक जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे इंटीग्रेशन में और अंदर आएगा माइनस का रॉ अपॉन में three epsilon naught R D R. वापस वही होगा, इसका जो आपका इंटीग्रेशन निकलेगा वी का वो तो वी हो जाएगा, मतलब डी वी का जो वी हो जाएगा इज इक्वल्स टू में माइनस का रॉ अपॉन में थ्री एप्सिलॉन नॉट बाहर आ गया, अंदर क्या रहेगा आर का जब आप लोग इंटीग्रेशन करेंगे तो आर स्क्वायर अपॉन में टू निकलेगा, और यहाँ पे आर से आर वैल्यू पुट कर दीजिए तो V S minus V R is equals to में माइनस का रॉ अपॉन में थ्री एप्सिलॉन नॉट, यहाँ पे कैपिटल आर स्क्वायर अपॉन में टू माइनस का स्मॉल आर स्क्वायर अपॉन में टू, ठीक है। इतनी सी बात हमें समझ में आ जाती है। देखिए बहुत बड़ी मैथमेटिक्स नहीं है। हम लोगों ने क्या किया है कि ई की जगह ये वैल्यू पुट करी है, और ये वैल्यू कैसी आई, जब आप electricfield की वैल्यू में इस क्यू की वैल्यू पुट कर दोगे तो ये वैल्यू निकल के आ जाएगी, ठीक है। फिर इसका हम लोगों ने इंटीग्रेशन कर दिया है, लेकिन ये जो इंटीग्रेशन है वो डेफिनेट है, लिमिट्स के अंदर होगा। और वो लिमिट्स हम लोगों ने कैसे निकाली, एक तो है वी आर से वी एस और एक है स्मॉल आर से कैपिटल आर। तो अब अगर यहाँ पे आप देख पा रहे हो तो दो पॉइंट के बीच का जो potential difference है वो तो निकल गया, मतलब वी आर और वी एस के बीच का। अब हमें क्या निकालना है, सिर्फ वी आर पॉइंट का potential निकालना है। याद रखिए ये तो potential difference की वैल्यू हो गई, अब हमें सिर्फ एक पर्टिकुलर पॉइंट का potential निकालना है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस वी एस को कन्वर्ट करना पड़ेगा रॉ की फॉर्म में।
समझ रहे हैं आप लोग? जिससे हम लोग क्या करेंगे कि इस वी एस को उठा करके इधर डाल देंगे, मतलब इस तरफ ले आएंगे, जिसकी मदद से ये जो है सॉल्व होकर के आपको वी आर की वैल्यू मिल जाए। तो वी एस की वैल्यू निकाल ली है, तो वी एस की जो वैल्यू हम लोगों ने अभी निकाली है, मतलब सरफेस पर सेकंड केस में हम लोगों ने निकाला था ना कितना potential होता है, one by four pi epsilon naught Q upon में कैपिटल आर। अब क्यू की वैल्यू क्या दे रखी है हमें ऊपर, four by three pi R cube rho दे रखी है। जब इसकी वैल्यू आप इसमें पुट करेंगे और जब सॉल्व करेंगे, जहाँ पर फोर से फोर पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, एक आर से एक आर खत्म हो जाएगा, तो वैल्यू निकल के आएगी V S is equals to में रॉ आर स्क्वायर अपॉन में three epsilon naught. I think अब आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर मैंने डायरेक्टली जो ई की वैल्यू पहले रखी थी वो क्यों रखी थी, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे कि इस इक्वेशन के अंदर वी एस की वैल्यू रख देंगे, यानी कि आर स्क्वायर रॉ अपॉन में three epsilon naught minus V R is equals to में माइनस का रॉ अपॉन में थ्री एप्सिलॉन नॉट ब्रैकेट में कैपिटल आर स्क्वायर अपॉन में two minus small R square upon में टू, ठीक है। अब आप क्या कीजिए कि इस वाले हिस्से को इधर उठा करके ले जाइए, तो यानी कि माइनस का we are is equals to में माइनस का रॉ अपॉन में थ्री एप्सिलॉन नॉट ब्रैकेट में आएगा R capital R square upon में two minus small R square upon में टू, ये जो है प्लस में हो जाएगा, प्लस में नहीं माइनस में होगा एक्चुअली, ये यहाँ पे प्लस में है तो ये माइनस में होगा, आर स्क्वायर रॉ अपॉन में थ्री एप्सिलॉन नॉट, तो यहाँ पे माइनस से माइनस जो है कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो माइनस से माइनस कैंसिल आउट हुआ तो ये अंदर प्लस में चेंज हो गया, तो we are is equals to में, अब देखिए रॉ अपॉन में थ्री एप्सिलॉन नॉट कॉमन है तो इसको ऐसे कैसे बाहर ले आइए, बाहर ले आए, ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, आर स्क्वायर अपॉन में two minus small R square upon में टू प्लस आर स्क्वायर, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि जो रॉ अपॉन में थ्री एप्सिलॉन नॉट है ये तो हम लोगों ने बाहर ले लिया, ठीक है, तो ये ब्रैकेट बच गया। अब देखिए आर स्क्वायर अपॉन में टू यानी कि ये आधा आर स्क्वायर है प्लस आर स्क्वायर, ये पूरा आर स्क्वायर है, तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा three by two R square, बनेगा कि नहीं। तो इसको आप लोग लिख सकते हैं we are is equals to में रॉ अपॉन में थ्री एप्सिलॉन नॉट ब्रैकेट में three by two R square minus small R square upon में टू। तो इसका मतलब इस वी आर पॉइंट पर जो potential की वैल्यू होगी वो ये निकलेगी। समझ गए आप लोग मैंने क्या किया? सिंपली मैंने सारा मैथमेटिक्स किया है, आई होप आपको समझ में आया होगा। इसे देखिए बार बार ट्राई कीजिए तब आप समझ पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर माइनस प्लस माइनस प्लस ज़्यादा हो रहा है। मैंने कुछ भी नहीं किया, इस वी एस की वैल्यू निकाली, यहाँ रखी, फिर इसको मैं इस तरफ ले गया, जिसकी वजह से सॉल्व करने के बाद हमें वी आर की वैल्यू निकल के आ गई, हमें मिल गई। तो अब हमें तीनों केसेस मिल गए। तीनों केसेस में पहले क्या था, आउटसाइड में मिल गया, फिर सरफेस में मिल गया, और फिर फ्रेंड्स आज हम लोग बात करने वाले हैं electric potential due to an electric dipole. Electric dipole क्या होता है हम लोग पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं इलेक्ट्रिसिटी के, जहां पर हम लोग दो डिफरेंट नेचर के चार्जेस लेते हैं और उन्हें एक कांस्टेंट दूरी के ऊपर रखते हैं जिससे कि इलेक्ट्रिक dipole बनता है। जहां पर एक नेगेटिव चार्ज होता है क्यू मान लेते हैं और एक पॉजिटिव चार्ज होता है क्यू, ठीक है। इन दोनों के बीच की दूरी या तो हम लोग टू ए मानते हैं या फिर टू एल मानते हैं, जो कि एल एल के रूप में बटी हुई होती है।
ठीक है, अब देखिए हमें पता है कि चार्ज है तो ऑब्वियस सी बात है वो अपने अंदर से electricfield तो बाहर निकालेगा ही। तो जो नेगेटिव चार्ज होता है उसके अंदर electricfield घुसती है कुछ इस तरीके से, और जो पॉजिटिव चार्ज होता है उसके अंदर से बाहर निकलती है, राइट। तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं डायग्राम के अंदर electricfield काम करती है। तो ये एक पैटर्न बनाती है, और पैटर्न की वजह से क्या होता है कि जो आपका चार्ज है, मतलब दोनों जो चार्जेस हैं, एक तो ऊपर की डायरेक्शन में जाता है, एक नीचे की डायरेक्शन के अंदर जाता है। ठीक है, ये तब होता है जब आप इसे किसी एक्सटर्नल electricfield के अंदर रखते हैं, जिसकी वजह से इसके अंदर एक मोमेंट क्रिएट होता है जिसको आप लोग dipole मोमेंट कहते हैं। अब आज हमें करना ये है कि इस electricfield के अंदर अगर मान लीजिए कि मैं कोई पॉइंट कंसिडर कर लेता हूं ए, इसके ऊपर Electric Potential की वैल्यू क्या होगी। देखिए इससे पहले हम लोग बहुत सी तरीके से Electric Potential को कैलकुलेट करना देख चुके हैं, जैसे कि किसी सोर्स चार्ज की मदद से, या फिर दो चार्जेस की मदद से, या फिर किसी सोर्स चार्ज के पास मैं कोई, अ, टेस्ट चार्ज लेकर के आऊं तब। तो यहाँ पर पॉइंट ए है, हम लोगों ने मान लिया है। दूसरी चीज ये है, ये जो हमारा केस होगा ये एक्सियल लाइन के ऊपर होगा। कैसे? जैसे इलेक्ट्रिक dipole रखा हुआ है और इसी की लाइन में मैंने पॉइंट कंसिडर कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे कि इससे dipole की इसकी जो डिस्टेंस है वो नापेंगे, और जब हम लोग डिस्टेंस नापते हैं तो हमेशा dipole का सेंटर लेते हैं, ये बात हम लोग जान चुके हैं। तो सेंटर से जब मैं इसको इस पॉइंट तक लेके जाऊंगा तो इसकी जो दूरी है, मान लीजिए कि हम लोग आर मान के चलते हैं, ठीक है, मान ली। तो इस पॉजिटिव चार्ज से इस ए की दूरी क्या हुई, आर माइनस एल हुई, और जो नेगेटिव चार्ज है उससे जो दूरी हुई ए की वो हो गई आर प्लस एल। ठीक है, अब देखिए इसका जो dipole मोमेंट है इसकी वैल्यू मैं पहले लिख देता हूँ, P is equals to में टू क्यू एल होती है, ये बात हमें पता है, मैं पहले बता चुका हूँ। पहले का चैप्टर अगर आपने नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ जा करके पढ़ लीजिए। ठीक है, अब हमें करना ये है कि इस पर potential की वैल्यू निकालनी है इस ए पर। ठीक है, तो ये एक्सियल है हमें मालूम है। तो ये जो हमारा प्लस वाला चार्ज है इसकी वजह से जो potential होगा यानी कि V due to plus Q, वो क्या होगा, one by four pi epsilon naught Q upon में ये जो दूरी है इसके बीच की डिस्टेंस है आर माइनस एल। इसी तरीके से आपका जो नेगेटिव चार्ज है उसकी वजह से potential की वैल्यू क्या होगी, वो होगी one upon four pi epsilon naught Q upon में आर प्लस एल। इसमें बहुत बड़ा गणित नहीं है, सिंपल सी बात है, हमें पता है कि जो हमारा potential होता है उसका फॉर्मूला होता है one by four pi epsilon naught Q upon में आर। आर जो होती है वो डिस्टेंस होती है, यहाँ पर डिस्टेंस की जगह हम लोगों ने आर माइनस एल और आर प्लस एल रख दिया है। अब करना कुछ नहीं है, दोनों को जोड़ना है। दोनों को जोड़ने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि ये जो माइनस क्यू है उसकी वजह से जो potential होगा वो माइनस के अंदर होगा। तो अब हमें इस ए पॉइंट के ऊपर टोटल potential की वैल्यू निकालनी है, तो ऑब्वियस सी बात है दोनों को जोड़ना पड़ेगा। तो दोनों को जोड़ेंगे तो हम लोग लिखेंगे one by four pi epsilon naught Q upon में आर माइनस एल प्लस, चूंकि यहाँ पहले से माइनस का निशान है इसलिए मैं माइनस में लिख रहा हूँ, क्यों? क्योंकि ये जो अगला वाला ये माइनस में है, minus one by four pi epsilon naught Q upon में आर प्लस एल। ठीक है, तो हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो क्यू है अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट है वो कॉमन आ रहा है, तो उसको सीधे सीधे बात निकाल लीजिए कि यहाँ पर क्यू अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट बाहर आ गया, ब्रैकेट में रह गया अंदर वन अपॉन में R minus L minus one upon में आर प्लस एल।
अब क्या करेंगे, अब एलसीएम लेंगे, एलसीएम आएगा R square minus L square और ऊपर जो है वो बचेगा R plus L minus R, ये माइनस जो है प्लस में बदल गया माइनस एल, ठीक है। तो मैंने डायरेक्टली माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया है, तो यहाँ पे आर से आर जो है वो कैंसिल आउट हो जाएगा और रह जाएगा V A is equals to में टू क्यू एल अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, और यहाँ पे ब्रैकेट में रहेगा R square minus L square, ठीक है। और हमें साफ साफ दिख रहा है कि जो टू क्यू एल है वो आपका dipole मोमेंट है, तो इसको आप लोग रिप्लेस कर सकते हैं पी के साथ। तो जब आप इसको रिप्लेस करेंगे तो लिखेंगे V A is equals to में पी अपॉन में four pi epsilon naught bracket में R square minus L square, ठीक है। ये चीज़ निकल के आ जाती है। हालांकि ये जो है वो एक्यूरेट कैलकुलेशन के लिए जो निकला हुआ फॉर्मूला है, ठीक है। अब इस चीज़ को आप लोग थोड़ा सा चेंज भी कर सकते हो। कैसे चेंज करोगे? आपको पता है कि जो आपका आर है, मतलब जो आपने ए पॉइंट माना है वो इतना दूर मान लें कि मतलब ये जो एल है उसके हिसाब से नेग्लिजिबल हो जाए। दोबारा समझिए कि जैसे dipole है कोई, dipole तो हमें पता है फिक्स दूरी पर होता है, उसके बीच की दूरी जो है वो टू एल होती है। अगर मैं क्या करूं कि बहुत दूर रख दूं पॉइंट को, बहुत दूर, जिसकी वजह से जो आर है वो एल से बहुत बड़ा हो जाए, तो हम लोग क्या करेंगे कि इस एल को नेग्लेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि if R is greater than greater than L, then इस एल को जब आप लोग नेग्लेक्ट करेंगे तो लिखेंगे V A is equals to में one by four pi epsilon naught P upon में आर स्क्वायर। तो ये वो potential होगा जो कि आपको एक्सियल लाइन में देखने को मिलेगा किसी भी dipole की मदद से, ठीक है। तो ये हो जाता है potential due to an electric dipole. I hope आपको समझ में आया होगा। हालांकि बहुत मुश्किल नहीं है कि एक dipole है, उससे दूर उसी की लाइन में अगर आप लोग कोई भी एक पॉइंट कंसिडर करेंगे तो वो जो है वो आर पे डिपेंड करेगा, मतलब जितना ज़्यादा आर होगा उसके हिसाब से potential भी चेंज होता चला जाएगा, ठीक है। अब हम लोग आगे क्या करेंगे, इक्वेटोरियल लाइन के ऊपर देखेंगे, मतलब ये ऐसा का ऐसा पड़ा रहेगा आपका dipole और बीच में एक इक्वेटोरियल लाइन बनाएंगे और उस पर कोई पॉइंट रखेंगे और फिर देखेंगे कि उस पर potential की वैल्यू क्या होगी, ठीक है, कंपेयर करेंगे। सो फ्रेंड्स, आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल साबित रही हो और आपको समझ में आया होगा कि इलेक्ट्रिक dipole की मदद से आप लोग कैसे potential कैलकुलेट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात कर रहे हैं potential due to electric dipole, जिसमें हम लोग पॉइंट को इक्वेटोरियल लाइन के ऊपर रखेंगे। जैसा कि आपको याद ही होगा कि पिछली वीडियो में हम लोगों ने एक dipole की एक्सियल लाइन के ऊपर कोई पॉइंट रखा था, जिसके ऊपर निकलने वाला जो, अ, potential था, potential की जो वैल्यू थी वो थी one by four pi epsilon naught P upon में आर स्क्वायर, ठीक है। आज हम लोग देखने वाले हैं कि अगर मैं इस dipole के बीच में एक इक्वेटोरियल लाइन खींच देता हूं जो कि इसके सेंटर से होके जा रही है, और इस लाइन पे कहीं भी मैं कुछ भी कोई भी पॉइंट मान लूं, उस पर potential की वैल्यू क्या होगी उसको कैलकुलेट करना है हमें, राइट। तो देखिए कैसे कैलकुलेट करेंगे, बहुत सिंपल सी बात है। आप लोग इलेक्ट्रिक dipole देख सकते हैं, इसमें एक माइनस का क्यू है, एक प्लस का क्यू है, दोनों के बीच की दूरी टू एल है जिसको मैंने एल एल में बांट रखा है। और इसका जो इलेक्ट्रिक dipole मोमेंट होगा वो होगा P is equals to में two Q L. Dipole moment आपको पता है, जब किसी dipole को आप लोग electricfield में रख देते हो तो वो घूमने लगता है, ठीक है। तो इसका dipole मोमेंट कुछ इस डायरेक्शन के अंदर है। अब, अब हम लोग क्या करते हैं कि इसके ऊपर एक इक्वेटोरियल लाइन को खींचते हैं कुछ इस तरीके से, और यहाँ पर एक पॉइंट कंसिडर कर लेते हैं P, ठीक है। और इस P पॉइंट पर हमें इस dipole की मदद से जो potential बन रहा है उसकी वैल्यू निकालनी है। तो बहुत सिंपल है, हम लोग क्या करते हैं कि इस P से इसके सेंटर की जो दूरी है, जो डिस्टेंस है, उसको हम लोगों ने क्या किया, R कंसिडर कर लिया। अब R कंसिडर कर लिया है तो ये दूरी L है, ये दूरी R है, तो इस माइनस क्यू से P की जो दूरी होगी वो क्या होगी, वो ऑब्वियस सी बात है पाइथागोरस थ्योरम की मदद से निकाल सकते हैं, R square plus L square का अंडर रूट। सिंपल है, कैसे निकाला, इन दोनों का स्क्वायर करके जोड़ के इनका अंडर रूट कर देते हैं, हमें मालूम है। इसी तरीके से ये भी सेम होगा R square plus L square का अंडर रूट, यहाँ से प्लस क्यू से पी तक की दूरी है ये, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब हमें क्या करना है कि इस माइनस क्यू की मदद से इस पी के ऊपर जो potential है वो निकालना है। हमें पता है कि जो potential की वैल्यू होती है वो होती है V is equals to में one by four pi epsilon naught Q upon में आर। तो यहाँ पे V minus Q is equals to में माइनस का one by four pi epsilon naught Q upon में R square plus L square का अंडर रूट। अब ये माइनस के अंदर क्यों है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि माइनस वाले चार्ज के अंदर electricfield जाती है और प्लस वाले से बाहर निकलती है, ठीक है। इसी तरीके से जो प्लस क्यू है उससे जो potential बनेगा पी पे वो क्या होगा, वो होगा V plus Q is equals to में one by four pi epsilon naught Q upon में R square plus L square का अंडर रूट, ठीक है। दोनों के दोनों potential आपके पास है। अब आपको करना है कि टोटल potential निकालना है तो दोनों को जोड़ दीजिए, तो V P is equals to में V plus Q plus V minus Q. अब आपको साफ साफ दिख रहा है कि एक potential प्लस में है, एक माइनस में है और दोनों की वैल्यू बराबर है। तो जब आप इन दोनों को जोड़ेंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि इस पी पॉइंट पर जो potential की वैल्यू निकलेगी वो जीरो ही निकलने वाली है। इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी इलेक्ट्रिक dipole पे जब आप इक्वेटोरियल लाइन खींचते हो तो इक्वेटोरियल लाइन के हर पॉइंट के ऊपर जो आपका Electric Potential होता है उसकी वैल्यू जीरो होती है। समझ रहे हैं आप लोग? देखिए क्या है कि कोई भी dipole है उसमें से electricfield बाहर निकलती है तो उसकी एक्सियल लाइन पर potential की वैल्यू ये होती है वी ए इज इक्वल्स टू में one by four pi epsilon naught P upon में आर स्क्वायर, जो हम लोगों ने पिछली वीडियो में निकाली थी, और यहाँ पर इक्वेटोरियल लाइन पर हमेशा जीरो होगी। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि किसी भी dipole की इक्वेटोरियल लाइन पर हमेशा potential की वैल्यू जीरो होती है। याद रखिए यहाँ पर electricfield होती है लेकिन potential की वैल्यू जीरो है। अब आगे हमें ये देखना है कि किसी भी रैंडम पॉइंट पर potential की वैल्यू क्या होगी, क्योंकि ये तो बात होगी एक्सियल लाइन की और इक्वेटोरियल लाइन की।
फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं capacitor की या फिर उसके थोड़े से इंट्रोडक्शन की। देखिए फ्रेंड्स, capacitor एक ऐसा डिवाइस होता है जो इलेक्ट्रिक चार्ज और इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर करने का काम करता है। इसकी मैन्युफैक्चरिंग कुछ इस तरीके से होती है कि इसमें कम से कम दो कंडक्टर्स होते हैं जो कि एक सर्टेन डिस्टेंस पर होते हैं। इन कंडक्टर्स को हम लोग इलेक्ट्रोड्स या फिर capacitor प्लेट्स भी कहते हैं। इन दो कंडक्टर्स के बीच में या तो स्पेस होता है, मतलब उसके स्पेस को वॉल्यूम भी कह सकते हो आप लोग, जो कि खाली होता है। जैसे कैपेसिटर्स जो होते हैं वो वॉल्यूम capacitor कहलाते हैं, या फिर इनके बीच में एक इंसुलेटिंग मटेरियल होता है जिसे कि हम लोग डाइलेक्ट्रिक भी कहते हैं। ठीक है, ऐसे capacitor को डाइलेक्ट्रिक capacitor कहा जाता है। तो इसमें होता यह है कि इनके अंदर, इन दोनों प्लेट्स के अंदर हम लोग इलेक्ट्रिसिटी या फिर इलेक्ट्रिक चार्ज को स्टोर करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये जो capacitor होता है ये बैटरी की तरह ही होता है कुछ हद तक, लेकिन इनके बीच में कुछ डिफरेंसेस होते हैं। capacitor के अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी स्टोर की जाती है वो इलेक्ट्रिक फील्ड्स की मदद से स्टोर की जाती है, और जो बैटरी होती है उसमें केमिकल की मदद से स्टोर की जाती है, उसके अंदर केमिकल रिएक्शंस करवाई जाती है। सो फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आप लोग देख सकते हैं कि capacitor के दो टर्मिनल्स बाहर निकले हुए हैं, जिसमें से एक पॉजिटिव होता है और एक नेगेटिव होता है। यहीं पे बैटरी के अंदर भी दो टर्मिनल्स होते हैं, जिसमें से एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव होता है। अब इन दोनों के अंदर बेसिक डिफरेंस ये भी है कि ये जो capacitor है ये बैटरी के कंपैरिजन में जल्दी एनर्जी को डिस्चार्ज कर सकता है। दैट्स वाई हर सर्किट के अंदर आपको कैपेसिटर्स मिलेंगे ही मिलेंगे। ठीक है, अब देखिए इसको समझने की कोशिश करते हैं कि capacitor काम कैसे करता है, मतलब इसकी वर्किंग क्या है। आप लोगों ने कई जगहों पे ऐसे डायग्राम तो देखे होंगे, राइट। इन डायग्राम्स के अंदर ही capacitor का कंसेप्ट है जो कि हम आसानी से समझ सकते हैं। देखिए बैटरी क्या करती है कि बैटरी में से जो एनर्जी निकलती है वो सीधे-सीधे जाकर के आप लोग यूज कर सकते हो, लेकिन capacitor इन वाटर टैंक्स की तरह होते हैं। जैसे मान लीजिए कि यहाँ से कोई भी जो है फ्लूइड छोड़ा गया, और वो फ्लूइड वाटर भी हो सकता है या फिर कुछ भी मान लीजिए, जो कि लिक्विड ही मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, तो यहाँ से जाएगा और आप लोग देख सकते हैं कि ये टैंक भर जाएगा और फिर क्या है, इस रास्ते से आगे निकलेगा, दूसरा टैंक भरेगा, फिर तीसरा और फिर कुछ इस तरीके से। ठीक है, तो आप क्या कीजिए कि एक बार में इस पूरे टैंक को भर के एक बार आप छोड़ भी देंगे ना, तो भी आप देखेंगे कि लास्ट तक जो इलेक्ट्रिसिटी का सप्लाई है वो चल ही रहा है। तो वो क्यों हुआ? क्योंकि इन टैंक्स के अंदर हम लोगों ने पानी भर दिया था, मतलब ये जो पानी है ये स्टोर था कुछ समय के लिए। सेम चीज सर्किट बोर्ड्स के अंदर आपके capacitor क्या करते हैं, मेन सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी से इलेक्ट्रिसिटी लेके, मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी लेके अपने अंदर स्टोर कर लिया, जो कि कुछ समय तक चलेगा, राइट। ठीक है, जैसे कि एक सिंपल सर्किट की बात कर लीजिए जिसमें बैटरी कनेक्टेड है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर स्विच है, यहाँ पर एक बल्ब लगा हुआ है। हम लोग क्या करते हैं कि अगर स्विच को चालू करते हैं तो बैटरी की सप्लाई होगी, मतलब बैटरी अपने अंदर से एनर्जी जो है वो सप्लाई करेगी और बल्ब जल जाएगा। लेकिन जैसे आप स्विच बंद करेंगे तो फ्लो रुक जाएगा, तो इस तरीके से बल्ब भी बंद हो जाएगा। लेकिन अगर आप बीच में capacitor को ऐड कर दें तो क्या होगा, कि जो एनर्जी है वो capacitor में जाएगी, मतलब आप बैटरी से जो एनर्जी दे रहे हैं पहले वो capacitor में जाएगी और capacitor में भर जाएगी। तो स्विच बंद करने के बाद भी जो capacitor में थोड़ी बहुत एनर्जी बचेगी उसकी वजह से बल्ब ऑन ही रहेगा। समझ रहे हैं आप लोग क्या कह रहा हूं, की कोशिश कर रहा हूं मैं, कि आप ये स्विच को ऑन कर दे तो बैटरी में से एनर्जी गई और वो capacitor में स्टोर हुई और उसी capacitor से फिर आगे जा रही है, बल्ब में जल रही है। लेकिन जैसे ही आप स्विच बंद करेंगे तो बल्ब जो है वो तुरंत बंद नहीं होगा, वो capacitor की स्टोर्ड एनर्जी की मदद से थोड़ी देर तक ऑन रहेगा। अब ये होता कैसे है, इसको आप लोग थोड़ा अंदर की तरफ से भी समझ सकते हैं कि हमें पता है कि इसकी जो बनावट है वो ऐसी है कि इसमें दो कंडक्टर्स है और बीच में आपका डायलेक्ट्रिक है, यानी कि जो इंसुलेटिंग मटेरियल है वो है। जब आप किसी capacitor को किसी बैटरी से या फिर किसी भी मान लीजिए कोई भी सोर्स है उससे कनेक्ट करोगे तो होगा ये कि जो बैटरी है उसमें से मान लीजिए कि आपने नेगेटिव टर्मिनल यहाँ जोड़ा, पॉजिटिव यहाँ जोड़ा, तो नेगेटिव से जो जाएंगे इलेक्ट्रॉन जाएंगे वो एक जगह पर जा करके, मतलब एक साइड जा करके वो है भर जाएंगे, राइट। अब भरते चले जाएंगे तो होगा ये कि जैसे ही जो बैटरी है और capacitor है दोनों का जो वोल्टेज है वो बराबर हो जाएगा, वैसे ही इलेक्ट्रॉन का फ्लो जो है वो रुक जाएगा। आप समझ रहे हैं मैंने क्या बोला? होता यही है कि बैटरी से हमने क्या किया है, जो है उसको कनेक्ट किया है, वहां से इलेक्ट्रॉन ने ट्रेवल किया। अब एक साइड जो है वो इलेक्ट्रॉन भर चुके हैं, राइट, यानी कि नेगेटिवली चार्ज है, और दूसरी साइड जो है मान लीजिए कि अपोजिट चार्ज है, तो हम लोग कर सकते हैं कि दो टर्मिनल्स बन गए, एक पॉजिटिव बन गया और एक नेगेटिव बन गया capacitor के अंदर भी। तो अब हो क्या रहा है, इनके अंदर क्या हो रहा है कि इस तरफ के इलेक्ट्रॉन और इस तरफ के मान लीजिए कि पॉजिटिव चार्ज है या फिर बिल्कुल अपोजिट है, तो इन दोनों के बीच में एक अट्रैक्शन बनेगा, राइट। लेकिन इंसुलेटिंग मटेरियल बीच में है, डायलेक्ट्रिक बीच में है, तो वो एक दूसरे के पास तो जा नहीं सकते, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया कि इनके बीच में एक electricfield तैयार हो गई उसकी, और उससे ही हम लोग एनर्जी कहेंगे। जैसे कि मैंने कहा था कि capacitor के अंदर electricfield की मदद से एनर्जी को स्टोर किया जाता है, तो वो कुछ ये कंसेप्ट था, ठीक है। अब इससे आगे आप लोग मान लीजिए कुछ भी जोड़ दें, जैसे कोई बल्ब है या फिर कुछ और है, कुछ भी जोड़ दे, कोई भी डिवाइस जोड़ दे, तो वो इजीली यहाँ से जो है इलेक्ट्रॉन को पास करेगा और वो दूसरी तरफ चले जाएंगे, ठीक है। अब चूंकि अगर आपने बैटरी को जोड़ा हुआ है, जैसे ही यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलेगा, बैटरी से एक इलेक्ट्रॉन और निकलेगा इसकी तरफ, तो ये एक तरीके से एक साइकिल बन गया। मतलब एक टर्मिनल से एक इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, फिर वो यहाँ से capacitor से होते हुए जा रहे हैं और ये डिवाइस से होते हुए फिर घूम के दोबारा इस तरफ आ रहे हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से जो है आप काम करते हो। लेकिन यहाँ पे फ़ायदा ये होता है कि हमेशा capacitor के पास कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स होंगे, एक्स्ट्रा एनर्जी होगी, जिसमें आप अगर बैटरी को अलग भी कर देते हैं, स्विच बंद भी कर देते हैं, तो थोड़ी देर तक क्या होगा कि इलेक्ट्रॉन जो है वो सप्लाई होते रहेंगे और जैसे ही इलेक्ट्रॉन्स या फिर एनर्जी जो है वो खत्म हो जाएगी, वैसे ही फ्लो भी रुक जाएगा।
और that is the working of capacitor. ऐसे capacitor काम करता है। ये एक मैंने आपको मोटे तौर पे बताया है कि capacitor एक्चुअली है क्या। अब इसके हम लोग डिटेल में जाएंगे जहाँ पे हम लोग इसके डेरिवेशंस देखेंगे। अब हमें ये देखना है कि कौन सा capacitor कितना एनर्जी स्टोर कर सकता है, तो ये डिपेंड करता है उसकी एक कैरेक्टरिस्टिक के ऊपर जिसको हम लोग capacitance कहते हैं। ठीक है, मतलब capacitor की एनर्जी स्टोर करने की कैपेबिलिटी को हम लोग capacitance कहते हैं। अब वो किस किस चीज़ पे डिपेंड करती है, मतलब कि चार्ज हो, सरफेस चार्ज डेंसिटी हो, प्लेट्स हमने कैसी यूज़ की हैं, कौन सा डाइलेक्ट्रिक मटेरियल यूज़ किया है, तो वो सब हमें डिटेल में पढ़ना है। अब देखिए कैपेसिटर्स के भी अपने टाइप होते हैं। मतलब आप लोगों ने इस तरीके के साइंस बहुत सारे देखे होंगे, ये अलग-अलग साइन जो है हर एक अलग-अलग capacitor को बता रहा है, जो कि अपनी फील्ड के हिसाब से यूज़ किया जाता है। जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि कुछ कैपेसिटर्स में क्या होता है कि प्लेट्स के बीच में सिर्फ वॉल्यूम होता है, तो उनको वॉल्यूम capacitor कहते हैं। ठीक है, वैसे ही कुछ कैपेसिटर्स के बीच में डाइलेक्ट्रिक मटेरियल भरा हुआ होता है, ठीक है, तो उनको डाइलेक्ट्रिक capacitor भी कहा जा सकता है। तो इनको अलग-अलग फील्ड्स के हिसाब से यूज़ किया जाता है, मेनली इंजीनियरिंग के अंदर यूज़ किया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी के डिवाइसेस के अंदर। सो फ्रेंड्स, अब आगे हम लोग क्या है कि बेसिक चीज़ें पढ़ेंगे जो कि हमारे कोर्स के अंदर भी है, क्योंकि हमें पढ़नी है कि capacitance क्या होता है, उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स कैसे आ सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैंने आपको ये बताने की कोशिश की है कि रियल लाइफ में आप लोग capacitor को कैसे समझ सकते हैं। आई होप आपको इस इंफॉर्मेशन से थोड़ा आइडिया लग गया होगा और अब आप इजीली इस चीज़ को समझ पाएंगे। आज हम लोग बात करने वाले हैं capacitance के बारे में कि capacitance क्या होता है। इससे पहले हम लोगों ने एक वीडियो के अंदर capacitor के बारे में समझ लिया था, उसका इंट्रोडक्शन देख लिया था कि capacitor क्या होता है, कैसे काम करता है और वो बैटरी से कैसे अलग होता है। आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि capacitance क्या होता है। देखिए, एक टर्म होती है कैपेसिटी। कैपेसिटी और capacitance में थोड़ा सा फर्क है, उसको समझने के लिए हमें एक एडिशनल एग्जाम्पल लेना पड़ेगा। मान लीजिए कि आपके पास दो ग्लास हैं, लेकिन जो दो ग्लास हैं उनका जो शेप है वो कुछ इस तरीके से, एक ग्लास का शेप थोड़ा सा इस तरीके से छोटा है और एक का जो शेप है वो थोड़ा सा बड़ा है, जहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, अब आप लोग क्या करते हैं कि मान लीजिए कि कोई भी लिक्विड है जो कि चार लीटर है, आप लोगों ने क्या किया, इस ग्लास में भर दिया और चार लीटर लिक्विड इस ग्लास में भर दिया। जब इस ग्लास में, पहले वाले ग्लास में जब आप लोगों ने लिक्विड भरा तो उसकी जो ऊंचाई थी, मतलब उसकी जो लेंथ ऊपर तक गई वो तीन सेंटीमीटर की थी। कहने का मतलब ये है कि इसके अंदर चार लीटर आप लोगों ने जो भी लिक्विड भर दिया है तो ये तीन सेंटीमीटर तक ऊपर तक भर जाएगा, ऐसा मान के चलते हैं हम लोग। ठीक है, और वही चार लीटर लिक्विड आप लोगों ने इस दूसरे वाले ग्लास में भी डाला, लेकिन ये जो है वो तीन सेंटीमीटर तक नहीं भरा, वो दो सेंटीमीटर तक भरा। ठीक है, अब ऐसा क्यों हुआ, जो आपको साफ-साफ नजर आ रहा है, ऑब्वियस सी बात है कि इसका साइज थोड़ा सा छोटा है और इसका साइज थोड़ा सा बड़ा है। ठीक है, अब अगर मान लीजिए कि इन ग्लासेस के अंदर मैं छेद कर दूं, मतलब एक एक तरफ से मैं अगर छेद कर दूं, तो क्या होगा कि कौन से ग्लास से ज्यादा प्रेशर से लिक्विड बाहर आएगा।
ऑब्वियस सी बात है इस छोटे वाले से ही बाहर आएगा। क्यों? क्योंकि इसमें ऊपर तक भरा हुआ है, मतलब ज़्यादा हाइट तक भरा हुआ है, तो इसमें प्रेशर ज़्यादा होगा, इसका एरिया छोटा है, ठीक है। और अगर इस बड़े वाले में मैं छेद करूंगा तो धीरे से निकलेगा, यानी कि इसके अंदर जो प्रेशर है वो लो है, ठीक है। ये सिंपल सी बात तो हमें समझ में आ जाती है। अब हम लोग क्या करेंगे कि दोनों की हाइट्स को बराबर कर देंगे। मतलब हम देखेंगे कि हम लिक्विड भरेंगे इसके अंदर और दोनों को एक हाइट तक भरेंगे और देखेंगे कि किसमें ज़्यादा लिक्विड भरा गया है। यानी कि मैं क्या करता हूँ कि इसको एक सेंटीमीटर तक भरना चाहता हूँ उस पहले वाले ग्लास को मैं, तो इसके अंदर कितना लिक्विड आएगा? इसके अंदर आएगा 1.3 लीटर, ऐसा मान के चलते हैं हम लोग, 1.3 लीटर आया। और इस वाले को भी मैं एक सेंटीमीटर तक भरता हूँ, लेकिन इसके अंदर क्या है, 2 लीटर तक आ जाएगा। समझ रहे हैं आप लोग मैंने क्या किया? मैंने ये किया कि इस छोटे वाले ग्लास को एक सेंटीमीटर तक भरा तो इसके अंदर 1.3 लीटर तक आया इसकी कैपेसिटी के हिसाब से, और इस बड़े वाले ग्लास में 2 लीटर तक की कैपेसिटी का आ गया, ठीक है, इसकी कैपेसिटी के हिसाब से 2 लीटर तक आ गया एक सेंटीमीटर तक भरने के लिए। तो इसमें आपको क्या समझ में आ रहा है? इसमें हमें यह समझ में आ रहा है कि इस छोटे वाले ग्लास में आप पर सेंटीमीटर 1.3 लीटर तक लिक्विड भर सकते हो, लेकिन इस बड़े वाले ग्लास में पर सेंटीमीटर आप 2 लीटर तक जो लिक्विड है वो भर सकते हो। और इसी को आप लोग capacitance कहते हैं। मतलब इनकी जो capacitance है वो ये है, यानी कि 1.3 लीटर पर सेंटीमीटर की capacitance इस छोटे वाले की है और 2 लीटर पर सेंटीमीटर की जो capacitance है वो इस बड़े वाले की है। तो यहाँ पर दो टर्म्स काम आए, एक हाइट, दूसरा हमने कितना लिक्विड भरा, उससे हमें पता चला इसकी capacitance क्या है। सिमिलरली जब आप लोग इलेक्ट्रिसिटी की बात करते हो, जब आप मटेरियल्स की बात करते हो, डिवाइसेस की बात करते हो जिनमें आप लोग चार्ज देते हो, तो ऐसे ही मान लीजिए कि आप लोगों ने दो डिवाइसेस लिए हैं जिसमें से एक में आप चार्ज दे रहे हो। मान लीजिए कि आप लोगों ने एक कूलम चार्ज दिया तो इसके अंदर एक वोल्ट का potential difference क्रिएट हो गया। तो आप लोग क्या कहोगे कि एक कूलम चार्ज पे एक वोल्ट जनरेट हुआ, तो ये इसका capacitance हो गया। वहीं अगर आप लोग बात करें दूसरे वाले मटेरियल की, मान लीजिए कि इसके अंदर आपने एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार कूलम दे दिया, चार कूलम चार्ज दे दिया, उसके बाद इसके अंदर एक वोल्ट का potential difference क्रिएट हुआ, तो उससे ये पता चला कि इसके अंदर पर चार कूलम चार्ज पर एक वोल्ट जनरेट होता है, ठीक है, एक वोल्ट का जो आपका potential difference है वो जनरेट होता है। तो इसका मतलब किसकी capacitance ज्यादा हुई, इस दूसरे वाले की ज्यादा हुई ना, मतलब इसके अंदर आप ज्यादा से ज्यादा चार्ज स्टोर करोगे तब जाकर के potential difference क्रिएट हो रहा है। तो ये ज्यादा चार्ज स्टोर करेगा तो ये ज्यादा देर तक चलेगा, तो ऑब्वियस सी बात है इसकी capacitance ज्यादा हो गई। तो आप लोग इसका फॉर्मूला, मतलब इसकी डेफिनेशन कैसे बनाओगे, यानी कि इसकी डेफिनेशन कुछ इस तरह हो जाएगी कि capacitance is the largest amount of charge per volt that can be stored in a device. यानी कि capacitance एक लार्जेस्ट अमाउंट ऑफ चार्ज है पर वोल्ट जो कि किसी भी डिवाइस में स्टोर किया जा सकता है। इसका मतलब जिस डिवाइस में जितना ज्यादा चार्ज स्टोर किया जा सकता है उसकी capacitance उतनी ही ज्यादा है। तो capacitance को हम लोग जो है सी से डिनोट करते हैं। तो capacitance is equals to में चार्ज पर वोल्ट, यानी कि Q अपॉन में V, यानी कि C is equals to में Q अपॉन में V, ये हो जाता है आपका capacitance का फॉर्मूला। तो इस फॉर्मूले से आप लोग capacitance को कैलकुलेट करते हो और इसका जो एसआई यूनिट होगा वो क्या बनेगा। देखिए, आपका जो चार्ज होता है उसका जो यूनिट होता है वो कूलम्ब में होता है, ठीक है। उसके बाद जो V होता है वो वोल्ट में होता है, तो कूलम्ब अपॉन में वोल्ट और एसआई यूनिट इसका बनता है फैरेड के नाम पे। फैरेड एक साइंटिस्ट थे, तो आप लोग उसको फैरेड में नापेंगे, तो आप लोग लिखेंगे कि इतना फैरेड capacitance है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि फैरेड एक बहुत बड़ा यूनिट है, हालांकि चार्ज के लिए कूलम्ब भी बहुत बड़ा है, आपका वोल्ट भी बहुत बड़ा है, ठीक है। वोल्ट तो फिर भी ठीक है हम लोग नापते हैं, लेकिन कूलम्ब और फैरेड बहुत बड़ा है। अब एक कूलम्ब चार्ज बहुत ज़्यादा होता है तो एक फैरेड भी बहुत ज़्यादा हो गया, इसलिए हम लोग सीधे फैरेड का यूज़ नहीं करते, ठीक है। हम लोग दूसरी यूनिट्स का यूज़ करते हैं, मतलब छोटी यूनिट्स, जैसे कि हम लोग यूज़ करते हैं माइक्रो फैरेड का। इसको हम लोग लिखते हैं वन म्यू एफ, जिसकी वैल्यू होती है ten to the power minus six farad, ठीक है। इसी तरीके से इससे भी छोटी एक यूनिट होती है आपकी वन पीको फैरेड, मतलब पी एफ जो होता है, जिसको हम लोग लिखते हैं ten to the power minus twelve F, ठीक है। इसी तरीके से एक और होता है वन मिली फैरेड, यानी कि वन एम एफ, जो कि होता है ten to the power minus three farad, ठीक है। तो ये छोटी छोटी यूनिट्स होती हैं, इसके अंदर capacitance नापी जाती है, वरना एक फैरेड बहुत बड़ी यूनिट है। तो अगर आप लोग इसकी डेफिनेशन देना चाहें तो आप लोग दे सकते हैं कि जो वन फैरेड होता है वो एक ऐसी क्वांटिटी होता है जहां पर आप एक डिवाइस में एक कूलम्ब आवेश तक, यानी कि एक कूलम्ब चार्ज तक स्टोर कर सकते हो, जब उस डिवाइस के अंदर का जो potential difference है वो एक वोल्ट होगा। सो फ्रेंड्स, ये हो जाता है capacitance का इंट्रोडक्शन या फिर capacitance का फॉर्मूला हम लोगों ने निकाला है कि capacitance होती क्या है। आपको इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस समझ में आया होगा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं capacitance ऑफ earth के बारे में या फिर capacitance ऑफ Sphere के बारे में। देखिए, अगर आपको earth का capacitance पता लगाना है तो पहले Sphere का लगाना पड़ेगा, क्योंकि जो earth है वो भी Sphere ही तो है, ठीक है। तो उसको पता लगाने के लिए हम लोग कंसिडर करेंगे एक Sphere जिसकी कुछ रेडियस है आर, ठीक है, ये रेडियस आर है। अब इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे कि कुछ चार्ज देंगे क्यू, स्मॉल क्यू मान के चलता हूं मैं, और चार्ज देने की वजह से इसके अंदर जो potential difference क्रिएट हुआ है वो है वी। अब हमें पता है कि इसका कुछ capacitance होगा तो C is equals to में क्यू अपॉन में वी होगा, ये डेफिनेशन से हमें मालूम है, ठीक है। अब देखिए, ये जो आपका वी है, मतलब इसके ऊपर जो potential difference क्रिएट हुआ है वो Sphere के ऊपर हुआ है, कंडक्टिंग है ये, और हमें हमने पहले भी इसको कैलकुलेट किया है पहले की वीडियोस में कि जो आपका potential difference ऑफ Sphere क्या होता है, V is equals to में one by four pi epsilon naught Q upon में आर, आर जो है वो आपका रेडियस होता है।
ठीक है, ये हम लोग पहले कैलकुलेट कर चुके हैं। अब हम लोग क्या करेंगे कि इस potential difference की जो वैल्यू है वो इस फॉर्मूला के अंदर रख देंगे, ये जो आपका capacitance का फॉर्मूला है, जिससे कि हमें इस Sphere के अंदर जो capacitance है उसका पता चल जाए। ठीक है, तो आप जब लोग इसके अंदर वैल्यू रखेंगे सी इज इक्वल्स टू में क्यू अपॉन में, ये जो फोर पाई एप्सिलॉन नॉट है और जो आर है वो तो ऊपर आ जाएगा, इसलिए Q multiply by four pi epsilon naught R upon में क्यू रह जाएगा, नीचे जो क्यू है वो स्मॉल क्यू है वो रह जाएगा, तो क्यू से क्यू जो है वो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो capacitance की वैल्यू निकलेगी four pi epsilon naught R, यानी कि ये capacitance है इस Sphere के अंदर। तो अब सवाल ये क्रिएट होता है कि ये जो capacitance है ये पूरे Sphere में किस पर डिपेंड करती है, क्योंकि देखिए किसी भी Sphere को कैलकुलेट करने के लिए तीन तरीके होते हैं। पहला होता है उसका वॉल्यूम, वॉल्यूम में होता है four by three pi R cube. दूसरा होता है उसका साइज, साइज में सीधा रेडियस ही नापी जाती है, सिर्फ साइज जो है वो रेडियस से दिखाया जाता है। और तीसरा एरिया होता है जो कि होता है फोर पाई आर स्क्वायर. तो किस पर डिपेंड करेगी capacitance? साफ साफ नजर आ रहा है कि इस आर पर ही डिपेंड करेगी, यानी कि रेडियस पर डिपेंड करेगी। इसका मतलब ये हो गया कि किसी भी Sphere की जो capacitance है वो उसके रेडियस पर है। अगर आप लोग रेडियस बढ़ाएंगे तो capacitance बढ़ेगा, रेडियस घटाएंगे तो capacitance घट जाएगा, मतलब उसके अंदर चार्ज स्टोर करने की जो कैपेसिटी है वो घट जाएगी। ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, बड़ा Sphere ज़्यादा चार्ज, छोटा Sphere कम चार्ज। ठीक है, तो ये हो जाता है इसका डिपेंडेंस, डिपेंडेंस ऑफ capacitor. अब earth की बात करते हैं, earth भी एक Sphere है, तो इसका अगर हमको कैलकुलेट करना है कितना capacitance है तो हम क्या करेंगे, तो बहुत सिंपल है, हमें करना कुछ भी नहीं है, हमें सिर्फ ये जो फॉर्मूला है सी इज इक्वल्स टू में four pi epsilon naught R, इसके अंदर सारी वैल्यूज पुट करनी है। अब वैल्यूज पुट करने के लिए देखिए आर यानी कि earth की जो रेडियस होती है वो क्या होती है, वो होती है सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड किलोमीटर, जिसको आप लोग मीटर में चेंज करेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे six four zero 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 metre. तो ये जो है आपकी रेडियस है earth की, मीटर के अंदर हम लोगों ने लिख दी है। फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, आपको याद होगा कि ये कांस्टेंट है और इसकी जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, वो होती है सर आपकी वन अपॉन में nine multiply by ten to the power nine होती है, ये बात हमें मालूम है। तो आप लोग इसको लिखेंगे सी इज इक्वल्स टू में वन अपॉन में nine multiply by ten to the power nine multiply by six four zero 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 metre. ठीक है, अब इसको मल्टीप्लाई करना है। अब देखिए इसके बाद पाँच जीरो हैं, ठीक है, पाँच जीरो हैं तो मैं इसको सीधे लिख सकता हूँ ten to the power five, यानी कि sixty four multiply by ten to the power five upon में nine multiply by ten to the power nine. ठीक है, अब होगा क्या कि आप क्या करेंगे कि ये देखिए ये टेन टू द पावर नाइन है, इसको ऊपर भेजेंगे तो ये माइनस में चला जाएगा, यहाँ पे minus ten to the power nine है और यहाँ पे plus ten to the power five है, तो बचेगा क्या, ten to the power minus four. ठीक है, और सिक्सटी फोर में नाइन का जब डिवाइड देंगे तो आएगा सेवन पॉइंट वन, यानी कि सी इज इक्वल्स टू में seven point one multiply by ten to the power minus four.
ठीक है, ये तो हो जाता है आपका जो है capacitance. अब इसको आप लोग क्या करेंगे, किसमें कन्वर्ट करेंगे, माइक्रोफैरेड में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पर आप लोग लिखेंगे 710 मल्टीप्लाई बाय 10 टू द पावर 6। अब ये जो 10 टू द पावर माइनस सिक्स है इसको आप लोग कन्वर्ट करके लिखेंगे माइक्रोफैरेड के अंदर, क्योंकि हम लोगों ने पिछली वीडियो में डेफिनेशन देखी थी कि एक माइक्रोफैरेड जो होता है वो 10 to the power minus six farad के बराबर होता है। तो आप लोग लिखेंगे सी इज इक्वल्स टू है 710 माइक्रोफैरेड, यानी कि आपका जो earth है, पूरा earth है, उसका जो capacitance है वो 710 माइक्रोफैरेड है। या फिर इसी चीज़ को आप लोग, अ, जो है उसमें लिखेंगे, फैरेड में लिखेंगे, तो वैल्यू आएगी 0.0007 फैरेड। तो जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था एसआई यूनिट बताते हैं टाइम पे कि ये जो फैरेड है ये बहुत बड़ी यूनिट है। देखिए पूरा जो earth है वो कितना बड़ा है, उस पूरे earth का जो capacitance है वो माइक्रोफैरेड में निकल के आया, मतलब एक फैरेड भी नहीं निकला पूरा, वो 710 माइक्रोफैरेड में ही सिमट गया। तो इस तरीके से हमें पता चल जाता है कि जो एक फैरेड यूनिट है या फिर एक कूलम चार्ज है वो बहुत बड़ी यूनिट्स हैं और उनको अचीव करना आसान नहीं है। हालांकि सुपर, अ, कैपेसिटर्स होते हैं जिनकी जो फैरेड्स के फैरेड्स में हो जाती है, मतलब इतना उनमें कैपेसिटी होती है, वो अलग तरीके से बनाए जाते हैं, अलग पर्पसेस के लिए बनाए जाते हैं। उनकी स्टडी भी आप लोग कर सकते हैं हायर में जब आप लोग जाएंगे। सो आई होप आपको समझ में आया होगा कि कैसे एक Sphere का capacitance निकाला जाता है और हमने अपने earth का भी निकाला। तो अब आपको कभी भी कंपटीशन एग्जाम में पूछ ले कि earth का capacitance जो है कितना है, तो आप लोग बता सकते हैं, ठीक है। और दूसरी चीज़ याद रखने वाली ये है कि किसी भी Sphere में जब आप लोग किसी भी Sphere का साइज बढ़ाते हैं, यानी कि उसकी जो, अ, रेडियस है उसको बढ़ाते हैं, डबल कर दें, ट्रिपल कर दें, तो जो आपकी capacitance है वो भी डबल ट्रिपल हो जाएगी, उसके हिसाब से ही बढ़ेगी वो। तो फ्रेंड्स ये हो जाता है capacitance of sphere. I hope आपको समझ में आया होगा, इसमें आपको कोई क्वेरी नहीं रही होगी। फ्रेंड्स आज हम लोग बात करने वाले हैं पैरेलल प्लेट capacitor के बारे में, और हम लोग बात करेंगे इसके इंट्रोडक्शन और प्रिंसिपल के बारे में कि क्या होता है, कैसे काम करता है, हम लोग इसको कैसे यूज करते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले अगर हम लोग इसकी बनावट को समझने की कोशिश करें तो इसके अंदर इसके नाम से ही पता चलता है कि दो प्लेट्स होती हैं या फिर दो कंडक्टर्स होते हैं जो कि आमने सामने लाए जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि एक प्लेट है जिसको हम लोग चार्ज देते हैं और दूसरी जो प्लेट होती है उसकी हम लोग अर्थिंग करते हैं। देखिए पहली जो प्लेट है उस पर चार्ज देते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं चार्ज कैरिंग प्लेट, ठीक है। और दूसरी जो आपकी प्लेट है जिसको earth से जुड़ा हुआ है इसको आप लोग सपोर्टिंग प्लेट कहते हैं, और इन दोनों के कॉम्बिनेशन से ही पैरेलल प्लेट capacitor बनता है। देखिए होता क्या है कि हम लोग इस चार्ज कैरिंग प्लेट के ऊपर चार्ज देते हैं, मान लीजिए कि पॉजिटिव चार्ज दिया और कुछ इस तरीके से फैल गया पॉजिटिव चार्ज इसके ऊपर पूरी तरीके से प्लस प्लस प्लस, ठीक है। और होगा क्या कि जब आप इसके ऊपर चार्ज देंगे तो दूसरी जो सपोर्टिंग प्लेट है जो कि इस वक्त न्यूट्रल है, तो यहाँ पे अगर पॉजिटिव है तो सारे के सारे नेगेटिव चार्ज जो होंगे वो इससे अट्रैक्ट होंगे, ऑब्वियस सी बात है।
तो इस तरफ क्या होगा कि सारे के सारे नेगेटिव चार्ज जमा हो जाएंगे जो कि इससे अट्रैक्ट होंगे, तो इनके बीच में एक फील्ड तैयार हो जाएगी और जितने भी पॉजिटिव चार्ज होंगे इस सपोर्टिंग प्लेट के वो सब क्या है, रिपेल होंगे। ऑब्वियस सी बात है रिपेल ही होंगे, क्योंकि इधर पॉजिटिव है तो ये रिपेल होंगे, तो इस तरफ जाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो इनके बीच में एक फील्ड तैयार हो गई और याद रखिए कि इनके बीच का जो डिस्टेंस हम लोगों ने डी माना है और फिलहाल ये खाली है, ठीक है। तो ये जो नेगेटिव चार्ज इस तरफ आए हैं वो एक तरीके से बाउंड हो जाएंगे, तो हम लोग इनको कहेंगे बाउंडेड चार्ज, ठीक है, याद रखना। ये जो पॉजिटिव चार्ज हम लोगों ने दिया है ये तो हम लोगों ने अपनी तरफ से दिया है और इंडक्शन की वजह से यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव अलग हुए हैं, वरना उससे पहले ये जो सपोर्टिंग प्लेट थी ये तो न्यूट्रल थी। जैसे ही पॉजिटिव मैं इसके पास लेके आया, इंडक्शन की वजह से नेगेटिव और पॉजिटिव अलग अलग हो गए। ये फर्स्ट चैप्टर के अंदर हम लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। तो बाउंड हो जाते हैं चार्ज। तो इस तरीके से हम लोग दो प्लेट्स के अंदर चार्ज को जो है वो स्टोर करते हैं, जिससे कि इनके अंदर एक potential difference क्रिएट होता है और फिर हम लोग उसका यूज करते हैं। अब देखिए ये बात तो हमें समझ में आ जाती है, ये तो इंट्रोडक्शन के तौर पे, बनावट के तौर पे हमें समझ में आ जाता है, लेकिन इसके अंदर एक चीज और है। अगर आप इसका चार्ज बढ़ा रहे हैं, मतलब इसके अंदर चार्ज आप दे रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है वोल्टेज भी बढ़ेगा, यानी कि potential difference भी बढ़ेगा। तो एक समय के बाद क्या होता है कि जब वोल्टेज बढ़ता जाता है तो वो एक जगह आकर के रुक जाता है, यानी कि वोल्टेज ब्रेकडाउन जिसको हम लोग कहते हैं, वहां से टूट जाता है और उसके बाद आप लोग उसके अंदर चार्ज स्टोर नहीं कर सकते। कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए कि आपके पास एक बीकर है या फिर कोई भी बर्तन है जिसको आप लोग भरे जा रहे हैं, एक समय तो ऐसा आएगा ना कि उसमें से जो पानी है या फिर जो भी है वो लीक होने लगेगा, बाहर आने लगेगा, तो उसका एक लिमिट हो जाता है। उसको यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी की भाषा में वोल्टेज ब्रेकडाउन कहा जाता है, ठीक है। तो अब हम लोग चाहते हैं कि ऐसा हो कि इसके अंदर हम ज़्यादा से ज़्यादा चार्ज भी स्टोर करें और ये वोल्टेज ब्रेकडाउन तक भी ना पहुंचे, मतलब वोल्टेज ब्रेकडाउन तक पहुंचते पहुंचते इसके अंदर बहुत सारा चार्ज जो है वो स्टोर कर पाए हम लोग, इसकी सीमा से भी ज़्यादा। तो हम लोग कैसे करेंगे? तो देखिए उसके लिए हमें क्या करना होगा कि ये जो ब्रेकडाउन तक पहुंचेगा, वोल्टेज ब्रेकडाउन तक पहुंचेगा, इसके वोल्टेज को हमें कम करना पड़ेगा। तो अब सवाल ये उठता है कि हम लोग कैसे इसका जो वोल्टेज है वो कम करेंगे। तो देखिए इसके लिए हम लोग यूज करेंगे the principle of parallel plate capacitor. देखिए बहुत ईजी है समझना। जैसे मान लीजिए कि आपके पास एक चार्ज कैरिंग प्लेट है जिसके ऊपर आप लोगों ने कुछ चार्ज दिया है क्यू, ठीक है। वो क्यू चार्ज इसके ऊपर पूरी तरीके से फैल चुका है, जिसके ऊपर एक वोल्टेज क्रिएट हुआ है, मान लीजिए कि, अ, 200 वोल्ट का है, ठीक है। अब आप क्या करते हैं कि एक न्यूट्रल प्लेट को लेके आते हैं इसके पास। आपको पता है कि न्यूट्रल प्लेट आप इसके पास लेके आएंगे तो पॉजिटिव चार्ज की वजह से क्या होगा, इसके अंदर इंडक्शन होगा। इंडक्शन से मेरा मतलब है कि जो नेगेटिव चार्ज है वो तो इससे अट्रैक्ट हो जाएगा, मतलब इस प्लेट के अंदर जो भी नेगेटिव चार्ज है वो इससे अट्रैक्ट हो जाएगा और इस तरफ आ जाएगा, और जो पॉजिटिव चार्ज है वो उस तरफ चला जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए हर चार्ज का अपना ही कोई ना कोई electricfield होता है, इलेक्ट्रिक वोल्टेज होता है, ये बात हम पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है। हर जगह पे potential difference क्रिएट करता है वो, ठीक है। तो यानी कि ये जो नेगेटिव चार्ज है ये भी कुछ ना कुछ वोल्टेज तो क्रिएट करेगा ना, कुछ ना कुछ potential difference तो क्रिएट करेगा ना।
तो वो कितना होगा? ऑब्वियस सी बात है वो लेस ही होगा, याद रखना। देखिए यहाँ पर क्यू चार्ज है तो यहाँ पर भी क्यू बनेंगे और यहाँ पर भी क्यू ही बनेंगे एक तरीके से। क्यों? क्योंकि देखिए जितना यहाँ पर चार्ज है उतने ही तो अट्रैक्ट कर पाएगा ना ये, ठीक है। तो मान लीजिए कि इस नेगेटिव चार्ज की वजह से जो potential difference या फिर जो वोल्टेज क्रिएट हुआ है वो माइनस का 80 वोल्ट है, ठीक है। और ये जो इस तरफ आपका जो पॉजिटिव चार्ज जो दूर जा रहा है, रिपेल हो रहा है, उसकी वजह से भी कुछ ना कुछ वोल्टेज क्रिएट होगा। तो अब देखिए ये जो दूसरी वाली जो आपकी प्लेट है, जिसको हम लोग सपोर्टिंग प्लेट भी कहते हैं, इसमें बराबर बराबर चार्ज का वो हुआ है, डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है, ठीक है। मतलब आधे इस तरफ चले गए, मतलब नेगेटिव इस तरफ चले गए, जितने नेगेटिव इस तरफ होंगे उतने ही पॉजिटिव इस तरफ भी होने चाहिए ना, तो इन दोनों का वोल्टेज बराबर होना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, जरा समझिए कि ये जो आपका कैरिंग प्लेट है, यानी कि जिसपे ऊपर चार्ज पहले से है, जो आपकी प्लेट है, इससे इस नेगेटिव चार्ज की जो दूरी है वो इतनी है, लेकिन ये जो पॉजिटिव चार्ज है, मतलब ये जो इंडक्शन की वजह से अलग हुआ है, इससे इस प्लेट की दूरी थोड़ी ज़्यादा है। तो इसका मतलब ज़्यादा दूरी होने की वजह से इसका potential difference कम होना चाहिए कि नहीं? भाई समझ के देखिए कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस कम है तो कुछ वोल्टेज निकला, लेकिन इन दोनों के बीच का डिफरेंस ज़्यादा है तो वोल्टेज डिफरेंस कम ही निकलेगा, लेस ही निकलेगा, ठीक है। तो मान लेते हैं कि इसकी वजह से जो potential difference क्रिएट हुआ है वो प्लस का 60 वोल्ट हुआ है। समझ गए आप लोग? देखिए मैंने क्या किया है कि एक चार्ज कैरिंग प्लेट है जिसके ऊपर कुछ चार्ज क्यू है और उसके पास मैं न्यूट्रल प्लेट लेके आ गया। उस न्यूट्रल प्लेट में क्या हुआ, इंडक्शन हुआ। नेगेटिव वाले तो इस तरफ अट्रैक्ट हो गए, पॉजिटिव वाले इस तरफ रिपेल हो गए। नेगेटिव की वजह से थोड़ा ज़्यादा potential यानी कि माइनस का 80 वोल्ट निकला है और इस पॉजिटिव की वजह से थोड़ा सा कम निकला है। क्यों? क्योंकि ये इस केयरिंग चार्ज प्लेट से थोड़ी सी दूर है, ठीक है। तो अब आपके पास तीनों का वोल्टेज है, तो तीनों का जब आप लोग वोल्टेज को जोड़ोगे घटाओगे, यानी कि 200 वोल्ट है इधर, माइनस का 80 है इधर, प्लस का 60 है, तो बचेगा कितना? प्लस का 180 वोल्ट बचा कि नहीं बचा? तो यहाँ पर आपको क्या नजर आया, हम लोग ने एक प्लेट के ऊपर चार्ज दिया, उसके पास न्यूट्रल प्लेट लेके आए, उसकी वजह से इस चार्ज कैरिंग प्लेट का जो potential जो 200 वोल्ट था वो 180 वोल्ट हो गया, यानी कि वोल्टेज घट गया। इस कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझ लीजिए कि जब भी आप किसी प्लेट को चार्ज करते हैं, ठीक है, और उसके पास एक न्यूट्रल प्लेट लेके आते हैं, तो इस चार्ज प्लेट का जो potential है वो घट जाता है। यही तो हमें चाहिए था, वोल्टेज घट गया तो इसका मतलब ये ब्रेकडाउन से नीचे आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब इसके अंदर हम और चार्ज स्टोर कर सकते हैं। इस कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखिएगा कि जब भी किसी चार्ज प्लेट या कंडक्टर के पास कोई न्यूट्रल कंडक्टर या फिर प्लेट लाई जाती है तो चार्ज प्लेट का जो potential है वो घट जाता है, जिसकी वजह से हम लोग इसके अंदर और भी जो चार्ज है वो स्टोर कर सकते हैं। अब ज़्यादा चार्ज स्टोर कर सकते हैं का मतलब क्या हुआ, इसका capacitance बढ़ा कि नहीं बढ़ा? कैसे? इसको आप एक फॉर्मूला की मदद से समझ लीजिए कि capacitance का फॉर्मूला क्या होता है, सी इज इक्वल्स टू में क्यू अपॉन में वी। अब यहाँ पर वोल्टेज घट गया तो जो आपका सी है, capacitance है, वो तो बढ़ेगा ही ना। यही तो है, दोनों के बीच में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का रिलेशन है ना, ठीक है। तो इसका मतलब इसका वोल्टेज हमने घटाया तो इसके अंदर हम लोग और चार्ज डाल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद एक स्टेप आप लोग और ले सकते हैं। क्या कर सकते हैं कि जैसे हम लोगों ने क्या समझा बनावट में, क्या समझा कि जो आपकी सपोर्टिंग प्लेट होती है उसकी अर्थिंग हम लोग करते हैं। तो अगर हम लोग इस प्लेट का अर्थिंग कर देते हैं तो क्या होगा, तो ये जो पॉजिटिव चार्ज है ये न्यूट्रल हो जाएगा, या फिर यूं कह लीजिए कि ये नीचे चला जाएगा। एक्चुअल में क्या होता है कि पॉजिटिव चार्ज नीचे नहीं जाता है, जो earth में आप लोगों ने अर्थिंग किया है वहां से जो इलेक्ट्रॉन्स है, नेगेटिव चार्ज है, वो ऊपर आता है, वो ऊपर आएगा और इन पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रल कर देगा। समझ रहे हैं आप लोग, क्योंकि प्रोटॉन अपनी जगह से नहीं हिलता है, हमेशा इलेक्ट्रॉन ही हिलते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन आएगा और इस पूरे पॉजिटिव, जो ये पूरा पॉजिटिव साइड है आपका, इसको पूरा न्यूट्रल कर देगा, ठीक है। तो इसका मतलब हम लोगों ने अर्थिंग करके क्या किया, ये पूरा एरिया न्यूट्रल कर दिया। तो इसका मतलब ये जो प्लस का 60 वोल्ट है इसको आप हटा सकते हो, क्योंकि ये तो न्यूट्रल हो गया। तो प्लस का 60 वोल्ट न्यूट्रल हो गया, तो यहाँ पे 200 वोल्ट प्लस का है, यहाँ पे 80 वोल्ट आपका जो है वो माइनस का है। तो अब यहाँ पे आप कैलकुलेशन करेंगे तो 200 वोल्ट में से 80 वोल्ट गया तो बचा कितना, 120 वोल्ट, यानी कि जो वोल्टेज है वो और कम हो गया। और जब वोल्टेज और कम हो गया तो capacitance और ज़्यादा बढ़ गया। मतलब पहले हम लोग क्या कर रहे थे, सिर्फ इंडक्शन की वजह से इसका वोल्टेज कम हुआ था। इस बार हम लोगों ने क्या किया, अर्थिंग कर दी, जिसकी वजह से इसका वोल्टेज और कम हो गया, यानी कि इसके अंदर और भी ज़्यादा चार्ज स्टोर किया जा सकता है। So that is the principle of parallel plate capacitor, जहां पर हम लोग वोल्टेज को कम करके जो भी आपका capacitor है उसकी capacitance को बढ़ाते हैं, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा चार्ज स्टोर हो सके। तो इस तरीके से आपका capacitor काम करता है। उसका प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल प्लेट capacitor का प्रिंसिपल है, जिसमें आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा चार्ज स्टोर कर सकें उसके लिए ट्रिक अपनाई जाती है। सो फ्रेंड्स, ये हो जाता है the principle of parallel plate capacitor. I hope आपको समझ में आया होगा, इसमें कोई क्वेरी नहीं रही होगी। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं पैरेलल प्लेट capacitor के फॉर्मूला के बारे में, जहां पर हम बता सकें कि किसी भी पैरेलल प्लेट capacitor की capacitance कितनी है। मतलब उसको कैलकुलेट करने के लिए हमें एक फॉर्मूला निकालना है और साथ ही साथ हमें ये भी देखना है कि जो भी पैरेलल प्लेट capacitor होता है उसकी capacitance किस पर डिपेंड करती है। जैसे कि पिछली वीडियो में हम लोगों ने एक Sphere का capacitance निकाला था, वहाँ पर हम लोगों ने देखा था कि जो रेडियस है उस पर डिपेंड करता है जो capacitance है। अगर आप लोग रेडियस बढ़ाएंगे तो Sphere का जो capacitance है वो भी बढ़ जाएगा, और वो घटाएंगे तो capacitance भी घट जाएगा। तो यहाँ पर हमें देखना है कि ये जो पीपीसी है, जो पैरेलल प्लेट capacitor है, इसका क्या डिपेंडेंसी है वो हमें फॉर्मूले से पता चलेगी। तो देखिए उसके लिए हम लोगों ने एक capacitor माना है जिसपे एक तरफ पॉजिटिव चार्ज है कुछ इस तरीके से और एक तरफ नेगेटिव चार्ज है जो कि इसके बिल्कुल सरफेस पर फैला हुआ है। तो इसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी जो है हम लोगों ने सिग्मा मान ली है, यानी कि प्लस का सिग्मा, इधर माइनस का सिग्मा मान ली है, ठीक है। और अब हमें इसका capacitance पता लगाना है। हमें पता है कि जो capacitance की वैल्यू होती है, फिर उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है सी इक्वल्स टू में क्यू अपॉन में वी, क्यू यानी कि चार्ज, ठीक है। ये है इक्वेशन वन। अब देखिए ये बात हमें पता है कि जो जो वी है यानी कि जो वोल्टेज है या फिर potential difference है, इसको हम लोग कैलकुलेट करते हैं V is equals to में ई डी आर। ये गॉस फॉर्मूला में चला गया, मैं वापस गॉस थ्योरम के अंदर चला गया। हम लोगों ने जब गॉस की बात की थी तब हम लोगों ने capacitor की भी बात की थी कि वहाँ पर हम लोग इसका यूज़ करेंगे। तो V is equals to में ई डी आर। अब ज़रूरी है कि हम लोग ई और डी आर की वैल्यू निकालें। ये है इक्वेशन नंबर टू। अब देखिए किसी भी capacitor के अंदर जब हम लोग ई की वैल्यू निकालते हैं तो आपको याद होगा कि जो दोनों साइड होता है, मतलब capacitor के बाहर की जो साइड है, यानी कि ये वाला पहला रीजन और ये तीसरा रीजन, यहाँ पर जो ई होती है यानी कि electricfield होती है, इसकी वैल्यू होती है ज़ीरो, और अंदर जो आपका ई होता है यानी कि इन दोनों प्लेट्स के बीच में, उसकी वैल्यू होती है ई इक्वल्स टू में सिग्मा अपॉन में एप्सिलॉन नॉट। आपको याद होगा अच्छी तरीके से मैंने बताया है। और साथ ही ये जो डी आर है, डी आर की वैल्यू क्या है? डी आर की वैल्यू है डी, यानी कि इनके बीच का जो डिस्टेंस है, ठीक है, उसको हम लोग डी लिखेंगे। अब देखिए ये जो ई इक्वल्स टू में सिग्मा अपॉन में एप्सिलॉन नॉट है, यहाँ पर सिग्मा को भी आप लोग चेंज कर सकते हो। ये सरफेस चार्ज डेंसिटी है और सरफेस चार्ज डेंसिटी यानी कि सिग्मा की वैल्यू होती है क्यू अपॉन में ए। क्यों? चार्ज पर यूनिट एरिया ही तो होता है, यही तो होती है आपका सिग्मा यानी कि सरफेस चार्ज डेंसिटी। तो इस सिग्मा की जगह आप लोग क्यू अपॉन में ए लिख सकते हो। तो ई इक्वल्स टू में क्यू अपॉन में ए, यहाँ पर नीचे आएगा एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, और डी आर की जगह डी लिखेंगे। तो ये टोटल we की वैल्यू क्या हो गई? V is equals to में ई डी आर की जगह आप लोग लिखेंगे V is equals to में क्यू डी अपॉन में ए एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। तो ये पूरी वी की वैल्यू आपके सामने निकल के आ जाती है। अब ये हो जाती है इक्वेशन नंबर थ्री। अब इस इक्वेशन नंबर थ्री की जो वैल्यू है वो आप लोग इक्वेशन नंबर वन में डाल दीजिए इस वी की जगह पर, कोई दिक्कत नहीं, आराम से डल जाएगी। यानी कि put the value of equation number three in equation number one. जब आप रखेंगे तो c is equals to में यहाँ पर मैं q अपॉन में यहाँ पर आएगा क्यू डी, ये जो ए एप्सिलॉन नॉट नीचे है ये ऊपर चला जाएगा, मैंने डायरेक्टली लिख दिया ऊपर चला जाएगा। तो क्यू से क्यू जो है वो कैंसिल आउट हो गया, तो c is equals to में ए एप्सिलॉन नॉट अपॉन में डी, यानी कि ये जो है ये हो जाती है आपकी capacitance of parallel plate capacitor या फिर पीपीसी। तो अब देखिए इस फॉर्मूला को अगर आप लोग ढंग से देखें, यानी कि c is equals to में ए एप्सिलॉन नॉट या फिर एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन में डी, तो ये जो ए है यानी कि जो एरिया है आपका, ये कौन सा एरिया की बात हो रही है?
ये बात हो रही है प्लेट के एरिया की। भाई सरफेस चार्ज डेंसिटी में हम लोगों ने सिग्मा इज इक्वल्स टू में क्यू अपॉन में ए लिखा था, तो वो जो एरिया था वो आपका इस प्लेट्स का ही तो एरिया था। यानी कि अगर आप प्लेट्स का एरिया बढ़ा दें तो capacitance बढ़ जाएगी। भाई जितनी बड़ी प्लेट होगी उतना ज़्यादा आप लोग उसके ऊपर चार्ज स्टोर कर सकते हैं कि नहीं। इसका मतलब जो capacitance है वो इस प्लेट के एरिया के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो इसका मतलब अगर आप एरिया बढ़ाएंगे तो capacitance बढ़ेगी और एरिया घटाएंगे तो capacitance घटेगी। तो ये हो जाती है पहली डिपेंडेंसी उसकी capacitance की, यानी कि सरफेस एरिया ऑफ प्लेट्स जब बढ़ेगी तो capacitance भी बढ़ेगी, घटेगी तो capacitance भी घटेगी। दूसरी जो चीज़ है वो ये स्मॉल डी। स्मॉल डी क्या है? दोनों प्लेट्स के बीच का डिस्टेंस, ठीक है। और हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे capacitance जो है वो inversely proportional है डी के। इसका मतलब ये हो गया कि जो प्लेट्स हैं वो जितना दूर होंगी इनका capacitance उतना घट जाएगा, और ये जो प्लेट्स हैं जितना पास होंगी, जितना आप इसको क्लोज लेके आओगे उतना ही ज़्यादा इसका capacitance हो जाएगा। भाई ऑब्वियस सी बात है कि जो आपका capacitor है जितना दूर इसकी प्लेट्स उतना ज़्यादा दूर होंगी उतना कम capacitance, उतना कम आप लोग देख पाएंगे, और जितना आप इसको पास लेके आ जाएंगे सी बढ़ती चली जाएगी। तो हम लोग कहेंगे कि ये जो है वो है सेकंड डिपेंडेंसी ऑफ capacitance, यानी कि the distance between the plates या फिर capacitor प्लेट्स। तो आप लोग दो डिपेंडेंसी देख सकते हैं, एक सरफेस का जो एरिया है मतलब प्लेट्स का जो एरिया है, दूसरा उन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है यानी कि एरिया ए और जो डिस्टेंस है वो स्मॉल डी। तो ये आपका फॉर्मूला हो जाता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। इससे आप लोग किसी भी पीपीसी यानी कि पैरेलल प्लेट capacitor का capacitance आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके न्यूमेरिकल्स पर भी हम लोग बात करेंगे बहुत जल्दी, जिससे आपको और क्लियर हो सके। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं डाइलेक्ट्रिक की या फिर डाइलेक्ट्रिक इन ए capacitor के बारे में। देखिए, जब भी हमारे सामने कोई नॉर्मल capacitor होता है जिसके बीच में मान लीजिए कि हम लोग कुछ भी नहीं भरे, मतलब एयर हो, तो हम लोग देखते हैं कि इसकी जो capacitance निकलती है उसको हम लोग मान लेते हैं कि सी वन है एक तरीके से। आपको पता है capacitor इज इक्वल्स टू में क्या होता है, क्यू अपॉन में वी होता है। तो हम लोगों ने इसकी जो capacitance है उसको हम लोगों ने सी वन मान लिया। लेकिन अब हम लोग क्या करते हैं कि एक capacitor लेते हैं और उसके बीच में हवा ना छोड़ के बल्कि एक इंसुलेटिंग मटेरियल डाल देते हैं। एक ऐसा मटेरियल जो कि इंसुलेटर हो वो डाल देते हैं, और इससे जो निकलेगी जो capacitance उसको हम लोग मान लेते हैं सी टू। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह होगी कि ये जो सी टू है वो सी वन से हमेशा ज्यादा होगी, ठीक है। ये फर्क पड़ता है डाइलेक्ट्रिक का। मतलब ये हो गया कि किसी भी capacitor के अंदर अगर आप लोग डाइलेक्ट्रिक का इस्तेमाल करते हो तो उसकी capacitance बढ़ जाती है।
अब देखिए सवाल ये उठता है कि ऐसा क्यों होता है, जब भी हम लोग कोई इंसुलेटिंग मटेरियल इसके बीच में रखते हैं तो क्यों इसकी जो capacitance है वो बढ़ जाती है। तो देखिए इसका कारण ये है कि जब आप एयर वाला capacitor लोगे तो जो capacitance निकलेगी वो निकलेगी C one is equals to में क्यू अपॉन में E one multiply by D. यहाँ पे क्यू जो है वो चार्ज है, ई वन जो है वो electricfield है जो कि इन दोनों प्लेट्स के बीच में बनेगी, और डी जो है वो इनके बीच की दूरी है। वहीं जब आप डाइलेक्ट्रिक रखोगे तो जो capacitance निकलेगी वो निकलेगी C two is equals to में क्यू अपॉन में E two multiply by D. लेकिन यहाँ पे फ़र्क क्या होगा? फ़र्क ये होगा कि ये जो electricfield ई टू बनी है इसका असर जो है वो डाइलेक्ट्रिक की वजह से कम हो जाएगा। भाई समझिए कि एयर वाले capacitor के अंदर एक electricfield तैयार हो रही है और उसके बीच में अगर आप एक डाइलेक्ट्रिक यानी कि एक इंसुलेटिंग मटेरियल रख दोगे तो ये जो electricfield है ये तो कमज़ोर पड़ जाएगी ना। और जब electricfield कमज़ोर पड़ेगी तो ऑब्वियस सी बात है कि ये जो सी है ये ऊपर ही जाएगा क्योंकि ये inversely proportional है। Electricfield कम हो गई यानी कि potential कम हो गया, potential कम हो गया तो हम लोग ज़्यादा चार्ज स्टोर कर सकते हैं, ज़्यादा चार्ज स्टोर कर सकते हैं, इसका मतलब ज़्यादा capacitance, ठीक है ना। तो इसकी वजह से जब भी आप लोग कोई इंसुलेटिंग मटेरियल या फिर डाइलेक्ट्रिक जिसको हम लोग कहते हैं capacitor के बीच में रखोगे, वैसे ही इसका जो capacitance है वो बढ़ जाएगा। और यहाँ पे जब आप दोनों ही कैपेसिटर्स की capacitance को ऑब्जर्व करोगे और उनका रेशियो निकालोगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो है वो निकला है हमारा डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। देखिए डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट को हम लोग बेसिकली के से डिनोट करते हैं, तो के इज इक्वल्स टू में सी टू अपॉन में सी वन। सी वन क्या है? ये उस capacitor की capacitance है जिसमें कुछ नहीं था, सिर्फ एयर थी। और सी टू क्या है? जब हम लोगों ने इसके बीच में इंसुलेटिंग मटेरियल या फिर डाइलेक्ट्रिक रख दिया, ठीक है, दोनों का रेशियो निकाला, दोनों का कंपैरिजन किया तो हमें मिल गया डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। यानी कि इसी फॉर्मूले से आप लोग लिख सकते हो कि capacitance उस capacitor की जिसके बीच में डाइलेक्ट्रिक रखा हुआ है, यानी कि C two is equals to में के मल्टीप्लाई बाय सी वन, और के क्या है? डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है, याद रखना। अब इसी फॉर्मूला को आप लोग एक दूसरे तरीके से भी लिख सकते हो। दूसरा तरीका क्या हुआ कि ये जो पहला वाला capacitor था इसके अंदर कुछ भी नहीं था, कोई मतलब मटेरियल नहीं था, सिर्फ एयर थी। तो इसके अंदर जो electricfield डेवलप हुई है उसकी वैल्यू क्या होगी, यानी कि E one is equals to में E two multiply by K. समझ रहे हैं आप लोग मैंने कैसे लिखा? भाई इस capacitor के अंदर कुछ भी नहीं था, सिर्फ एयर थी, तो इसके अंदर एक electricfield जनरेट हुई, ठीक है। फिर हमने क्या किया कि इसके बीच में एक इंसुलेटिंग मटेरियल रख दिया जिसकी वजह से जो ई है वो कम हो गई, तो उसको हम लोगों ने ई टू नाम दिया। और जो ये जो मटेरियल मैंने रखा है उसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के है, तो के मल्टीप्लाई बाय ई टू करूंगा तो ई वन की वैल्यू तो निकल आएगी ना मेरे पास।
ठीक है ना। तो इस तरीके से ये भी एक फॉर्मूला है और यहाँ पर भी आप लोग के की वैल्यू निकाल सकते हो, के इज इक्वल्स टू में ई वन अपॉन में ई टू, यानी कि दोनों के दोनों जो इलेक्ट्रिक फील्ड्स हैं उनका जो रेशियो निकाला है हम लोगों ने, कंपैरिजन किया है। इसी तरीके से और भी तरीके हैं इसको शो करने के, क्योंकि आपको पता है कि ये जो capacitor है पहला वाला जिसके अंदर कुछ भी नहीं है, खाली स्पेस है, तो इसको आप लोग परमिटिविटी कह सकते हो, ठीक है। तो देखिए परमिटिविटी के अंदर भी चेंज आया होगा ना भाई। देखिए जब ये खाली था तो इसकी परमिटिविटी रही होगी, अ, एप्सिलॉन वन, जिसको हम लोग मान सकते हैं, और जब हम लोगों ने इसके बीच में मटेरियल रख दिया तो इसकी जो परमिटिविटी हो गई वो एप्सिलॉन टू हो चुकी होगी, मतलब उसमें कुछ बदलाव आ चुका होगा। तो उसका भी आप लोग रेशियो निकाल सकते हो, जिसको आप लोग कहोगे रिलेटिव परमिटिविटी। तो आप लोग लिख सकते हो के इज इक्वल्स टू में epsilon R is equals to में एप्सिलॉन टू अपॉन में epsilon one is equals to में सी टू अपॉन में सी वन। ये सारी चीज़ें सेम है। के क्या है? डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट है। ये जो एप्सिलॉन आर है ये क्या है? ये रिलेटिव परमिटिविटी है, जो कि परमिटिविटी में आया हुआ चेंज है, यानी कि एप्सिलॉन टू अपॉन में एप्सिलॉन वन। और सी टू सी वन क्या है? इसको भी आप लोग, अ, डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट ही लिखते हैं ना, सी टू अपॉन में C one is equals to में के, ठीक है। तो ये सारा का सारा जो है वो डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट है। तो अब यहाँ पे आपको क्या पता चला? आपको पता चला कि जब भी आप किसी capacitor के अंदर डायलेक्ट्रिक रखते हो तो उसका जो capacitance है वो बढ़ जाता है, और उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है C two is equals to में के सी वन, और जो के है वो डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट है। सी वन की जगह आप लोग सी का वैल्यू भी लिख सकते हो। सी वन का वैल्यू वैसे क्या था हमारे पास, एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन में डी निकाला था ना हम लोगों ने पिछली वीडियो के अंदर, आपको याद होगा जो capacitance है उसका वैल्यू, ठीक है, एयर के लिए। तो आप लोग रख सकते हो इसकी जगह सी वन का वैल्यू। जब रखोगे वैल्यू तो निकल के आएगा C two is equals to में के एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन में डी। तो इस तरीके से आप लोग capacitance का फॉर्मूला निकाल सकते हो। अब याद रखना डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट हर मटेरियल के लिए अलग-अलग होता है। जैसे कि आपके सामने ये पूरी की पूरी टेबल है, इसमें अलग-अलग मटेरियल के लिए आप लोग अलग-अलग डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट देख सकते हो। एयर के लिए है, वॉल्यूम के लिए है, बाकी कई सारे आपके जो भी मटेरियल है उनके लिए अलग-अलग डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट, ठीक है। ये अपने-अपने हिसाब से capacitance को बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि डायलेक्ट्रिक क्या होता है, उसका capacitor के अंदर यूज़ क्या होता है। सो फ्रेंड्स, आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल साबित रही होगी, आपको कोई क्वेरी नहीं आई होगी। इसके बाद भी इसके अंदर आपको कोई क्वेरी आती है, कोई सवाल आता है, या फिर हमसे कोई गलती हो जाती है, तो प्लीज़ आप हमें कमेंट सेक्शन के ज़रिए बताइए। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। See you in the next one.